हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं social science यानी सामाजिक विज्ञान, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। इस पे हम हर एक विषय पे जो है विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और हर एक पहलू पे प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। यह बात पुण्य सत्य है कि किसी भी देश की प्रगति में सबसे अधिक महत्वपूर्ण हाथ होता है तो वो होता है उद्योग का। कहते हैं जिस देश में उद्योग लगे हुए हैं वो देश जो है हमेशा विकसित रहा है और इसमें कोई दो राय नहीं है। कहते हैं जिस देशों में जो है उद्योग नहीं लगाए गए हैं वो सदैव पिछड़ा हुआ ही रहा है। इवन कि अगर राज्य की भी बात करेंगे तो राज्य तभी पिछड़ जाता है जब वहाँ पर कोई उद्योग नहीं होता है। और ये बात सभी देश जानते हैं और सभी क्षेत्रों में ये बात का जो है अनुसरण भी किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो हम आज बात करने जा रहे हैं, चैप्टर जो हमारे समक्ष आया है, कहते हैं विश्व आधुनिक विश्व, यानी विश्व जो है आधुनिक विश्व के रूप में जो है दूसरा पार्ट हम करने जा रहे हैं, यानी देखा जाए तो आधुनिक विश्व टू। और इसमें आज जो हम टॉपिक करेंगे वो रहेगा औद्योगिक क्रांति। कहते हैं औद्योगिक क्रांति से कोई भी देश डेवलपमेंट हो सकता है और औद्योगिक क्रांति के कारण ही कोई देश जो है दूसरे देशों को जो है अपने अधिकार में ले सकता है। इवन कि आपको पता ही होगा कि ब्रिटिश ने जो है हमारे देश पे ढाई सौ साल जो राज किया वो किन्हीं कारण हो सकते हैं, इसमें औद्योगिक क्रांति ही थी, क्योंकि हमारे देश से कच्चे माल को ले जाना और अपने देश से जो है वही चीज़ को मैन्युफैक्चर करके हमारे देश में बेचना, तो यही तो जो है औद्योगिक क्रांति हुआ। और ये क्रांति जो है हमें गुलाम बनाने के लिए पर्याप्त था। तो यहाँ पर जो हमारा टॉपिक आज आया है औद्योगिक क्रांति। कहते हैं औद्योगिक क्रांति में सबसे महत्वपूर्ण उस समय था नए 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 चीज़ों की खोज। कहते हैं नए नए आविष्कार जो हुई, इसने इंसानों की सोच को ही बदल के रख दिया। और जो चीज़ें बहुत मुश्किल से और दुष्कर्म कार्य से होते थे वो मशीनों ने बहुत सरल और सहज बना दिया, जिसको हम औद्योगिक क्रांति का नाम दिए। और इसमें सबसे बड़ा महत्वपूर्ण हाथ था मशीनों की खोज। और दूसरी बात थी, कहते हैं बिजली की खोज। और उससे भी महत्वपूर्ण बात थी जो यहाँ जो है भाप का इंजन का जो है इस समय काल में आविष्कार हुआ।
तो ये सारे बात पे हम प्रकाश डालेंगे और हर एक पहलू पर जो है हम चर्चा करेंगे। आपको जो है पूरा वीडियो देखना चाहिए। Tripan study centre यही बात कहता है क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक रहती है। अगर आपको पूरा टॉपिक समझना है तो पूरा चैप्टर को अंडरस्टैंड कीजिए और देखिए आपको पूरा टॉपिक समझ में आ जाएगा कि नहीं। लेकिन यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चेतावनी ये भी होती है कि अगर आप कभी भी वीडियो देखते हो तो शांत मन से देखिए और शांत इलाकों में देखिए। इससे क्या होता है कि जो भी मैं बोलूँगा वो पर्याप्त मात्रा में आपको समझ में आएगा। लेकिन अगर आप शोर शराबा में सुनिएगा, ठीक है, और आपका दिमाग कहीं और रहेगा, तो ये संभवतः है कि आपको समझ में कुछ नहीं आएगा। और ये मैं भी जानता हूँ, ये आप भली भांति समझते हो। तो चलिए अधिक बातें ना करके हम देखते हैं औद्योगिक क्रांति के ऊपर कि किन किन्होंने आविष्कार किया और किनका जो है महत्वपूर्ण योगदान था इस क्षेत्र में। तो कहते हैं औद्योगिक क्रांति की अगर बात करें तो कहते हैं अठारहवीं सदी में औद्योगिक क्रांति हुई। तो ये बहुत साफ बात यहाँ आ गया कि अठारहवीं शताब्दी में जो है औद्योगिक क्रांति हुई और इससे सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन देखने को मिला। तो जनरल सी बात है, कोई क्रांति होगी तो समाज और आर्थिक परिवर्तन तो होना स्वाभाविक बना देता है। और यह बदलाव एक अस्थायी कृषि और व्यापारिक समाज के आधुनिक औद्योगिक समाज बनने के चिन्हित भी करता है। क्योंकि औद्योगिक क्रांति हुआ तो इससे व्यापारी समाज आधुनिक औद्योगिक समाज बनने को ही काफ़ी अग्रसर हुआ। ऐतिहासिक तौर पर देखा जाए तो 1750 से लेकर 1850 अवधि ब्रिटेन के इतिहास संदर्भ में है। यानी देखा जाए ये 100 साल के जो समय काल थी वो काफ़ी महत्वपूर्ण थी औद्योगिक क्रांति के लिए, क्योंकि 1750 से लेकर 1850 में वो समय काल था जहाँ पर ब्रिटिश की इतिहास को ही बदल गया और सामाजिक और आर्थिक ढांचों में आए नाटकीय परिवर्तन ने इसका स्थल जो है आविष्कार के रूप में जगह आविष्कार और नई तकनीक द्वारा मशीन को तैयार बड़े पैमाने के उत्पादन की फैक्ट्री व्यवस्था और वित्तीय आर्थिक वीरता ने ले ली। कहते हैं जो जनसंख्या पहले कृषि कार्य करती थी अब जो है शहरी कारखानों की ओर बढ़ने लगी। क्योंकि आपको ये बात भली भांति नॉलेज है कि गाँव में जितने व्यक्ति रहते थे वो सारे के सारे जो होते थे कृषि आधारित जो है कार्य करते थे। लेकिन जैसे ही कारखानों का और औद्योगिक क्रांति हुई वो शहरों की तरफ पलायन कर गए, क्योंकि कहते हैं औद्योगिक जो भी लगाई गई सब शहरों में ही लगाई गई। तो जनरल सी बात है, लोग जो माइग्रेशन करेंगे, प्रवास करेंगे, वो शहरों की तरफ ही करेंगे। और मान लीजिए वही उद्योग अगर गाँव में लगा दिया जाता तो जो इतनी जनसंख्या में पलायन हुआ है, जो माइग्रेशन हुई है, शायद नहीं होती। तो ये बात शायद सरकार को ये भली भांति समझ में कभी नहीं आएगी, और जब आएगी तो बहुत देर हो चुका होगा। और ये आपने देखा भी होगा कि गाँव में जनसंख्या बहुत कम होती है और शहरों में जो है एक ही क्षेत्र में अधिक जनसंख्या होती है। तो कारण कहीं ना कहीं यही बनता है औद्योगिक क्रांति।
पहले के व्यापारी परिवारों को कच्चा माल देते थे और उसे तैयार उत्पादन एकत्र भी किया जाता था, यानी कच्चे माल दे के तैयार माल जो है एकत्र वो लोग करते थे। और यही नीति इंग्लैंड ने जो है यूज़ किया, यानी ब्रिटिश जो भारत में जो अपना कॉलोनिज्म बनाया तो उन्होंने भी यही काम किया, भारत से कच्चे माल ले जाके अपने देश में उसको जो है तैयार माल करके भारत से ही व्यापार करते थे। और जो चीज़ें इनको यहाँ सस्ती मिलती थी वही जो है जब आती थी भारत में बन के तो तीन गुना कीमत जो है इसके वसूला करते थे। तो इस तरह जो है उन्होंने भारत को कॉलोनिज्म बनाने में सक्षम हुए। और इस व्यवस्था से बाजार की बढ़ती मांगों के लंबे समय तक पूरा नहीं किया जा सकता था, क्योंकि आपको पता है कोई सामान अगर मार्केट में आती है और हाथों से बनी होती थी तो इसे पूरा मार्केट को जो है पूरा करना संभव नहीं था। और इसकी जगह कुछ ऐसा आविष्कार करना था कि चंद मिनटों में जो है लाखों के सामान जो है बना दे, और यही हुआ। इसी को तो हम औद्योगिक क्रांति का नाम दिए हैं। इसलिए जो है अठारहवीं सदी के अंत तक अमीर व्यापारी द्वारा कारखानों की स्थापना की गई। देखा जाए तो यहाँ पर गलत वर्ड है, आठवीं सदी लिखा हुआ है, लेकिन आठवीं सदी तो हम पहुँचे भी गए भी नहीं है, हमारा तो अठारहवीं सदी ही है। यहाँ अठारहवीं सदी के अंत तक जो है अमीर व्यापारी के द्वारा कारखानों की स्थापना की गई और उन्होंने नई मशीन लगाई। कच्चे माल से और निश्चित वेतन पर काम करने वाले श्रमिक मशीनों में बनी वस्तु बन बनवाई। तो श्रमिकों का उन्होंने बेवकूफ़ी बहुत ही अच्छा इस्तेमाल किया और मशीनों के द्वारा जो है वस्तुओं को बनवाया और इस प्रकार जो है कारखाना प्रणाली का जन्म हुआ। तो कहते हैं कारखाना प्रणाली का जो जन्म था काफ़ी महत्वपूर्ण था और ये सब अठारहवीं सदी में हुई, जो कि महत्वपूर्ण समय काल था। अब इस बात को समझने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ शुरुआती स्पिनिंग मशीन है। आज बेशक इसमें बहुत चीज़ बदलाव हो चुकी है, लेकिन जब ये बनी थी तो देखिए किस प्रकार जो था उसमें अठारहवीं शताब्दी में बनाई गई, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था उद्योग के लिए। और इन्हीं चीज़ों के कारण जो है क्रांति आई उद्योग में। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण मशीन थी उस समय काल के अंतर्गत। कहते हैं औद्योगिक क्रांति की शुरुआत ब्रिटेन में भाप की शक्ति के उपयोग से शुरू हुई, यानी भाप की पावर जो था, यानी स्टीम पावर, स्टीम पावर ने वो सब कुछ करके दिखा दिया जो उस समय संभव नहीं था, लेकिन वो संभव हो गई। और हुआ कैसे? ये था बहुत से लोगों की अपनी सोच। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो था हाथ था, वो था जेम्स वॉट का। जेम्स वॉट जो थे वो काफ़ी महत्वपूर्ण इस बात पे ज़ोर लगाया और भाप की शक्तियों को पहचाना, यानी स्टीम पावर को उन्होंने पहचाना और उन्होंने इसका जो है उपयोग के विचार विमर्श से उन्होंने जो है एक नई मशीन का आविष्कार कर दिया। क्योंकि कहते हैं आवश्यकता जो होती है बहुत चीज़ों की जननी होती है, यानी आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। और ये बात बहुत महत्वपूर्ण बात यहाँ बना दी, क्योंकि भाप के बारे में सबको नॉलेज था, लेकिन किसी ने ये बात नहीं सोचा था कि इससे जो है इंजन का भी आविष्कार की जा सकती है और बड़े बड़े मशीनों को भी ऑपरेट की जा सकती है। लेकिन ये बात जो है सतारह सौ उनहत्तर में जेम्स वाट को समझ में आई और जेम्स वाट ने भाप इंजन के आविष्कार के बाद ये संभव किया, यानी भाप का इंजन जो है जेम्स वाट ने जो है शुभ आरंभ किया। और सतारह सौ तैंतीस में जॉन कैलस ने उड़ती तुरी का आविष्कार किया, जिसे कपड़े बुनने की प्रक्रिया को आसान कर दिया और उत्पादन चार गुना बढ़ा दिया। तो देखिए ये काफ़ी जो है यूपीएससी एग्ज़ाम के अंतर्गत ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इवन कि जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम आप तैयारी कर रहे हो सब में पूछे जाते हैं कि भाप इंजन का आविष्कार किसने किया, उड़ती तुरी का आविष्कार किसने किया, और भी बहुत से हैं, चरखा, स्पिनिंग जोन के आविष्कार किसने किया, बहुत से हैं। तो ये सारे क्वेश्चन यहीं पे है और आंसर भी इसका यही है। तो ये महत्वपूर्ण रहा ना आपके लिए। देखा जाए तो यहाँ पर आविष्कारों की जो थी उस समय दौड़ सी लग गई। सतारह सौ तैंतीस में जो आविष्कार जेम्स वॉट ने जो है करके दिखाया था, उसका जो है सतारह सौ तैंतीस से स्टार्ट हुआ। सतारह सौ तैंतीस में जो है इसका शुभ आरंभ जॉन केलस ने उड़ती तुरी का आविष्कार करके किया। तब जाके जेम्स वॉट ने भी अपना दिमाग लगाई और नई चीज़ को जो है खोज करके दिखा दिया और जैसे कपड़े बुनने की प्रक्रिया आसान कर दिया। यानी कहते उड़ती तुरी जो थी वो इतनी सक्षम थी कि कपड़े बुनने की प्रक्रिया बहुत ही सरल और आसान कर दिया। कहते हैं उत्पादन चार गुना इससे बढ़ गई। आप समझ सकते हो कि उत्पादन चार गुना बढ़ने का मतलब बहुत महत्वपूर्ण बात की ओर इशारा कर रहा है। देखा जाए तो जेम्स हरग्रीव्स ने एक हाथ संचलित चरखा का निर्माण किया। देखिए जेम्स हरग्रीव्स ने उसके बाद काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान दिया। उन्होंने एक हाथ संचलित चरखा और स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किया और ये काफ़ी महत्वपूर्ण थी। इस स्पिनिंग जेनी यानी कताई चरखे से एक बार में ये कई गुना धागे बनने लग गए। अब सोचिएगा कि जेम्स हरग्रीव्स ने जो हाथ का चरखा बनाया वो किस प्रकार का था, तो आप महात्मा गांधी जी का आपको पता ही है कि वो भी चरखा से सूत बनाया करते थे और अपना कपड़ा स्वयं ही निर्माण करते थे। तो आप समझ में आ गया होगा कि जेम्स हरग्रीव्स ने जो चरखा बनाया उसका महात्मा गांधी जी ने भी उपयोग भली भांति किया।
और उन्होंने जो है स्वतंत्रता संग्राम में उन्होंने ये बात साफ कर दिया कि हमें अपने बनाए हुए हाथों से ही जो है कपड़ों का हमें इस्तेमाल करना चाहिए। और आपको पता है उन्होंने कब जो विदेशी कपड़े का जो है बहिष्कार भी किया था, क्योंकि ये हमारे देश के अर्थव्यवस्था को बिगाड़ता चला जा रहा था। तो यही बात महात्मा गांधी जी ने भी जो है बहुत महत्वपूर्ण संदेश दिया था। और ये संदेश तब संभव हुआ जब जेम्स हरग्रीव्स ने जो है जो है हाथों संचालित होने वाले चरखा का स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किया। और इस स्पिनिंग जेनी कताई चरखे में एक बार में कई गुना धागे बनने लग गए। कताई चरखा स्पिनिंग जेनी के आविष्कार के बाद कहते हैं सूती वस्त्र इस अवधि का प्रमुख उद्योग बन गया। ठीक है, यहाँ पर वर्ड गलत लिखा हुआ है, सती लिखा हुआ है जो गलत है। यहाँ पर सूती वस्त्र है क्योंकि सूती वस्त्र इस अवधि का प्रमुख उद्योग बन गया और काफ़ी महत्वपूर्ण भी था। कोयले और लोहे की बड़ी मात्रा में जो है उपस्थित ब्रिटेन की तेज़ी से औद्योगिक विकास में एक जो है निर्णायक कारक साबित हुआ, क्योंकि इससे क्या हुआ, एक पूरे ही ब्रिटेन ब्रिटेन को ही बदल के रख दिया। नहरों और सड़कों के निर्माण और इसी तरह से जो है रेल और जहाज़ के आगमन थे। निर्मित वस्तुओं के लिए बाजार को काफ़ी फैला दिया गया और पेट्रोल इंजन और बिजली के साथ विकास का नया काल भी शुभ आरंभ हुआ। कहते हैं पेट्रोल और बिजली का जो आविष्कार हुआ, इससे पूरी जो है अर्थव्यवस्था का रूप रंग ही चेंज कर दिया। और इसके पास वे सभी साधन थे जो उसे एक औद्योगिक शक्ति बना सकते थे। औद्योगिक क्रांति का असर दुनिया भर में महसूस किया गया, यानी दुनिया में हर एक व्यक्ति जो है जो है ये महसूस किया, क्योंकि ये औद्योगिक क्रांति काफ़ी महत्वपूर्ण थी। और 1850 से क्रांति ब्रिटिश ज़िंदगी में एक प्रमुख कारक बने और औद्योगिक के साथ पूरा भी किया गया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण था। 1830 के बाद में फ्रांस के बाद 1850 जर्मनी, तो कहते हैं ये सुबह आरंभ जो हुई एक रिदम से चलने लगी। 1830 में फ्रांस में हुई, 1850 में जर्मनी में हुई और गृह युद्ध के बाद अमेरिका में भी औद्योगिक क्रांति शुरुआत हो गई। यानी गृह युद्ध खत्म होने के बाद अमेरिका ने भी औद्योगिक क्रांति के जो है कदम आगे बढ़ाया। हम आगे पढ़ेंगे कि औद्योगिक कैसे औद्योगिक क्रांति हासिल हुआ, तो आपको इसी साथ लिए Tripan study centre बने रहना पड़ेगा। कहते हैं प्रमुख आविष्कार और सुधारों ने इंग्लैंड की कृषि को काफ़ी बढ़ावा दिया। यानी प्रमुख आविष्कार और सुधारों ने इंग्लैंड में कृषि को काफ़ी बढ़ावा दिया। और कहते हैं महत्वपूर्ण परिवर्तनों ने नव विचारों, जेम्स टूरब्रिज और ओपन ड्रिल ने बीजों के समान अंतराल और गहराई पर बिना बर्बाद किए बीज बोने में कृषि में अपनी जगह बना ली। यानी देखा जाए तो कृषि में भी इस समय काफ़ी जो है प्रगति हुई। और 1760 से 1830 के बीच ब्रिटिश संसद ने लगभग एक हज़ार संलग्न अधिनियम के द्वारा भूमि के जो पहले उस जिस समुदाय की थी उनके बड़े क्षेत्रों से जोड़ दिया गया। तो ये भी वो समय काफ़ी महत्वपूर्ण थी।
हालाँकि इन सबसे लिए कुछ जो है उत्पादन बढ़ने में काफ़ी मदद मिला। इससे उत्पादन तो बेशक कृषि में काफ़ी बढ़ी, लेकिन उसकी इस समय इतने भूमिहीन लोगों की एक बड़ी संख्या प्रदान की। देखिए, सरकार की यहाँ नीति अलग थी। सरकार ने क्या किया, सारे जमीनों पर अधिग्रहण कर लिया और इसके वजह से क्या हुआ, बहुत से लोग जो थे भूमिहीन हो गई और कहते भूमिहीन लोगों की संख्या बहुत ही बढ़ गई। अब केवल कुछ ही लोगों के खेत पर काम करने की ज़रूरत थी, इसलिए कि एक बड़ी संख्या में लोगों को रोजगार के लिए शहरों की ओर पलायन शुरू कर दिया। क्योंकि कहते हैं गाँव में उनका सारा ज़मीन छीन ले लिया गया और उनके लिए कहते काम के लिए कुछ भी नहीं बचा, तो सारे के सारे लोग जो थे शहरों की तरफ पलायन कर गए। क्योंकि शहर में बड़े बड़े कारखाने उद्योग स्थापित थे और उनको ये विश्वास था कि शायद उनके जीविका जो है वहाँ पर प्राप्त हो सके, इसलिए बहुत से लोग जो थे शहरों की तरफ पलायन कर गए। और इवन आज भी देखने को मिलता है, लोग देखिए गाँव से शहरों की तरफ पलायन कर रहे हैं। कारण क्या है? गाँव में अच्छा जो है व्यवस्था नहीं है उद्योग का, सारे उद्योग जो है शहरों में सिमट के रह गए हैं। जबकि सरकार को इस बात पे विचार करने की आवश्यकता है कि गाँव में हम जितना हो सके हर गाँव में एक उद्योग होना चाहिए, जहाँ पर आसपास रहने वाले व्यक्तियों को जो है भरपेट पेट भरपेट जो है रोटी प्राप्त हो सके। लेकिन सरकार इस चीज़ कोई ऊपर ध्यान ही नहीं दे रही है। भारत तभी जो है तरक्की करेगा जब हमारा देश के जो है इकोनॉमिकल अर्थव्यवस्था बढ़ेगा, यहाँ पर हर एक नागरिक का जो है कंडीशन सुधरेगा। और कंडीशन तब सुधरेगा जब इनके लिए सही व्यवस्था किया जाएगा। अब देखिए वही लोग जो है गाँव में न रह के शहरों में आते हैं और शहरों में इतने किराए होते हैं कि वो झुग्गी झोपड़ी बना के रहने लग जाती हैं। अब देखिए हम विश्व के सामने अपने देश को क्या प्रदर्शन करेंगे, क्या बताएँगे कि हमारे देश में झुग्गी झोपड़ियाँ हैं, वो भी हम आधुनिक युग में आ चुके हैं। तो कारण क्या है? आम गरीबों का पलायन, पलायन करके वो शहरों में आते हैं और शहरों में जो है उनके पास अच्छा खासा घर नहीं होता तो वो झुग्गी झोपड़ी बना के रहने लग जाते हैं। और झुग्गी झोपड़ी किसी भी देश के लिए प्रदर्शन करना संभव नहीं है और हमारी देश का ये गलत हो जाता है फिर। तो इसलिए सरकार को सोचना चाहिए कि जितना हो सके फैक्ट्री को गाँव में स्थापित करे, जिससे वहाँ के लोग जो है पलायन जो है शहरों की तरफ ना करें। और ये पलायन की जो स्थिति है वो अभी सिमट कर रह जाए, रुक जाए, तब जो है हमारा भारत देश बहुत प्रगति करेगी, बहुत तरक्की करेगी और ये विकसित बन सकती है और ये ज़रूरी भी है। इसने कारखानों में काम करने के लिए सस्ते और अधिक मजदूर प्रदान किए, क्योंकि शहरों में सब पलायन कर जाते थे, अब वहाँ पर काम करने के लिए भी होड़ लग जाती थी। कहते हैं एक काम करने के लिए जो है तीन तीन चार चार व्यक्ति जो थे अप्लीकेबल थे। तो आपको जनरली सी बात है कि जब एक काम के लिए पाँच बंदे तैयार हैं तो आपको पता है कि वही व्यक्ति काम करेगा जिसके पास स्किल भी हो और प्लस जो है उसके पास वो बेच भी कम लेता हो। तो ऐसा ही हुआ।
और इससे गरीबी बढ़ता ही चला जाएगा। इंग्लैंड में अनुकूल राजनीतिक परिस्थितियों ने भी औद्योगिक क्रांति के विकास में काफ़ी मदद दिया, क्योंकि इंग्लैंड उस समय अनुकूल परिस्थिति में थी, इसलिए औद्योगिक क्रांति होना स्वाभाविक था। व्यापारिक प्रतिबंध हटाने जैसे टैक्स अधिनियम और सामूहिक जो है बाजार व्यापारियों के लिए अनुदान था। तो क्योंकि कहते हैं टैक्स अधिनियम काफ़ी महत्वपूर्ण थी और इंग्लैंड मुख्य रूप से अपने परिवहन में विकास के कारण विदेशी बाजारों पर कब्जा करने में सक्षम था। यानी इंग्लैंड मुख्य रूप से अपने परिवहन में विकास के कारण विदेशी बाजारों पर कब्जा करने में पूरी तरह से सक्षम था। और कई कई यूरोपीय देशों ने अब जो है वर्जिनवाद की नीति को पालन शुरू कर दिया और इस नीति के तहत उद्योग और व्यापार में सरकारी नियंत्रण प्रयोग किए गया था। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण थी कि उद्योगों और व्यापारों में सरकारी नियंत्रण काफ़ी बढ़ गई। और यह सिद्धांत ये सिद्धांत है कि इस पर आधारित कि राष्ट्रीय शक्ति अधिक निर्यात और कम आयात की ओर संकेत देता है। देखिए सिद्धांत होता है, ऐसे देशों में देखा जाए तो राष्ट्रीय शक्ति जो है अधिक निर्यात करती है और कम आयात करती है, तो इससे जो है उसकी इकोनॉमिक अर्थव्यवस्था काफ़ी मजबूत भी बनती है। और यह सिद्धांत इस पर भी विश्वास करता है कि एक राष्ट्र की संपत्ति का स्वामित्व उसके सोने और चांदी पर निर्भर करता है। अब देखिए ये भी महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि आपको पता है कोई भी देश जो है ऑटोमेटिक अपने पैसा नहीं छाप सकता, अपनी मनमर्जी नहीं चला सकता है, जब तक जो है विश्व बैंक को गोल्ड शो नहीं करेगा। तो आपको पता है गोल्ड कितने महत्वपूर्ण हो जाती है, तभी तो यहाँ पर बात आया है कि कोई एक राष्ट्र की संपत्ति का स्वामित्व उसके सोने और चांदी पर निर्भर करता है कि उसके पास कितने सोने हैं और कितने चांदी है। तथा सरकार का व्यापार व्यापार में हस्तक्षेप इसमें सम्मिलित होना चाहिए, इसमें जो है सरकार भी व्यापार में हस्तक्षेप कर सकती है। अब देखा जाए तो वो क्या कारण थे जिन्होंने इंग्लैंड के औद्योगिक क्रांति वाला पहला देश बन जो है बनाना संभव किया। कोई कारण रहा होगा जिसके कारण इंग्लैंड जो है औद्योगिक क्रांति में पहला देश बना। इंग्लैंड के अन्य देशों से अधिक भौगोलिक लाभ और भरपूर उपयोग किया गया। इंग्लैंड वालों ने हर समय जो है अपने देश का जो है भौगोलिक लाभ उठाया और भरपूर उपयोग भी किया। कहते हैं सुरक्षित स्थानों के साथ साथ यह द्वीप समुद्र तट के जो है नज़दीक है। अब देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये बात रखता है कि कोई भी देश के लिए ये महत्वपूर्ण रखता है कि वो समुद्री तट के नज़दीक हो। और देखा जाए तो इसमें भारत सबसे अग्रणी है। भारत का तो आधे से अधिक क्षेत्र जो है समुद्र तट से ही स्थित है। परंतु इसने यूरोप के अन्य देशों को अलग होकर निर्बाध प्रगति की और जल मार्ग जैसे नहरों, नदियाँ, समुद्र ने इंग्लैंड के बिना कर और रुकावट के विशाल मुख्य व्यापार क्षेत्र प्रदान किया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण थी कि उनके लिए जल मार्ग एक वरदान सिद्ध हो गया।
और नहरों, नदियाँ, समुद्र इंग्लैंड के बिना कोई रुकावट, बिना कोई टैक्स, सब चीज़ व्यापार मुक्त प्रदान किया, जिसकी वजह से ये जो है सभी देशों में पहला देश बन गया औद्योगिक क्रांति में। और इस सभी लाभों में इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के लिए उचित स्थिति तैयार कर दी। यानी देखा जाए तो इतना अच्छा कंडीशन होते हुए जो है ये पूरा प्रगति की अपनी चरम सीमा पर पहुँची। भारत में सारे कंडीशन है, लेकिन भारत में बात है कि यहाँ पर नीतियाँ जो है सही से लागू नहीं की जाती है। यहाँ पर तो सिर्फ एक ही बात पे ध्यान दिया जाता है कि इलेक्शन में कैसे जीते, कैसे इलेक्शन में हम अपना जो है दबदबा बनाए रखें, कैसे हम अपना कुर्सी बचा लें। यही भारत की सबसे बड़ी पहचान है यहाँ के राजनीतिक क्षेत्र का। लेकिन कहते हैं भारत इतना विकसित देश है, इतना कहते हैं अग्रणीय है, यहाँ की जनसंख्या भी बहुत अधिक है, हम मैन पावर अधिक हो चुका है, फिर भी हमारा देश विकास नहीं कर रहा है। तो रीजन्स यही है, एक करना चाहता है तो दूसरा टांग अड़ाता है, जनरल सी बात है। और इसी से प्रगति नहीं होती हमारी देश की। कहते हैं सबको मिल के करना पड़ेगा देश को प्रगति। जैसे अगर आप Tripan study centre को आगे बढ़ाना चाहते हो, आगे अगर आप इसको और भी एस्टिमेट करना चाहते हो, और भी आप चाहते हो कि हर एक क्लास का वीडियो इसमें रहे, हर चीज़ रहे इसमें उपलब्ध, क्वेश्चन आंसर एमसीक्यू सभी रहे, तो इसके लिए आपको भी तो कोशिश करना पड़ेगा ना। और कोशिश करने के लिए आपको पता है कि जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना है, जितने बच्चे इससे जुड़ेंगे Tripan study centre के साथ, उतना जो है Tripan study centre विस्तृत होगा। और इसमें आपका सहयोग चाहिए। कहते हैं अगर देश की भलाई करना है तो कहीं ना कहीं शुरुआत तो करनी ही पड़ेगी। और Tripan study centre ने एजुकेशन के रास्ता को अपनाया है, क्योंकि हमें पता है कि जो कहते हैं विकास का जो रास्ता जाता है वो एजुकेशन के साथ होके जाता है। यहाँ पर देखा जाए जो अगला टॉपिक है हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें हम डिफरेंट डिफरेंट जो है उद्योग के विषय में विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। कहते हैं यहाँ पर जो पहला आया है अगला पॉइंट, औद्योगिक क्रांति के दौरान हुए नवीन और औद्योगिक परिवर्तन। देखिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर कि औद्योगिक क्रांति के दौरान हुए नवीन और औद्योगिक परिवर्तन क्या थे और किस प्रकार के थे। कई नवीन आविष्कार और औद्योगिक परिवर्तन के इन अवधि के दौरान जगह ले ली। यानी देखा जाए तो नवीन आविष्कार ने औद्योगिक परिवर्तन के इस अवधि के दौरान अपनी जगह ले ली और उसने औद्योगिक देशों और अधिक शक्तिशाली और कुशल बनाने में काफ़ी मदद किया। कहते हैं देश के प्रगति में इसका जो है बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण हाथ था औद्योगिक क्रांति की। अब उत्पादन बड़ी मात्रा में और सस्ता और बहुत तेज़ी से किया जा सकता था, क्योंकि हम हमारे पास जो थी तरह तरह के मशीन आ गई थी, तो ये सस्ता और बहुत तेज़ी से किए जाने वाले माध्यम बन गए। और इन आविष्कारों का जो है कपड़ा और परिवहन उद्योग में बहुत प्रभाव पड़ा, जिसके विषय में हम आगे चर्चा करेंगे। तो चलिए देखते हैं पहला हमारा टॉपिक क्या है।
देखिए, पहले टॉपिक के रूप में तो यही आया है वस्त्र उद्योग। कहते हैं वस्त्र उद्योग जो था, कपड़ा उद्योगों में तकनीकी प्रगति ने लोहा और इस्पात उत्पादन में आविष्कारों को एक श्रृंखला शुरू कर दी। अन्य देशों ने इंग्लैंड के उस उदाहरण से प्रेरणा ली जिसमें इंग्लैंड ने निर्मित वस्तुएँ की दुनिया के बाजारों में जो है बढ़ गई। यानी देखा जाए तो इंग्लैंड में बने वस्तुओं की मांग पूरे विश्व में जो है काफ़ी मांग बढ़ गई और ब्रिटेन ने अपने हितों की रक्षा के लिए एक कानून पारित कर लिया, जिसमें कपड़ा मजदूरों को दूसरे देशों को यात्रा करने और औद्योगिक तकनीक की जानकारी बाहर न खोलने पर प्रतिबंध लगा दिया कि जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है हम दूसरे देशों से साझा नहीं करेंगे। ये इंग्लैंड के जो है कानून में पारित कर दी गई कि जो हम मशीन को जो इन्वेंशन किए हैं वो किसी दूसरे देश से हम साझा नहीं करेंगे, क्योंकि अगर दूसरे देशों से साझा कर लेंगे तो वो भी जो है विकसित बन जाएँगे। ये इंग्लैंड का जो है विचारधारा थी उस समय। परंतु देखा जाए तो सेवेंटी नाइन में जब फ्रांस क्रांति हुई थी, में जो है सैमुअल सल्टर इंग्लैंड से बाहर निकलकर अमेरिका पहुँचा और वह अपने साथ ब्रिटिश कपड़ा उद्योग का ज्ञान ले गया, जिससे अमेरिका में औद्योगिक क्रांति आरंभ हो गई। तो कहते हैं इंग्लैंड जो सोचता था उसे जो है बिल्कुल उलट सैमुअल सेल्टर्स ने कर दिखाया और अपने साथ जो कपड़ा बनाने का जो ज्ञान लेके गया, इसके कारण अमेरिका में जो है औद्योगिक क्रांति आ गई। और अमेरिका में कपास वृक्षारोपण के लिए जो है विशाल क्षेत्रों को दासों की बढ़ती भाग के तहत लाया गया, यानी जो है दास दूसरे देशों से लाया गया और जो है कपास के वृक्ष लगाए गए। फ्रांस और जर्मनी में औद्योगिक क्रांति सामान्य घटना से शुरू हुई। देखिए, फ्रांस और जर्मनी भी औद्योगिक क्रांति के अंतर्गत काफ़ी महत्वपूर्ण थी। क्या आप जानते हैं कि आर्कराइट कारखाने प्रणाली का पिता कहा जाता था? आर्कराइट कारखानों की प्रणाली का पिता कहलाते थे। और ये कई बार यूपीएससी एग्जाम में पूछे जाते हैं कि कारखानों के जो है पिता किसे कहते हैं, तो आर्कराइट को। और देखा जाए तो अमेरिका में औद्योगिक क्रांति का किसको श्रेय जाता है? सैमुअल सेल्टर को। तो ये ऐसे ही क्वेश्चन जो है बड़े बड़े एग्जामों में पूछे जाते हैं, एमसीक्यू के रूप में होते हैं, लेकिन आप जो है चैप्टर का अध्ययन नहीं करते हो, इसी वजह से आप अधूरे रह जाते हो और आप लोग वही क्वेश्चन डटते रहते हो जो कोई वीडियो में होती है, कुछ में दिखाए जाते हैं, तो उसी क्वेश्चन सोचते हो कि मैं इतना कर लूँगा तो मैं पूरा तीर मार लूँगा। दोस्तों, ऐसा संभव नहीं है। अगर आपको सही ज्ञान प्राप्त करना है तो आप सिलेबस और किताब को अध्ययन कीजिए, उसमें बहुत ज्ञान छुपा हुआ है।
कहते हैं कुछ एमसीक्यू जो होते हैं वो लोग सिंपली दिखा देते हैं और उनका आंसर तो उनको पहले ही पता होता है, और आप जो उसी क्वेश्चन एमसीक्यू में खुश हो जाते हो कि हम तो पूरे आप तीर मार के आएँगे, लेकिन आपसे कुछ भी नहीं हो पाता। कारण क्या है? आपके पास जो है सही ज्ञान का मार्गदर्शन की कमी है। आप चैप्टरों के अध्ययन नहीं करते हो, चैप्टर के अंदर बहुत से क्वेश्चन आते हैं, ऐसे ही एग्जामिनर वहाँ से क्वेश्चन उठाता है एग्जामों में। इतने सारे टेस्ट एग्जाम होते हैं, सब में जो है एग्जामिनर ऐसे ही क्वेश्चन को उठाते हैं जो आप पहली बार देख रहे होते हो, और आपको पहली बार इसलिए लग रहा होता है कि इससे पहले कभी डिस्कस भी नहीं किए होते क्वेश्चन पे। तो इसलिए Tripan Study centre हमेशा कहता है ना कि आपको अध्ययन जो है अंदर से अच्छे से करने की आवश्यकता है। तो यही बात यहाँ पर हुआ। देखिए इसमें स्लेटर्स ने, सैमुअल स्लेटर ने जो है इंग्लैंड में जो है मशीनों के बारे में समझा, जाना और अमेरिका में लाकर उसने औद्योगिक क्रांति कर दिया, जो काफ़ी महत्वपूर्ण घटना थी। कहते हैं कि आप जानते हैं कि आर्कराइट भी कारखाना प्रणाली के पिता कहलाता था। उसे पहला कारखाना मुख्य रूप से घरेलू मशीनों से तैयार किया, जहां काम के घंटे तय थे और लोगों का वास्तव में अनुबंध के आधार पर रखा गया था। सेवेंटी कहते सेवेंटी सेवेंटी नाइन में सैमुअल क्रॉम्पटन के स्पिनिंग म्यूल की आविष्कार किया, जबकि जो फ्रांस करवाहट ने पहली पानी संचालित कारखाने का आविष्कार किया। यानी देखा जाए तो काफ़ी महत्वपूर्ण थी ये बात। एडमंड काराइट जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण आविष्कार किया, वो काफ़ी महत्वपूर्ण थी। और कहते हैं उसके बाद नव वो नेतृत्व और जो है औद्योगिक परिवर्तन से निर्माण, यानी नवोन्नमोत्र और औद्योगिक जो है परिवर्तनों के निर्माण, परिवहन और संचार उद्योग तथा इसके निकट संबंध रखने वाले रसायन और इलेक्ट्रिकल, पेट्रोलियम और स्टील उद्योगों में प्रगति करके ला दिया। और व्यापार मार्ग की खोज ने न सिर्फ औद्योगिक क्रांति को बल मिला, बल्कि इनसे कच्चे माल, नए बाजारों और सस्ते कारीगर हेतु उद्योगों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अपने साम्राज्यों का विस्तार करने हेतु उपनिवेश और साम्राज्यवाद तत्कातों को जो है प्रतिशोध कर दिया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण थी औद्योगिक क्रांति। कहते हैं साम्राज्यवादी विस्तारों ने सर्वस्वता हेतु संघर्ष और द्वितीय विश्व युद्ध भी हुआ। अब देखिए संघर्षता हेतु राष्ट्र तो कहते हैं साम्राज्यवादी के अंतर्गत दो युद्ध हुए, प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध, इसके विषय में आगे हम चर्चा करेंगे जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। कहते हैं उपनिवेशों का शोषण किया गया और उनके परि जो परंपरागत सामाजिक आर्थिक राजनीतिक प्रणाली को भी समाप्त कर दिया गया और उन्होंने अपने खुद के राष्ट्र की स्थापना करने और जो है विदेशी शासन का विरोध करना आरंभ कर दिया। तो कहते हैं विश्व युद्ध के कारण बहुत से बदलाव हो गए दुनिया में।
उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है भाप का इंजन। कहते हैं औद्योगिक क्रांति की एक और बड़ी उपलब्धि भाप की शक्ति विकास का और प्रयोग था, यानी भाप की शक्ति का विकास और प्रयोग था। पहले के उपकरणों का सुधार भी किया गया और मशीनों को विकसित रूप में उद्योगों की संख्या बढ़ गया था, इसलिए उत्पादन के लिए अधिक शक्ति की जरूरत थी। और 1705 में थॉमस न्यूकॉमन कोयले खा, खानों से पानी निकालने के लिए एक इंजन का निर्माण किया, जो कि सतारह सौ इकसठ में जेम वॉट डिजाइन का जो है न्यूकॉमन के इंजन के डिजाइन और दक्षता में चौगुना सुधार किया और उसे भाप और, और करण निर्बाध गाढ़ा करने के लिए ठंडी पानी के एक जेट के साथ एक कक्ष की शुरुआत की। तो देखिए इन्हीं कारणों से जो होता है इन सब चीज़ों का जो है विकास होता है। और ये भी एक दूसरे से प्रौद्योगिक और हस्तांतरण की अवधि थी, यानी ये भी प्रौद्योगिक और हस्तांतरण यानी इसको एक जगह जाने की अवधि थी। वाट ने जॉन विल्किंस की ड्रिल के जो है बंदूक के इस्तेमाल करने के लिए अपने इंजन के लिए बड़े ड्रिल बोर किया और भाप इंजन में ज़्यादा ही पहले जो है लोकोमोटिव कोयले इंजन की जगह ले ली और इससे रेलवे लाइनों की मांग में काफ़ी वृद्धि हो गई और औद्योगिक में भाप इंजन का हल्का किया, जिससे अन्य उद्योग इसकी मांग बढ़ी। अब नदियाँ या किसी भी झीलों के साथ कारखानों का लगाने की शुरुआत नहीं थी उस समय, यानी उस समय देखा जाए तो कोई भी कारखाने को जो है किसी झील या नदियों के किनारे लगाने की उसमें ज़रूरत नहीं थी। देखा जाए तो अगला है कोयला और लोहा। कहते हैं कोयला और लोहा काफ़ी महत्वपूर्ण है। भाप इंजन ने कोयला और लोहे के साथ आधुनिक उद्योग की नींव रखी। ये कोयला लोहा एक ऐसे मटेरियल थे जो आधुनिक युग के शुरुआत की एक वजह मानी जा सकती है। और उनका यह मानना था कि जिन लोगों की मौत मौत की इच्छा हो वही खान में काम कर सकते थे, क्योंकि ये वो जगह था जहाँ कहते हैं मौत की संभावना बनी रहती थी। क्योंकि आपको पता है कोयला जो है कार्बन डाइऑक्साइड से बनता है और हम भी कार्बन डाइऑक्साइड अगर अंदर जाके छोड़ते तो जनरल सी बात है कार्बन मोनोऑक्साइड गैस बनता। कार्बन मोनोऑक्साइड गैस जो है जहरीली गैस होती है, जिससे जो है लोगों की मौत हो सकती है। इसलिए इन्होंने बात बोली कि जिन लोगों की मौत की इच्छा हो वही कारखाने में काम कर सकते थे। कोयला क्षैतिज सुरंगों के साथ टोकरियों में ले जाया गया था और फिर सीधा से जो है घसीट कर सतह तक लाया जाता था। खानों से कोयले का जो धकेलना जानवर, आदमी, औरत और बच्चे ताक, जो ताकत पूरी तरह निर्भर होता, क्योंकि उस समय जानवर, आदमी, औरत और बच्चों से ही कार्य करवाया जाता था।
कोयला खानों में काम करने की स्थिति खतरनाक थी, क्योंकि जगह ही बहुत बहुत ही तंग होती थी। कहते दुर्गम, दुर्भाग्य इस काम के लिए बच्चे को उनके छोटे आकार की वजह से पसंद किया जाता था कि छोटे बच्चे होते थे, वो कोई भी सुरंग में बहुत ही आसानी से चले जाते थे। इसलिए दुर्भाग्यपूर्ण इस काम के लिए छोटे बच्चों का इस्तेमाल किया जाता था। कहते भाप शक्ति के उपयोग में वृद्धि के कारण कोयले की मांग बढ़ने लगी। जितना भाप का इंजन इस्तेमाल होने लगा, उतना कोयले की मांग भी बढ़ने लगी। और कोयला खानों में कई सुधार किए गए, जैसे सुरंग की हवादार बनाया गया, विस्फोट के लिए बारूद का इस्तेमाल किया गया। लेकिन कोयला खन जो है खनिज कई तरह से खतरे और स्वास्थ्य समस्याएँ और फेफड़ों की बीमारी से भरी हुई थी। इसलिए ये देखा जाए तो कोयला कई मायने में जो है कई तरह की बीमारियों को जो है कॉजिंग कर सकती है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी इस समय में। लोहे उद्योग में इस समय के दौरान महत्वपूर्ण सुधार भी किए गए। कहते सतारह सौ नौ में इब्राहिम ड्रेविल कोक के साथ ढलवा लोहे का उत्पादन किया गया और इससे पहले ढलवा लोहा लकड़ी के कोयले से प्राप्त किया जाता था, जिससे कि तेज़ी से इंग्लैंड के जंगलों में लकड़ी की कमी हुई। और जब देखा जाए तो सतारह सौ चौरासी में हेनरी कर्क जो एक आयरन मास्टर थे, उन्होंने एक कम भंगुर लोहे के उत्पादन के लिए एक प्रक्रिया विकसित की और यह लोहे लवण हीज बुलाया गया था और यह औद्योगिक प्रक्रिया में एक बहुत ही उपयोगी धातु साबित हुई। और सतारह चौहत्तर में जॉन विल्किंसन ने एक जो है ड्रिलिंग मशीन का भी आविष्कार किया, जिससे सटीकता के साथ छेद किया जा सकता है। अब देखिए ड्रिलिंग मशीन का आविष्कार किसने किया? जॉन विल्किंसन ने सत्रह चौहत्तर में। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहता है हर जगह। अब देखा जाए सत्रह सौ अठासी और अठारह सौ छः के बीच लोहे का उत्पादन में कई गुना वृद्धि हुई और लोहे का उपयोग कृषि मशीनरी, हार्डवेयर, जहाज़ निर्माण और आदि में फैला दी गई, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण थी। लोहा और कपड़ा उद्योग के विकास में यह आवश्यक था कि सस्ती वस्तुएँ और उनकी तेज़ी से ढुलाई के लिए बेहतर परिवहन सुविधाओं का आविष्कार किया जाए। घरेलू और विदेशी बाजारों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए ऐसा जल्द से जल्द करना अत्यंत महत्वपूर्ण थी। उसके पश्चात था परिवहन और संचार के साधन। देखिए, परिवहन और संचार के साधन काफ़ी महत्वपूर्ण साधन थे, क्योंकि इससे भी कहते हैं बहुत बड़ा विकास में महत्वपूर्ण हाथ था। परिवहन और संचार के साधनों में सुधारने और औद्योगिक क्रांति का बहुत प्रोत्साहित किया और कच्चे माल तैयार उत्पादों को जो है भोजन और लोगों को परिवहन का एक विश्वसनीय प्रणाली की ज़रूरत थी।
सतारह सौ सतारह सौ में पुल और सड़क निर्माण में काफ़ी जो है सुधार शुरू किए गए और वो उनके जो है गंतव्यों परिवहन से कच्चे और कारखानों में तैयार माल को अपने गंतव्य तक पहुँचाने में काफ़ी मदद करते थे। 1814 में जॉर्ज स्टीवेंसन पहले भाप लोकोमोटिव इंजन निर्माण किया जो रेलवे ट्रक पर चला। अब देखिए, बहुत महत्वपूर्ण बात है कि 1814 में जॉर्ज स्टीवेंसन पहले भाप लोकोमोटिव इंजन का निर्माण किया जो रेलवे पे चला। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। भाप इंजन और रेलवे पटरियों में जल्दी जो है इंग्लैंड में माल लाने ले जाने के लिए नहर परिवहन के समर्थन भी मिल गया। क्या आप जानते हैं कि डर्टी कर्टन और स्कॉटन्स के लिए पहली रेलवे लोकोमोटिव आकर्षण का उपयोग करने के लिए और यात्रियों के रूप में माल ले जाने के रूप में अच्छी तरह लाइन जो है वर्ष 1825 में था। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी। कहते हैं मध्य उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान लकड़ी चलित्र जहाज़ की जगह अब भाप चलित्र ने जहाज़ ने ले लिया, क्योंकि अब जनरल सी बात है, जब नए नए आविष्कार होंगे तो नए नए सामग्री भी बनेंगे। तो वही बात यहाँ पर उन्नीसवीं शताब्दी में देखने को मिला, जहाँ पर लकड़ी चलित जहाज़ होती थी, अब भाप चलित जहाज़ हो गई। इसके तुरंत बाद लोहा जहाज़ समुद्र के पार यात्राओं के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा, क्योंकि लोहे से आप जो है जहाज़ का निर्माण होने लगा। यद्यपि औद्योगिक क्रांति से पहले चरण में भाप पर निर्भर करता है, क्योंकि भाप काफ़ी महत्वपूर्ण थी औद्योगिक क्रांति के लिए। तो दूसरे चरण में बिजली पर भी निर्भर हो गया। एक तरफ़ भाप पर निर्भर थी, उसके बाद वो बिजली पर निर्भर हो गए। जैसे भारत में आपको पता है कि पहले कोयले पर गाड़ी चलता था, उसके बाद पेट्रोल पे हुई, अब बिजली पे चलने लग गई। तो समय के साथ बदलाव होना एक स्वाभाविक बात रहता है। क्या आप जानते हैं कि माइकल फैराडे ने पहली इलेक्ट्रिकल मोटर की खोज करने का गौरव प्राप्त किया था? तो ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये आपको कई बार पूछा जाता है कि इलेक्ट्रिकल मोटर की खोज किसने की, तो माइकल फैराडे ने किया था इलेक्ट्रिकल मोटर की खोज, और ये काफ़ी महत्वपूर्ण भी था। बिजली अब व्यावसायिक रूप से उपलब्ध हो गई थी और कारखानों को चलाने के लिए इस्तेमाल किए जाने लग गया था, जो काफ़ी महत्वपूर्ण था। परिवहन, व्यापारिक लेन देन और संचार के तेजी से मतलब है सैनिक इकाइयों की कॉलोनियाँ, देशों और जहाँ तक कि आम लोगों के बीच तेजी से संपर्क बढ़ाया जा सके। क्योंकि ये कहते हैं परिवहन अगर बढ़ता है तो हर क्षेत्र में जो है संबंध स्थापित किया जा सकता है। टेलीग्राफ और टेलीफोन के आविष्कार ने दुनिया में कहीं भी तुरंत संवाद संभव बना दिया। तो ये भी आविष्कार काफ़ी महत्वपूर्ण थी उस समय के दौरान। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि जॉर्ज स्टीफेंसन का Steam Engine जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था और उन्होंने कितना ही खूबी बनाया और कितनी उन्होंने समझ लगाई, वो इस चित्र में भी आपको दिख सकता है। कहते हैं ये पहला भाप इंजन था जिसको जॉर्ज स्टीफेंसन ने बनाया था और उन्होंने खुद इसको संचालित किया था।
और ये बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण इंजन थी जिसको रेलवे पटरी पर चलाया गया। यदि बात यहाँ पर हम करें औद्योगिक क्रांति के प्रभाव, तो देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि उद्योग अगर क्रांति हुई तो इसका प्रभाव हर एक क्षेत्र में देखने को मिला और इससे कई देशों को बहुत ही लाभ मिला और कई देश तो जो थे कॉलोनिज्म के जो है आड़ में जो है दब गए। तो कहते हैं कि कितने देश में बहुत काफ़ी तरक्की हुई थी, कुछ देशों के लिए ये काफ़ी जो है घातक सिद्ध भी हुई। और कई जगह इंग्लैंड ने जो है दूसरे देशों को कॉलोनिज्म बना भी लिया और उसका शोषण भी किया। तो औद्योगिक क्रांति कई मानने में उन देशों के लिए महत्वपूर्ण थे जहाँ पर औद्योगिक क्रांति अपनी चरम सीमा पर पहुँचा। कहते हैं अगर बात करें औद्योगिक क्रांति के प्रभाव को, तो यही बात यहाँ दर्शाया गया है कि औद्योगिक क्रांति ने शहरी जनता के आंदोलन से प्रोत्साहित किया। यानी औद्योगिक क्रांति ने क्या किया, शहरी जनता के आंदोलनों को काफ़ी प्रोत्साहन किया और इसे एक शहरी समाज का जन्म दिया। यानी औद्योगिक क्रांति ने जो है शहरी समाज को जन्म दिया। क्योंकि देखा जाए तो औद्योगिक क्रांति जो आई वो जो शकी जो है इसको शहरों में ही स्थापित किया गया और शहरों में जब स्थापित हुआ तो वहाँ पर जो जो है जो मकान बनाए गए और इसने शहर, शहरी समाजी का जो है रूप धारण कर लिया। श्रमिकों अब जो है कार्यशालाओं का या कारखाने के करीब रहते थे, क्योंकि ये बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि जितने भी कारखाने बनाए गए, उद्योग बनाए गए, वहाँ पर उनके रहन सहन के लिए भी व्यवस्था की गई और जहाँ वे रोजगार के अवसर प्रदान भी मिलते थे तो वहाँ रहना उनके लिए जो है बहुत महत्वपूर्ण बन गया। लेकिन कारखानों में काम करने की स्थिति दयनीय अवस्था, स्वच्छता और स्वास्थ्य की स्थिति को साथ दुखी थी, क्योंकि जो काम की अवस्था थी उस समय बहुत ही दुखदायक परिस्थिति थी। कारखाने के मालिक सिर्फ एक ही मकसद था, लाभ कमाने के लिए। ठीक है, जो कारखाने बनाई गई सिर्फ एक ही उद्देश्य से बनाया गया कि जितना हो सके हमें लाभ कमाना है। इसलिए वह श्रमिकों को लंबे समय के लिए काम कम मजदूरी पर काम कराने के लिए मजबूर करते थे। यानी कम वेतन पे जो है उनसे अधिक से अधिक काम करवाया करते थे। कभी कभी तो बारह से चौदह घंटे काम करवाया करते थे, क्योंकि जितने भी उद्योग मालिक थे वो सारे के सारे एक ही सपना देख रहे थे कि जितना हो सके लाभ कमाना, और इसके लिए जो है वो मजदूरों का शोषण किया करते थे। इवन देखा जाए तो महिला और बच्चे को भी बहुत कम मजदूरी का भुगतान किया जाता था, यानी बच्चे और महिलाओं के साथ भी वही सिलसिला चलती थी। कारखाने में खरा खराब जो है हवादार स्थिति थी, शोर अधिक होता था, गंदा, नम और अंधेरे होते थे, जिससे काफ़ी जो है महिलाओं और बच्चों पर जो है बुरा असर देखने को मिला। क्या आपको लगता है कि लंबे समय के लिए इस स्थिति को जारी रखा जा सकता था?
धीरे धीरे श्रमिकों ने अपनी ताकत का एहसास शुरू किया और ट्रेड यूनियन के दबाव भी बनाया गया। यानी पहले ट्रेड यूनियन नहीं थी, लेकिन श्रमिकों ने अपनी ताकत को जो है और बढ़ा लिया और ट्रेड यूनियन का जो है स्थापना किया। एक आंदोलन कारखाने प्रणाली के अन्याय में श्रमिकों ने बचने के लिए शुरू भी किया, क्योंकि यही एक साधन था जिससे जो है अमीरों से बचा जा सकता था। कई कानून काम करने और रहने की स्थिति को सुधारने के लिए किए गए, तैयार किए गए बहुत से रूल रेगुलेशन। और इसके बारे में अधिक आप जो है अगले पाठ में पढ़ोगे, जहाँ पर बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण बात रहेगी। उत्पादन में अत्यधिक वृद्धि हुई, जिसके परिणाम स्वरूप वस्तुएँ की कीमत में कमी आई। मानव श्रम का जो है स्थान मशीनों ने ले लिया, क्योंकि देखिए जैसे जैसे तरक्की हुआ कहते हैं, जहाँ पर इंसानों को मशीनों से काम करवाई जाती थी, वैसे ही उनको मशीन चाहिए थी। और जब मशीन आ गई तो मानव श्रम का स्थान जो है मशीन ने ले लिया और उत्पादन की स्वदेशी प्रणाली समाप्त हो गई, क्योंकि जो स्वदेशी सामान हुआ करता था उसको हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया और कृषि उत्पादन में वृद्धि और खाद्य कीमतों में कमी आई। फैक्ट्रियों और मशीनों के स्वामित्व धन के नए स्रोतों का उद्गम हुआ और लोगों के इन नए समूहों के पूंजीवादी के रूप में जाना गया, जो पूंजीवादी के रूप में जाने गए उस समय। उन्होंने अधिक आय वाले क्षेत्रों में आवश्यकता वाले क्षेत्रों में पूंजी के वितरण हेतु जो है बैंकिंग प्रणाली आरंभ भी कर दी। और कहते हैं एक हज़ार सात सौ के आरंभ में सुनार व्यापारी और विनिर्माताओं द्वारा पहली निजी बैंक भी खोला गया। तो देखा जाए सतारह सौ शताब्दी में जो है सुनार व्यापारी और विनिर्माता के द्वारा पहली निजी बैंक की स्थापना की गई, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। शीघ्र ही औद्योगिक क्रांति अन्य देशों में भी फैल गई, क्योंकि ये जो औद्योगिक क्रांति थी धीरे धीरे सभी देशों में ये फैल गई। व्यापार मार्ग की खोज ने कच्चे माल, नए बाजार और सस्ते कारीगर की जो आवश्यकता को पूरा करने के लिए अपने साम्राज्यों का विस्तार करने हेतु निवेश और साम्राज्यवादी ताकतों के जो है प्रतिस्पर्धा को काफ़ी बढ़ावा दिया, क्योंकि सबको जो है सस्ते कारीगर चाहिए थे और वो दूसरे देशों में गुलाम, गुलामी बना के ही किया जा सकता था। इससे यूरोपियों के देशों में प्रतिद्वंद्विता विशेष रूप से इंग्लैंड और फ्रांस के बीच जो है उपनिवेशों के दौर आरंभ कर दी, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। बाद में इस दौर में इटली, जर्मनी और अन्य देशों, देश भी शामिल हो गए, क्योंकि जो है औद्योगिक क्रांति हुई सिर्फ इंग्लैंड में नहीं हुई, उसके बाद इटली भी इसमें जो है सम्मिलित हो गई, जर्मनी भी और अन्य देश भी शामिल हो गई। और इन साम्राज्यवादी विस्तारों से जो है स्वच्छता के लिए संघर्ष और दो विश्व युद्ध हुए, जिनके बारे में आप इस पाठ में आगे पढ़ेंगे। जो विश्व युद्ध के बारे में हम जानेंगे इसी पाठ में होगा, जो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा।
उन्होंने उपनिवेश का शोषण भी किया और इनकी परंपरागत जो है सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक प्रणाली समाप्त भी कर दी। और इन उपनिवेशों ने विदेशी शासनों का विरोध भी किया और अपने स्वतंत्रता हेतु लड़ाई आरंभ भी की, जिसे हम क्रांति के नाम से जानते हैं। कहते हैं साम्राज्यवाद और उपनिवेश का उत्थान ये कई मायने में महत्वपूर्ण थी उन देशों के लिए जो उस समय औद्योगिक क्रांति से गुजर रहे थे, लेकिन वो देश जो कॉलोनिज्म बन गए उनके लिए ये सही नहीं था। कहते हैं साम्राज्यवाद उपनिवेश का उत्थान किस प्रकार हुआ, तो ये हम पूरे चर्चा यहाँ करने वाले हैं और आपको इसके लिए Tripan centre में बने रहना पड़ेगा। देखिए, आपने पिछले भाग में औद्योगिक क्रांति के बारे में बखूबी पढ़ा है और हर कुछ जो है जाना भी है। कैसे पश्चिमी देशों में फैली ये जो है हरित औद्योगिक क्रांति, वो काफ़ी महत्वपूर्ण थी। देखा जाए तो उन्नीसवीं सदी की समाप्ति तक अधिकांश देशों में, यूरोपीय देशों में औद्योगिक क्रांति हो गई थी। यानी उन्नीसवीं सदी की समाप्ति तक अधिकांश देशों में, यूरोपीय देशों में जो है क्रांति हो गई थी, जो काफ़ी महत्वपूर्ण था। इन देशों में कच्चे माल और तैयार माल को बेचने के लिए एक बाजार की निरंतर आपूर्ति की जरूरत थी, इसलिए उन्होंने उन देशों पर अपने नियंत्रण का विस्तार करना शुरू कर दिया जहां अभी औद्योगिक क्रांति नहीं शुरू हुआ था। यानी औद्योगिकरण जो है उस देशों में अभी शुरू नहीं हुआ था, उनको जो है अपने अधीन लेना शुरू कर दिया। पूंजीपतियों को अब जो है अपनी अधिशेष पूंजी निवेश के लिए नए स्थानों और नए उद्योगों की आवश्यकता थी, क्योंकि उनके अपने देश व उनके पड़ोसी इलाकों से उनकी जरूरत पूरी नहीं हो सकती थी। या किसी दूसरे देशों के राजनीतिक और आर्थिक जीवन पर नियंत्रण और शासन के विस्तार देने की इस प्रक्रिया को साम्रा साम्राज्यवाद के रूप में माना जाता है। तो आप समझ सकते हो कि साम्राज्यवाद क्या होता है। किसी देश पे जो है, देखिए इंग्लैंड जो है उनके पास, ब्रिटिश के पास सारे मशीन थे, लेकिन रॉ मटेरियल नहीं था और रॉ मटेरियल उनको सस्ते में चाहिए था और सस्ते में चाहिए था तो वो क्या किए, सभी देशों को जो है अपना गुलाम बनाए और गुलाम बना के वो चीज़ों को उन्होंने पैदावार वहाँ करवाया जो उनके जो है औद्योगिक क्रांति के लिए महत्वपूर्ण थी। तो इसी को ही जो है साम्राज्यवाद के रूप में हम जानते हैं कि अपनी आर्थिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए वो दूसरे के जीवन पर जो है नियंत्रण करके अपने जो प्रक्रिया शुरू करते हैं उसी को ही साम्राज्यवाद कहते हैं। यह सैन्य या अन्य संसाधनों के माध्यम से भी किया जा सकता है, यानी सैन्य या अन्य संसाधनों के माध्यम से भी ये कार्य किया जा सकता है। उपनिवेशवाद का अर्थ है कॉलोनियों पर कब्जा और उन्हें अपने विजय अधीन करना, चाहे युद्ध द्वारा या अन्य किसी साधन से। तो उपनिवेश का मतलब आप समझ गए होंगे कि दूसरे देश पर जो है अपना अधिकार करना या, या किसी कॉलोनी पे अपना जो है दबदबा स्थापित करना, चाहे उसके लिए वो युद्ध करे, चाहे वो चापलूसी का उपयोग करे, कुछ भी करके जो है उन पे अधिकार करने के ही उपनिवेशवाद कहते हैं। कच्चे माल बाजार और पूंजी के निवेश के लिए साम्राज्यवादी देशों को अपने देश से बाहर भूमि को जीत के लिए प्रेरित करने के लिए नए स्थानों की जरूरत थी।
कहते हैं साम्राज्यवाद की मुख्य विशेषता सैन्य विजय और राजनीतिक शासन के माध्यम से एक समाजवादी राष्ट्र द्वारा किसी अन्य विधि द्वारा कॉलोनियों की आर्थिक प्रभुता पर अधिकार कर लेना। तो ये भी बात आप समझ में आ गए होगा कि जो कॉलोनी पे होता है, कोई दूसरे राज्य राजनीतिक शासन अपना साम्राज्यवादी का इफेक्ट डाल के उनके कॉलोनी पर आर्थिक प्रभुता पर जो है अधिकार कर ले, यानी वो सारे के सारे उनसे कर्ज लेने के लिए विवश हो जाए। आज यही कार्य अमेरिका कर रहा है, सभी देशों को जो है आर्थिक मदद देता है, पैसे देता है, और बाद में देखना जब समय वो आएगा जब वो सारे से पैसे मांगेगा और फिर उसकी हालत दयनीय हो जाएगा। जैसे कुछ दिन पहले आपने श्रीलंका का हाल देखा था, इन्होंने चाइना से जितना कर्जा लिया था और एकाएक जो है श्रीलंका से जो है सारे पैसे मांग कर लिया चाइना ने। तो आपने देखा ही होगा कि इकोनॉमिकल क्राइसिस किस प्रकार की वहाँ थी और कैसी दशा हो गई थी। तो यही बात अभी सभी देश जो है इसी मकसद से आगे बढ़ रहे हैं। उपनिवेश के धन और संसाधन का साम्राज्यवादी देशों के लिए निष्कर्षण हुआ है। कॉलोनियों के हित साम्राज्यवादी देशों के हितों के अधीन थे, यानी कॉलोनियों के हित जो थे साम्राज्यवाद देश के हितों के अधीन थे। और वह देश जो दूसरे दूसरी भूमि के लिए जो है युद्ध लड़ता एवं देश साम्राज्यवाद देश कहलाता है, यानी वह देश जो दूसरी भूमि के लिए युद्ध लड़ता है, यानी दूसरी भूमि के लिए युद्ध लड़ता है, वह देश साम्राज्यवाद देश कहलाता है। यानी दूसरे भूमि को अपने अधिकार में करने के लिए जो लड़ाई लड़ी जाती है उसी को ही साम्राज्यवाद कहते हैं। जिस देश के लिए संघर्ष होता है वह उपनिवेश कहलाता है। देखिए ये बात इंपॉर्टेंट है, इसको हम साधारण शब्दों में जानने की कोशिश करें। देखिए साम्राज्यवाद यानी इंग्लैंड यानी ब्रिटिश के कह सकते हो, जिसने किसको उपनिवेश बनाया? भारत को। यानी ब्रिटिश ने भारत को उपनिवेश बनाया, तो साम्राज्यवादी विचारधारा किसकी थी? ब्रिटिश की। और हम जो थे भारत वाले, वो उनके लिए उपनिवेश बना दिए, हमारा देश उपनिवेश बन गया। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे साम्राज्यवादी देश कहलाता किसको है? जो दूसरे भूमि को अपने अधीन करना चाहते हैं उसके हम साम्राज्यवादी कहते हैं। और जो देश इस संघर्ष युद्ध के कारण हार जाते हैं और वो अपना दासता स्वीकार कर लेते हैं, उसे उपनिवेश कहलाता है। जैसे भारत को भी ब्रिटेन ने जो है उपनिवेश बनाया था। और देखा जाए तो 19वीं सदी के अंत तक एशिया और अफ्रीका के लगभग सभी देशों को एक नए नए यूरोपीय देशों को नियंत्रण में थी। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। उस समय एक लहर सी उठी हुई थी, 19वीं शताब्दी में एक लहर उठी हुई थी कि हर देश जो है दूसरे देशों पर कब्जा करने के फिराक में था। और इवन ये आज भी देखने को मिल रहा है। आप यूक्रेन के युद्ध तो आप जानते ही होंगे इस युद्ध का कोई भी वास्तविक अर्थ नहीं है। सिर्फ एक ज़मीन के टुकड़े के लिए जो है ये लोग लड़ रहे हैं और अपना जो है वर्चस्व स्थापित करने के होड़ में लगे हुए हैं। इवन कि अमेरिका ने अपने आप को अलग थलग रखा था, लेकिन अमेरिका को पता है कि उनको तो कुछ जगह चाहिए, कुछ एरिया चाहिए, इसलिए अमेरिका भी इसमें कूद गया। और देखिए ये युद्ध कितने सालों तक चलेगा, इसका कोई भी यहाँ पर अंदाज़ा लगाना संभव नहीं है। और कितने जान मान की हानि होगी, इसका तो आप कल्पना भी नहीं कर सकते हो। आप क्यों सोचते हैं कि औद्योगिक देशों ने एशिया और अफ्रीका को अपने प्रभुता का विस्तार करने के लिए चुना था? आखिर औद्योगिक देश ने एशिया और अफ्रीका को ही अपना प्रभुता का विस्तार करने के लिए क्यों चुना? ये बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह यहाँ उठ रहा है। इसका यह था क्योंकि ये देश संसाधनों से समृद्ध थे। देखिए, किसी भी देश में अगर संसाधन है तो लोग उस देश को काफ़ी महत्वपूर्ण मानते हैं। इवन कि अगर आप देखिएगा तो इंडिया में संसाधनों की भरमार है, जिसको हमें अभी आज तक नॉलेज नहीं है। इसलिए हर कोई देश जो है भारत को उपनिवेश बनाना चाहता है, चाहे वो किसी भी रूप में हो सकता है। अभी आपने देखा ही होगा कि आजकल हर मंत्री लोग यही कहते हैं कि भारत में विदेशी कंपनी आनी चाहिए, विदेशी कंपनी आनी चाहिए। इवन कि उन्होंने कंपनी बुलाए भी गए हैं और कहते हैं भारत में आप इन्वेस्ट कीजिए जितना करना है। यही बात राजा भी किया करते थे। वो इसी लालच में थे कि वो यहाँ पर आएँगे और इनका डॉलर में जो है पैसे जो है डॉलर में बदलेंगे। और बाद में क्या हुआ इसका तो आपने देखा ही हुआ है कि ढाई सौ साल के जो है, ढाई सौ सौ साल के जो है गुलामी हमें मिल गई। कहीं इसी राह पे तो आज के लोग नहीं चल रहे हैं। कहते हैं हमें खुद में सक्षम बनना चाहिए। अगर हम किसी दूसरे चीज़ों पे आश्रित होते हैं तो इसका मतलब हम गुलाम बन रहे हैं। जब हमारे पास क्षमता नहीं है उन चीज़ों को उत्पादन करने की, तो हम दूसरे से क्यों उत्पादन करवाएँ? कहते हैं अगर मान लीजिए कोई फैक्ट्री भारत में आती है, भारत में वो लोग आते हैं और यहाँ फैक्ट्री बनाते हैं, तो जनरली सी बात आपको भी बात समझ है कि सारे जो उच्च पद पे होंगे वो वही लोग होंगे, उसी देश के लोग होंगे, और भारत को सिर्फ होंगे क्या, मजदूर कर्मचारी होंगे। तो वो जैसा चाहेंगे वैसा स्टार्ट कर देंगे। ऐसा ही कहते हैं राजाओं के समय हुआ था कि उन्होंने पहले व्यापार करने की मांगी तो उनको उन्होंने लालच देने लगे, पैसे देने लग गए। फिर उन्होंने कहा भाई अपनी यहाँ पर फैक्ट्री आप लगा लो, तो उन्होंने फैक्ट्री लगा ली। फिर उन्होंने धीरे धीरे राजनीतिक में भी अपना जो है दबदबा बनाने लगे। और जब उन्होंने ये बात देखा कि भारत में हर कोई जो है राज्य के लिए ललायित है, तो उन्होंने इसका बखूबी प्रयोग किया और अंत में आपको पता ही है कि गुलामी के जंजीर में हमें जकड़ लिया। और वही सिस्टम आज हो रहा है। आज हमारे देश के नौजवानों को प्रोत्साहित नहीं किया जा रहा है कि आप अच्छे काम खोलो, अच्छे लगाओ, फैक्ट्री लगाओ, इससे आगे बढ़ाओ। ये कार्य नहीं हो रहा है। हमारे भारत के जितने नौजवान हैं उनके टैलेंट को नकारा जा रहा है और विदेशी कंपनी को भारत लाया जा रहा है। तो इसमें गवर्नमेंट को सोचने की आवश्यकता है। कहते हैं गवर्नमेंट तो बदलती रहेगी, हम आम नागरिक थोड़ी बदलते रहेंगे, हम तो वो के वही रहेंगे।
इसलिए कभी भी जो फैसला लेना चाहिए, जनहित में रख के लेना चाहिए और इतिहास को साक्षी बना के करना चाहिए। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। अगर ये बात पे अभी भी लोग नहीं समझे तो हम फिर से जो है गुलामों के जंजीरों में फंस जाएँगे। गुलामी कई प्रकार की होती है। कहते हैं कि ज़रूरी नहीं कि आपको एक बंद कर दिया जाए तो आप गुलाम हो, आप मानसिक तौर पे भी गुलाम हो सकते हो। मान लीजिए अगर हम विदेशी चीज़ों पे आश्रित हो जाते हैं बिल्कुल ही, आप आपने देखा ही होगा आज भारत के मसाले लोग इतना यूज़ नहीं कर रहे हैं घरों में। भारत में मसालों के, भारतीय मसालों का यूज़ नहीं हो रहा है। आज तो आपको चाउमीन, फ्राइज और विदेशी चीज़ें चाहिए, मैकडोनल्ड, ये सब चीज़ें चाहिए। आज अपने देश से कहाँ कीमत में आप लोगों लगा रहे हो? आप लोगों को भी तो चाहिए विदेशी। आपने देखा होगा कि सॉस भी जो होते हैं इतने केमिकल भरे पड़े होते हैं और कितने चाव से आप लोग खा रहे होते हो। तो आपको क्या लगता है वो केमिकल आपको बचा देगा? तो आप लोग भी तो आदी होते जा रहे हो ब्रिटिश चीज़ों के, विदेशी चीज़ों की। आपको इंडिया के सामान पसंद नहीं आता है, ब्रिटिश के सामान आपको बहुत अच्छा लगता है, अमेरिका के सामान बहुत अच्छा लगता है। अब भारत जी को नकार रहे हो। सरकार ने भी अच्छा नीति अपनाई है, सब पे आप मेड इन इंडिया लगा दिया, लेकिन सारे सामान जो है विदेशी क्यों ना हो, इंडिया में मैन्युफैक्चर, इंडिया में असेंबल हो रहा है तो मेड इन इंडिया कर रहे हैं। ये नहीं कि हम खुद ही उन चीज़ों का उत्पादन करें, तब भारत सक्षम हो सकता है अपने इकोनॉमिकल वेल्थ में। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आया है। कहते हैं यह क्योंकि ये देश संसाधनों से समृद्ध थे, भारत भी समृद्ध है, लेकिन राजनीतिक और सैन्य रूप से कमजोर और जो है औद्योगिक दृष्टि से पिछड़े थे। अब देखिए भारत भी औद्योगिक दृष्टि से देखा जाए तो काफ़ी पीछे है और देखा जाए तो राजनीतिक और सैन्य रूप में बहुत काफ़ी कमज़ोर भी है। अब कहिएगा राजनीतिक रूप में कमज़ोर क्यों है? क्योंकि यहाँ बहुदलीय है और यहाँ पर आपको पता है एक काम दूसरे कर रहा होता है बंदा तो दूसरे जो है उस पर टांग अड़ा रहा होता है। कोई अच्छा काम कर रहा है तो उसको बुरा में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये तो हुआ ना, राजनीतिक जो है कमज़ोर है, कोई देश के लिए नहीं सोच रहा है, सिर्फ अपना कुर्सी जमाने के लिए सोच रहा है, कैसे मेरी जीत हो जाए। यही राजनीतिक नेताओं का वर्चस्व होता है। ये नहीं कि भारत कैसे तरक्की करेगा, इस बात पे कोई राजनीतिक नेता ने कभी नहीं सोचा है, सिर्फ दिखावा करते हैं। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए यही बात यहाँ भी दर्शाया गया है कि संसाधन जिस देश में होता है वहाँ राजनीतिक और सैन्य रूप से वो राज्य कमज़ोर रहते हैं और औद्योगिक दृष्टि से वो पिछड़े हुए रहते हैं। दुर्भाग्य से बहुत दूर और दूरी पर थे। बिना अच्छे संचार साधन के कोई भी देश उनसे लाभ लेने में असक्षम होगा। साम्राज्यवाद का विकास परिवहन और संचार के विकास के साथ संभव था। अच्छे सड़कें, जहाजरानी, रेलवे और नहरें अपने देशों में जो है उपनिवेश में औद्योगिक देश द्वारा भी बनाया गया।
उपनिवेशों से वस्तुओं के लाने ले जाने इन देशों के लिए आसान बना दिया था और सैनिक को भी आसानी से उपनिवेशों के लिए भेजा जा सकता था। कहते हैं टेलीग्राफ और टेलीफोन के विकास के साथ संदेश आसानी से भेजे जा सकते थे। अब लगभग हर देश जो है साम्राज्यवादी देशों की पहुँच से भीतर आ गए थे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ थी। उसके पश्चात था चरम राष्ट्रवाद या साम्राज्यवाद के विस्तार में एक प्रमुख शक्ति बन गया था, यानी राष्ट्रवाद साम्राज्यवाद के विस्तार में, राष्ट्रवाद साम्राज्यवाद के विकास में प्रमुख शक्ति होती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। कहते प्रतिष्ठा, गौरव और महिमा के लिए इटली और जर्मनी जैसे कुछ देशों ने दूसरे को भी भूमि पर विजय प्राप्त की। आज हर देश जो है अपने आप को प्रतिष्ठा, गौरव और महिमा के लिए जो है दूसरे देशों को जो है अपना गुलाम बना रहा है कि हम बहुत काफ़ी सक्षम हैं। और इस समय तो यूरोप में नस्लीय श्रेष्ठता की भावना विकसित की थी। एशिया और अफ्रीका के लोगों के बिछड़े के रूप में माना जाता था, क्योंकि अफ्रीका आपको पता है बहुत ही गरीब देश है और बिछड़ी हुई है काफ़ी। उनके मुताबिक सफ़ेद आदमी पर है कि वह पिछड़े लोगों के सभ्य बनाए और इन देशों के जीत जीत इनमें ईसाई धर्म फैलाना और इनमें जो है आत्मज्ञान लाना अपना कर्तव्य समझते थे। और इस भावना ने इस भूमि की विजय के लिए एक सैनिक स्वच्छता और प्रदान किया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। यह मुश्किल नहीं था कि साहसी और खोजकर्ता के रूप में विजय भूमि के लिए गोरों के बीच एक अच्छा जो इच्छा को उकसाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। कहते हैं दूर दराज क्षेत्रों में खोजी भूमि के धन और संसाधनों का जो है विषय में मूल्यवान जानकारी का वे वापस आकार वर्णन करते थे, यानी वो वापस आकर उसके बारे में वर्णन करते थे जो उन्हें पहले भूमि मिलती थी और उनके संसाधन के बारे में भी वहाँ के लोगों को परिचित करवाते थे। क्या आप Christopher Columbus, Vasco da Gama, Ferdinand Magellan जैसे कई खोजकर्ताओं को पढ़े भी या नाम भी याद है? तो आपको पता है ना, ये लोग दूसरे देशों में गए, वहाँ के भूमियों को खोजे, वहाँ संसाधनों के बारे में जाने और अपने देश में बता के उनको जो है वहाँ से व्यापार किए। तो ये जर्नली बात थी। वास्को डी गामा भी भारत जब आया था तो उसने भी बहुत मुनाफा कमाया था, इसमें कोई दो राय नहीं है। उसके पश्चात था अफ्रीका में साम्राज्यवाद। क्या आप जानते हैं कि एक समय था जब अफ्रीका को एक अंधकार महाद्वीप के रूप में जाना जाता था? ये बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी। बहुत कम जानकारी इस महाद्वीप के बारे में किसी को उपलब्ध थी। और कहते हैं मशनरियों और खोजकर्ता जो है अंदरूनी भाग में जाने वाले पहले व्यक्ति थे। मिशनरियों और खोजकर्ता अंदरूनी अंदरूनी भागों में जाने वाले पहले व्यक्ति थे। और यहाँ उन्होंने हाथी दांत, सोना, हीरा, लकड़ी और उन लोगों की जिन्हें गुलाम बनाया जा सकता था उनको उन्होंने टारगेट बनाया।
अफ्रीका की भी कमज़ोर राजनीतिक प्रणाली और एक पिछड़ी अर्थव्यवस्था और समाज के साथ साथ कमज़ोर सेनाएँ भी थी। देखिए, कोई भी देश को गुलाम बनने और कोई भी देश को बर्बाद होने के लिए कमज़ोर राजनीतिक प्रणाली होती है और पिछड़ी अर्थव्यवस्था होती है। कोई भी देश इन्हीं कारणों से जो है दूसरे देशों को गुलाम बनते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और दूसरी बात है, अपने लोगों की ताकत न पहचानना, ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होती है किसी भी राष्ट्र के लिए। यूरोपीय देशों के बीच एक प्रतियोगिता शुरू हो गई, शक्ति और प्रतिष्ठा बढ़ाने के साथ ही कच्चे माल उनके विनिमय वस्तु के लिए बाजार प्राप्त करने की। अब देखिए, हर देश का एक ही बात थी कि वह अपनी शक्ति और प्रतिष्ठा कैसे बढ़ाए, और शक्ति प्रतिष्ठा तब बढ़ सकती थी जब उनके पास कच्चे माल हो सकते होते, फिर कच्चे माल से जो है वो वस्तु विनिमय कर सकते थे। और दूसरी ओर यूरोप के पास तकनीकी रूप से उन्नत हथियार थे, जिसे उन्होंने अपने विजय अभियान में मदद मिली। यानी यूरोपों के पास काफ़ी तक जो है उन्नत हथियार थे, जिसमें वजह से वो सभी देशों पर जो है अपना कब्जा जमाने में सफल हो गए। 1875 तक अफ्रीका में यूरोपीय अधिपत्य तटों के पास व्यापारी और वाणिज्यिक केंद्र को कुछ छोटी बस्तियों तक सीमित था। यानी 1875 तक छोटी छोटी जो है बस्तियाँ बनाई गई थी। लेकिन देखा जाए 1880 से लेकर 1910 के बीच पूरे अफ्रीका जो है गोरे के बीच में विभाजित हो गया। यानी वहाँ पर बहुत से जो है इंग्लैंड के लोग चले गए। अफ्रीका और उसके लोगों से संबंधित सभी महत्वपूर्ण निर्णय लंदन, पेरिस, ओस्लो और अन्य यूरोपीय राजधानियों के सम्मेलन की मेज पर अगले 50 वर्ष तक लिया जाता था। अब देखिए, ये भी बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि देश अफ्रीका है और इसका निर्णय जो है लंदन, पेरिस और लिमियंस ले रहा है। तो जनरल सी बात है कि गुलाम देश है, उनके देश में राजनीतिक क्षमता अच्छी नहीं है, जिसकी वजह से जो है दूसरे देश उनके लिए फैसला लिया जा रहा है। और ये 50 वर्षों तक ऐसा ही चला। फ्रांस ने उत्तर पश्चिमी अफ्रीका में एक विशाल साम्राज्य का अधिग्रहण किया। यानी फ्रांस ने उत्तर और पश्चिमी अफ्रीका में एक विशाल साम्राज्य का अधिग्रहण कर लिया था। और जो है अल्जीरिया, ट्यूनिशिया, मार्स्को, जो आइवारी कोस्ट एंड जो है डाहोमी, पश्चिमी अफ्रीका में माली और अन्य क्षेत्रों में फ्रांसीसी शासन के अधीन आए। सबके सब जो थे फ्रांसीसी शासन के अधीन हो गए। ब्रिटेन ने जो है गवान लिया, Sierra Leone, Gold and Coast, Nigeria, दक्षिण अफ्रीका, रोडेशिया, युगांडा, केन्या, मिस्र, सूडान और इरिट्रिया और सोमालीलैंड का कुछ हिस्सा और सीरिया पर शासन किया। कहते हैं जर्मनी के दक्षिण पश्चिमी तंजानिया, टोगोलैंड और कैमरून पर शासन भी किया।
जब तक भी जो है विश्व युद्ध में जर्मन न हारा, जो है प्रथम विश्व युद्ध जो है 1914 को शुरू में केवल दो स्वतंत्र देश अफ्रीका और लाइबेरिया और जो है इथोपिया के शेष बचे थे। यानी 1914 में देखा जाए तो प्रथम विश्व युद्ध लड़ा गया था, जिसके विषय में हम आगे पढ़ेंगे और पूरी जानकारी लेंगे। कहते हैं देखा जाए तो दो स्वतंत्र देश उस समय थे, सिर्फ अफ्रीका, लाइबेरिया और इथो इथोपिया ही शेष बच गए थे, बाकी सभी देश जो थे इसमें कूद पड़ा था। इवन कि भारत भी 1914 के युद्ध में सम्मिलित था, लेकिन इथोपिया इटली द्वारा 1935 में लिया गया था। यानी इथोपिया जो है इटली द्वारा 1935 में हथियाया गया था। साम्राज्यवाद के बारे में एक दिलचस्प विशेष अफ्रीका में गुलाम व्यापार भी था। यानी देखा जाए तो अफ्रीका में गुलाम व्यापार होते थे, यानी लोग जो होते थे गुलाम बना के उनको व्यापार किया जाता था। और यूरोपीय लोगों ने अफ्रीका से दास को आयात करके अमेरिका के अपने उपनिवेश में बगानों पर काम भी करवाया। यानी अफ्रीका के जो दास बनाते थे और उनको अमेरिका भेज दिया जाता था बगानों में काम करने के लिए। पुर्तगाली की राजधानी लिस्बन में एक नियमित रूप से गुलाम बाजार था। ये भी बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है कि पुर्तगाल की राजधानी जो है लिस्बन में एक नियमित रूप से गुलाम बाजार था, जिसे गुलामों के लिए ही जाना जाता था। और पंद्रहवीं से लेकर अठारहवीं शताब्दी के बीच लगभग पंद्रह लाख अफ्रीकी कब्जे में लिए गए दास के रूप में बेचे गए। पंद्रह लाख दासों को बेचा गया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। और ये समय काल था पंद्रहवीं शताब्दी से लेकर अठारहवीं शताब्दी तक, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसके पश्चात था एशिया में साम्राज्यवाद का उदय। आखिर एशिया में साम्राज्यवाद का उदय किस प्रकार हुआ? तो कहते हैं अफ्रीका की तरह एशिया में भी यूरोपीय लोगों ने उपनिवेश बनाने शुरू कर दिए। अफ्रीका की तरह एशिया में भी यूरोपीय लोगों ने उपनिवेश बनाने शुरू कर दिए। कहते हैं एक का देखा दूसरा ने किया। ब्रिटिश और फ्रांस जैसे समृद्ध देशों में जो है पुर्तगाल और हालैंड की तरह नहीं व्यापार नहीं किया। देखिए पुर्तगाल और हालैंड की तरह उन्होंने व्यापार नहीं किया, लेकिन फिर भी अफ्रीका की तरह ही एशिया में भी गुलामी बन शुरू हो गया, जिन्हें अंततः भारत से बाहर फेंक दिया गया। जल्द ही अंग्रेज और फ्रेंच कंपनियों ने यहाँ बस्तियाँ बनानी शुरू कर दी और सतारह तिरसठ में ब्रिटिश ने भारत में फ्रेंच प्रभाव कम किया और देखा जाए तो यहाँ अपने नियंत्रण की स्थापना भी किया। अगले पार्ट में हम भारत में ब्रिटिश शासन के बारे में और अधिक से हम जानकारी प्राप्त करेंगे और हर एक विषय पर जानेंगे। कहते हैं जापान और चीन जैसे देशों ने अपने पारंपरिक तरीकों में उनके विश्वास की वजह से पश्चिमी संस्कृति और जीवन के तरीकों को स्वीकार करने से इनकार कर दिया।
यानी देशों ने अपने पारंपरिक तरीकों से उनके विश्वास और वजह को पश्चिमी संस्कृति और जीवन के तरीकों को स्वीकार करने से साफ इनकार कर दिया। और बक्सर विद्रोह और अफीम युद्धों ने जो है औद्योगिक देशों के चीन में शामिल करने शक्ति दे दी। यानी विद्रोह और अफीम युद्ध ने जो है काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान दिया और धीरे धीरे उन्होंने औद्योगिकरण और पश्चिमी प्रभाव को स्वीकार कर लिया। इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे और पूरा जानेंगे। उसके पश्चात है चीन। देखिए, चीन भी उपनिवेश के कारण बना। कहते हैं चीन माल की यूरोपीय देशों में अधिक मांग थी, यानी चीन माल की यूरोपीय देशों में उस समय अधिक मांग थी, लेकिन चीन में यूरोपीय सामान के लिए कोई मांग नहीं थी, यानी चीन में यूरोपीय सामान के लिए मांग नहीं थी। और यह एक तरफा व्यापार यूरोपीय व्यापार के लिए लाभदायक नहीं था। इसलिए उन्होंने चीन को अफीम की तस्करी शुरू कर करके चीनी युवाओं और चीनी माल के विनिमय को नष्ट कर दिया। अब देखिए, ये भी एक षड्यंत्र था कि चीन माल की पूरे यूरोप में आवश्यकता थी, लेकिन यूरोप सामान के कोई भी चीन मांग ही नहीं करता था, क्योंकि उनके पास सब कुछ थी। कहते हैं वस्तु विनिमय तो ये होती है ना कि कुछ सामान आप भेजते हो तो कुछ सामान आप भी लेते हो, लेकिन ऐसा नहीं थी। चीन माल की यूरोपीय देशों में बहुत मांग थी, लेकिन चीन में यूरोपीय मांग की कोई ज़रूरत नहीं थी और ये एक तरफा व्यापार था। अब एक तरफा व्यापार होने के कारण क्या हुआ, यूरोपियों ने क्या किया, जो चीनी लोगों में, युवाओं में अफीम की जो है एक आदत कर दिया और इससे क्या हुआ, पूरा ही सिस्टम बिगड़ गया। इसे चीन और ब्रिटेन के बीच प्रथम अफीम युद्ध में चीन आसानी से हार गया। और देखिए, इसके कारण अब प्रथम अफीम युद्ध भी हुआ और इसे अफीम युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। और ब्रिटिश खुद के लिए कई रियायतें प्राप्त करने में सफल हुआ, क्योंकि जर्नल सी बात है, इसमें चीन आसानी से हार गया, क्योंकि ये हारने के लिए कारण बनाया गया। और ब्रिटेन ने जो है हर चीज़ जो है अपनी मनमर्जी जो है चीन में शुरू कर दी और वह चीन के सभी पांच बंदरगाहों के ब्रिटिश व्यापारियों के लिए खुलवाने में सफल हो गया। जो यहाँ ब्रिटेन चाहता था वो करने में सफल हो गया और चीन जो है करने के लिए मजबूर हो गया, क्योंकि अफीम युद्ध में चीन जो था हार गया। चीनी सरकार विदेशी माल पर किसी भी तरह जो है ट्रैफिक लागू नहीं कर सकती थी, क्योंकि वो हार चुकी थी और वो चीनी अदालतों में ब्रिटिश विषय के खिलाफ किसी भी तरह का परीक्षण नहीं ले सकते थे। हांगकांग का द्वीप ब्रिटेन के सौंप दिया गया, तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी। उसके पश्चात दूसरी अफीम युद्ध के ब्रिटिश ध्वज को अपमान के खिलाफ बदला और एक फ्रांसीसी मिशनरी की हत्या के लिए लड़ा गया। यानी दूसरी अफीम युद्ध भी हुआ और इसका कारण उस समय ये बना कि फ्रांसीसी मिशनरी की हत्या के लिए लड़ा गया। चीन दो यूरोपीय शक्ति से हार गया। चीन जो था दो यूरोपीय शक्ति से हार गया और जो है अंतरिक्ष क्षेत्रीय अधिकार देने के लिए मजबूर भी हो गया। यानी देखा जाए तो चीन का यहाँ पर जो है बहुत ही जो है यूरोपीय देशों ने शोषण किया।
उसके पश्चात बक्सर विद्रोह ईसाई मिशनरी और प्रभाव के क्षेत्रों में चीन के विभाजन के बाद चीन के शोषण के खिलाफ एक जो है संगठित आतंक था। चीनी युवाओं को अपनी मुट्ठी के साथ विदेशी नागरिकों के अत्याचार भी सहन करने पड़ रहे थे। उन्हें शाही अदालत से गुप्त समर्थन भी प्राप्त था। अब देखिए, कहते हैं जैसे भारत में युवाओं को जो है ब्रिटिश की वजह से कष्ट सहने पड़े, चीन भी उससे अछूता नहीं रहा। चीन भी कोई भी नौजवानों का अत्याचार का सामना करना पड़ता था। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी। उसके पश्चात आता है जापान। देखिए, जापान भी जो है दासता की जंजीरों में फंसी। कहते हैं अठारह सौ अड़सठ में शुरू हुए मीजी पुनर्स्थापना यानी प्रबोधन नियम के जापान को एक बंद सामंती समाज से बदलकर पहले औद्योगिक राष्ट्र के जापान के रूप में बदल दिया गया। और उसके खुद के प्राकृतिक संसाधन थोड़े थे। जापान के पास खुद ही प्राकृतिक संसाधन बहुत थोड़े थे, इसलिए उसे दोनों विदेशी बाजार और कच्चे माल के स्रोतों की जरूरत हुआ करती थी। अठारह सौ इकहत्तर में जापानी नेताओं ने एक समूह ने यूरोप और अमेरिका का दौरा किया। यानी अठारह सौ इकहत्तर में जापानी नेता ने के एक समूह और यूरोप के अमेरिका का दौरा किया और जापानी राज्य बनने के बाद उसने औद्योगिकीकरण की नीति को अपनाई। जब जापानी राज्य बन गया तो औद्योगिक जो है करण की नीति को अपनाई गई और अठारह सौ सतहत्तर में जापान में बैंक का भी स्थापित ना किया गया और कई इस्पात और कपड़ा कारखानों की स्थापना भी की गई और शिक्षा को लोकप्रिय किया गया और जापानी छात्रों का अध्ययन करने के लिए पश्चिम में भेजा गया और वर्ष 1905 में देश को समृद्ध और सैन्य मजबूत बनाने के नारे के तहत जापान एक जो अविजय औद्योगिक और सैन्य राष्ट्र के रूप में उभर कर सामने आया। और वो दक्षिण के सखालिन, कोरिया, मंचूरिया, भारत, चीन, म्यांमार, मलयालम, सिंगापुर, इंडोनेशिया और फिलीपींस के जीतने में सफल रहा था। देखिए कितना महत्वपूर्ण यहाँ बात आती है कि जापान जो बिल्कुल ही कमज़ोर था, आज देखिए ये खलीन, कोरिया, मंचूरिया, भारत, चीन, म्यांमार, मलयालम, सिंगापुर, इंडोनेशिया और फिलीपींस को जीतने में सफल रहा। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बातों की तरफ इशारा किया जा रहा है। उसके पश्चात आता है दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशिया में साम्राज्यवाद की स्थापना। देखिए दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशिया में अगर हम बात करें तो यहाँ पर नेपाल, बर्मा, श्रीलंका, मलया, इंडोनेशिया, भारत और चीन, थाईलैंड और भारत और फिलीपींस शामिल है। तो ये दक्षिण और जो है दक्षिण पूर्वी एशिया के अंतर्गत आते हैं। Nepal, Burma, Sri Lanka, Malaya, Indonesia, Bharat और चीन, थाईलैंड और भारत और फिलीपींस ये शामिल है। नए साम्राज्यवाद के उदय से पहले भी इन देशों में से कई पर पहले से ही गोरे का प्रभुत्व रहा। इसमें भारत भी था, जहाँ पर अंग्रेजों का पूरा पूरा प्रभुत्व था।
श्रीलंका पर पुर्तगालियों ने कब्जा कर लिया था, जो डच और ब्रिटिश के द्वारा जो है उत्तर ध्रुव पर था। इंग्लैंड में चाय और रबड़ बागान का जो है परिचय हुआ, जो श्रीलंका में निर्यात के सात बटा आठ रूप में शुरू किया गया, जो काफ़ी महत्वपूर्ण थी उस समय। दक्षिण पूर्वी एशिया के अन्य देशों को भी साम्राज्यवाद का सामना करना पड़ गया और फ्रांसीसी सैनिकों का वियतनाम पर हमले का दावा भी किया गया कि वे भारत चीन के ईसाइयों की रक्षा कर रहे थे। लेकिन धीरे धीरे वियतनाम, लाओस, कम कंबोडिया को है फ्रेंच जो है उपनिवेशिक साम्राज्य के साथ छोड़ दिया गया और ब्रिटिश ने म्यांमार, सिंगापुर, मलयालम राज्यों पर नियंत्रण पाने के लिए उन्हें बंदरगाह से जोड़ दिया गया। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण थी दक्षिण दक्षिण पूर्वी एशिया में साम्राज्यवाद की स्थापना, जिन्होंने कई देशों को जो है गुलामी की जंजीरों में जो है गढ़ दिया। देखिए यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है साम्राज्यवाद के प्रभाव। देखिए साम्राज्यवाद का प्रभाव जो है बहुत ही घातक पड़ा, क्योंकि इसमें बहुत चीज़ों का ऐसा सामने आया जो होना नहीं चाहिए था। तो साम्राज्यवाद के प्रभाव कुछ बुरे पड़े तो कुछ अच्छे भी हुए। देखा जाए साम्राज्यवाद ने एशिया और अफ्रीका के इतिहास में एक एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने एशिया और अफ्रीका के देशों के धन और कच्चा माल व अपने औद्योगिक माल को जो है बिक्री के लिए उनके बाजारों का बहुत फ़ायदा उठाया और इन कॉलोनियों की जो है अर्थव्यवस्था को नष्ट कर दिया। देखा जाए तो इन कॉलोनियों की अर्थव्यवस्था जो है बिल्कुल ही नष्ट हो गया और नस्लीय भेदभाव कि उनकी नीति ने लोगों को अपने स्वयं के रूप में पूरी तरह से उनके आत्मविश्वास, सम्मान को धोखा दिया। कहते हैं आप भारत पर अगले कुछ सबक में इसके बारे में अधिक पढ़ोगे और जानोगे कि भारत की स्थिति कैसी थी, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। उसके पश्चात आता है साम्राज्यवाद का सकारात्मक प्रभाव। देखिए कुछ सकारात्मक प्रभाव भी देखने को मिला। कहते हैं साम्राज्यवादी शासन का उपनिवेश पर कुछ सकारात्मक प्रभाव भी पड़ा, जैसे रेलवे लाइन, नहरों, टेलीग्राफ और टेलीफोन की तरह परिवहन और संचार की शुरुआत भी हुई इस समय में। और इसने राजनीतिक चेतना और राष्ट्र में साम्राज्यवाद की भावना का विकास करने के लिए नेतृत्व भी किया। कहते हैं आधुनिक शिक्षा और विज्ञान को विकसित करने के बाद वो अपनी स्वतंत्रता जो है प्राप्त करने में सफल भी हुए, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। कहते हैं हर देश जो है अपनी स्वतंत्रता प्राप्त करने में जो है काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त किए। बीसवीं सदी में मानव इतिहास में, में किसी अन्य अवधि की तुलना में अधिक वैज्ञानिक खोज और आविष्कार को देखा गया। यानी बीसवीं शताब्दी जो थी वैज्ञानिक खोजों के लिए थी और यहाँ पर भाप चलित जहाज़ों के साथ शुरू हुआ। कहते हैं अंतरिक्ष में मानव यात्रा चाँद पर उतरने और पाठ्यक्रम कंप्यूटर के नेटवर्क के साथ समाप्त हो गया। दुनिया त्वरित संचार और तेजी से परिवहन के साथ सिकुड़ सा गया, यानी पूरा दुनिया जो है छोटा सा बन गया, क्योंकि साइंस ने नए टेक्नोलॉजी को जो है जगह बना दिया।
दुर्भाग्य से पूरी दुनिया को साम्राज्यवादी प्रतिद्वंद्विता और आर्थिक उद्देश्य ने प्रभावित किया और इसने यूरोपीय देशों के बीच तनाव के दो विश्व युद्धों में अमेरिका और जापान को भी काफ़ी उलझा के रखा। यानी दो विश्व युद्धों में अमेरिका और जापान को उलझाया रखा। कहते हैं साम्राज्यवाद उपनिवेशों पर एक विनाशकारी प्रभाव पड़ा और उपनिवेशों को स्वदेशी उद्योग में बर्बाद हो गया। यानी परंपरागत के कारण जो है बिल्कुल ही उपनिवेशवादियों ने बर्बाद करके रख दिया। कहते हैं उपनिवेशों को जो है प्राकृतिक संसाधनों का बेरहमी से जो है शोषण किया गया, जो कि काफ़ी गलत थी। सभी उपनिवेशों के कृषि व्यापार को गंभीर रूप से स्वीकार किया गया, जो भी मन महत्वपूर्ण थी, और चीन का प्रभाव के क्षेत्रों में विभाजित भी किया गया था और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए खोल दिया गया। यानी चीन के प्रभाव को क्षेत्र में विभाजित किया गया और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए इसको खोल दिया गया। उसके पश्चात अफ्रीका, लाइबेरिया और इथोपिया को छोड़कर शेष के पूरी जो है यूरोपीय देशों के बीच विभाजित कर दिया गया। यानी अफ्रीका, साइबेरिया और इथोपिया को छोड़कर सभी शेष पूरे यूरोप को जो है देशों को जो है बीच में विभाजित कर दिया गया। अफ्रीकियों को बड़ी संख्या में दास के रूप में बेचा जा रहा था। ये भी बात काफ़ी इंपॉर्टेंट थी इस समय में। और दक्षिण अफ्रीका में सफ़ेद जो समुदाय ने, ने त्वचा के आधार पर जो है बीमार और श्वेत का जो है इलाज किया और इसे नस्लवादी भेदभाव और रंग भेदभाव कहा जाता था। यानी इस समय देखा जाए तो नस्लवादी भेदभाव भी जन्म ले चुकी थी और रंग भेद भी जन्म ले लिया था। भारत में अंग्रेज व्यापारियों के रूप में आए थे, लेकिन शासक बन बैठे। उन्होंने हमारी समृद्ध अर्थव्यवस्था को नष्ट कर दिया और भारत जो कपड़ा का एक निर्यात था, तैयार कच्चे माल और माल के निर्यात का जो है एक खरीदार बन गया। यानी पहले भारत निर्यात करता था, आज जो है वो जो है खरीदार बन गया। और इसके अलावा भारी कराधान ने जो है जनता की गरीबी का नेतृत्व किया। तो कहते हैं काफ़ी बुरा स्थिति हो गई थी हर एक देश की इस समय। कहते हैं एक ऐसा वॉर था जो पूरे दुनिया को जो हिला के रख दिया और मानव कभी सोच भी नहीं सकता कि ऐसी वॉर जीवन में कभी देखना पड़े। कहते हैं इसमें जनजीवन को जितना नुकसान हुआ, उससे भी अधिक क्षति जो हुई पर पर्यावरण को हुआ। और इस युद्ध ने एक बात तो बता दिया कि युद्ध कभी भी सही नहीं होता है आम जीवन के लिए। और कहते हैं ये युद्ध इतनी विनाश किया जिसकी जो है कल्पना भी करना संभव नहीं था। दोस्तों, हम यह बात जो कर रहे हैं आज प्रथम विश्व युद्ध की। कहते हैं प्रथम विश्व युद्ध वो ऐसा युद्ध था जो जान माल के साथ जो है हमें पर्यावरण को भी बहुत नुकसान पहुंचाया और इंसानों ने इसे सबक नहीं लिया। इंसानों ने कहते हैं जब कुछ गलतियां होती है तो इंसानों को उससे सीख मिलती है।
और इंसान की बात तो छोड़िए, इंसान तो इसमें कहीं भी हस्तक्षेप नहीं रहता है। मेन रहते हैं बड़े बड़े लीडर सब। और लीडरों को ये बात समझ कभी नहीं आई है कि कभी भी युद्ध जो होता है उनके समाज के लिए, उनके प्रजा के लिए और उनके देश के लिए कभी हितकर नहीं होता है। और युद्ध सदैव ही विनाश का कारण बनता है। और ये सारी बातें प्रथम विश्व युद्ध में देखने को हमें मिला। और प्रथम विश्व युद्ध इतनी भयंकर थी, कहते हैं कोई भी विशेषज्ञ इस बात पे कल्पना नहीं कर सकते कि ये युद्ध कभी दोबारा कभी हो। लेकिन फिर भी जो 20 साल के बाद दोबारा युद्ध दोहराया गया और सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई, और वही गलती आधुनिक युग में भी किया जा रहा है, इक्कीसवीं शताब्दी में भी वही गलती अब दोहराया जा रहा है जो यूक्रेन के साथ युद्ध यहाँ पर छेड़ा गया है। और कहते हैं कई साल हो गए हैं युद्ध चलते हुए, लेकिन अभी तक कोई विराम का कोई चिन्ह भी नज़र नहीं आया। तो इन्हीं सभी बातों पर हम यहाँ प्रकाश डालेंगे और जानने की कोशिश करेंगे हर एक पहलू के जिसमें प्रथम विश्व युद्ध होगा। तो आप बने रहे Tripan study centre के साथ, तभी आपको पूरा समझ में आएगा और हर एक वीडियो जो है देखना आपको चाहिए और आप समझ जाओगे कि world war first second third में क्या-क्या हुआ। तो यहाँ पर मैं थर्ड की बात कर रहा हूँ, तो आने वाला समय में आपको थर्ड का भी वीडियो मिल ही जाएगा, क्योंकि थर्ड, थर्ड वर्ल्ड वार जो हो रहा है अभी प्रेजेंट में ही हो रही है और ये होगा भी। कहते हैं ये तो सिर्फ सुलगाया गया है, एक चिंगारी डाली गई है, अभी तो पूरे आग लगना बाकी है। और यही बात यहाँ पर प्रथम विश्व युद्ध में जो कंडीशन पैदा हुआ वही इक्कीसवीं शताब्दी में भी, यानी आज के समय में भी पैदा हो रहा है। वही सिचुएशन, वही कंडीशन, वही लालसा। तो चलिए अधिक बात ना करके हम देखें प्रथम विश्व युद्ध किन कारणों से शुरू हुआ और इसका परिणाम क्या निकला और इससे दुनिया को क्या मिला। यदि हम बात करें प्रथम विश्व युद्ध की, कहते हैं औद्योगिकरण और उपनिवेशवाद और साम्राज्यवाद, साम्राज्यवाद ने एशिया अफ्रीका में उपनिवेश की उनकी संपत्ति पर यूरोपीय देशों के बीच तीव्र प्रतिद्वंद्विता शुरू कर दी। यानी देखा जाए तो प्रथम विश्व युद्ध के कहीं ना कहीं कारण का जो सूत्रपात हुआ वो औद्योगिकरण के कारण हुआ, उपनिवेशवाद के कारण हुआ और साम्राज्यवाद के कारण हुआ। अब देखिए औद्योगिकरण, औद्योगिकरण का अर्थ होता है जो अपने उत्पादन में अधिक से अधिक वृद्धि करना। यानी उस समय इंग्लैंड जो था, कहते हैं पूरे देश से सभी देशों को जो है उपनिवेश बना के वहाँ से कच्चे पदार्थ हासिल करता था और उससे मैन्युफैक्चर करके जो है उन्हीं देशों में भेज देता था। क्यों भेजता था? क्योंकि उनके पास अधिक टेक्नोलॉजी थी, और टेक्नोलॉजी रहेगी तो आप सोचिएगा, अगर मैंने सामान बना लिया, क्या हम स्वयं तो यूज़ नहीं कर सकते ना? किसी न किसी देश में तो हमें भेजना पड़ेगा और वहाँ से अपने फ़ायदा उठाना पड़ेगा। तो इंग्लैंड ने ही यही बात किया। इंग्लैंड ने साम्राज्यवाद की नीतियों को अपनाया और कई देशों को जो है उपनिवेश उपनिवेश बनाया और अपने औद्योगिकरण के जो समय था उसका सामान जो है पूरे देशों में बेचा। तो आप समझ गए होंगे कि औद्योगिकरण क्या होता है, उपनिवेश क्या होता है। जैसे भारत को भी अंग्रेज़ों ने 250 साल तक जो है उपनि, उपनिवेश बना के रखा। और साम्राज्यवाद का मतलब यही होता है कि अपना साम्राज्य जो है किसी देश में जाके स्थापित करना। और इस समय जो है हर देश इसमें प्रतिद्वंद्विता शुरू हो गई। हर कोई जो है किसी न किसी देश को जो है अपना उपनिवेश बनाना चाहता था और अपना जो है माल खपाना चाहता था। जैसे आज के समय देखिए चाइना जो है सारे अपना माल जितने भी होते हैं वो इंडिया में खपाना चाहता है, ठीक है। इवन कि अमेरिका भी यही करने के फिराक में है, क्योंकि उनको पता है कि उनके पास सारे संसाधन हैं और इंडिया में अभी संसाधन की कमी है। और देखा जाए तो इंडिया वाले भी वही गलती कर रहे हैं जो उस समय अंग्रेज किया करते थे, यानी जो है विदेशों वालों को भारत में आमंत्रित करना। ऐसे ही राजा महाराजाओं ने भी किया। और आपको पता है कि हमारी राजनीति ऐसी है जहाँ पर तू तू मैं मैं हमेशा होती ही रहती है। तो वही बात होगी, घर घर का भेदी लंका ढाए, तो लंका ढह जाएगा ऐसे चक्कर में, क्योंकि हमारे देश में पार्टियों में एकता नहीं रहती है। कोई भी घटना घटती उनमें एकता तो रहती नहीं है, सब अपना उल्लू सीधा करने में लगे रहते हैं। और ऐसा ही हुआ था जब राजा महाराजाओं के टाइम था, वहाँ पर मंत्री जो थे अपने आप को राजा बनाने के फेर में रहते थे और इस वजह से देश से गद्दारी किए और देश जो है ढाई सौ सालों तक जो है गुलामी की जंजीरों में जकड़ गया। और वही कंडीशन आज भी देखने को हमें मिल रहा है, राजनीतिक में दिख रहा है। तो चलिए जो भी है, हमें इस पर अधिक नहीं जानना है। हमें तो ये पता है कि हमारा देश जो है उपनिवेश फिर से बनने में अग्रसर है, क्योंकि विदेशी विदेशी लोग जो है भारत में आमंत्रित हो रहे हैं और यहाँ पर अपना फैक्ट्री लगा रहे हैं। तो जनरल सी बात है, यहाँ के लोग जो है मजदूर बनेंगे और वहाँ के लोग जो है मालिक बनेंगे। तो हो गया वही सिस्टम जो पुराने समय में था। तो यही हर देश की लालसा होती है। भारत ये कभी नहीं किया कि दूसरे देशों में जो है अपना फैक्ट्री लगाए। अगर ऐसा होता तो भारत शायद आज जो है कहाँ तक पहुँच जाता, इसका कल्पना भी नहीं कर सकते। लेकिन भारत तो सिर्फ इस्तेमाल करना जानता है दूसरे देशों के बना हुआ सामान। और भारत में जो है दूसरे देशों का सामान आके भारत में मैन्युफैक्चर हो रहा है तो आज मेड मेड इन इंडिया का नाम दे दिया गया है। कहते हैं जो हमारे देश में क्या टैलेंट नहीं है, क्या हम कोई सामान को बनाने में सक्षम नहीं है?
हमारे देश में टैलेंटों की कमी नहीं है। हमारे देश में ऐसे ऐसे नौजवान हैं जो कि कहते हैं बड़े बड़े देशों को जो है चकमा देने के लिए अग्रसर हैं, लेकिन यहाँ को जो जो नौजवान है उनको मौका नहीं दी जाती है, उनके मौका छीन लिया जाता है और ये सारे नौजवान जो है विदेशों की तरफ रुख कर जाते हैं। कहते हैं जब अपने घर में कोई नहीं पूछेगा तो जनरल सी बात है, दूसरे घर में तो जाना ही पड़ता है। तो यही रूल यहाँ पर भी हुआ। कहते हैं उस समय प्रतिद्वंद्विता इतनी बढ़ गई कि यह प्रतियोगिता उन्नीसवीं सदी के अंत तक और अधिक तीव्र हो गई। यानी जो प्रतियोगिता थी उपनिवेश बनाने की, कहते हैं उन्नीसवीं सदी के अंत तक और अधिक तीव्र होती चली गई। और जब उपनिवेश एशिया और अफ्रीका में न उपलब्ध थे तो कहते हैं समझौता और आपसी अविश्वास और दुश्मनी के कारण संभव नहीं था। और 1914 में यूरोप में जल्द ही पूरी दुनिया से घिरा एक युद्ध हुआ। यानी कहते हैं कि 1914 में यूरोप में जल्द ही पूरी दुनिया से घिरा एक युद्ध हुआ, जिसमें दुनिया के सभी प्रमुख देश और उनके उपनिवेश को शामिल किया गया। इवन कि भारत भी प्रथम विश्व युद्ध में सम्मिलित हुआ था, लेकिन उस समय भारत उपनिवेश था। और इस युद्ध की वजह से नुकसान के इतिहास में कोई मिसाल नहीं थी। यानी इतना नुकसान हुआ जिसका इतिहास में कहीं भी कोई जिक्र नहीं थी। और इतिहास में पहली बार के लिए जो है धृत राज्यों के सभी संसाधन जुटाए गए थे और इसमें उनकी सेना, नौसेना, वायुसेना शामिल किया गया था। नागरिक आबादी को धनाधुर बमबारी की वजह से ज़बरदस्त संख्या में दुर्घटना का सामना करना पड़ा। कहते हैं इस युद्ध में जो सबसे अधिक नुकसान होता है तो वो होता है आम नागरिकों की, जो निर्दोष होते हैं, जिनका कहीं भी कोई हाथ नहीं होता, वो लोग मारे जाते हैं। युद्ध तो हमेशा दो विचारों का होता है। युद्ध जो हमेशा होता है दो विचारों का होता है, इसमें नागरिकों का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। मान लीजिए कोई मंत्री दूसरे देश में गया है, वहाँ पर उसका थोड़ा सा कुछ भी इंसल्ट भी ना हो, लेकिन वो बना देगा कि मेरा इंसल्ट हुआ है, हम तो उसे युद्ध लड़ेंगे ही लड़ेंगे। अब इतने ही चक्कर में पूरे देश को बर्बाद कर देना, ये कहाँ तक समझदारी है। और आज प्रेजेंट टाइम में ऐसा हो रहा है। यूक्रेन जो युद्ध लड़ी जा रही है यूक्रेन के साथ, सिर्फ कहते हैं कुछ गलत जमीनों के लिए लड़ी जा रही है, जिसको समझौता करके भी टाला जा सकता है, लेकिन समझौता के जगह पर वो हम में, हम की भावना में वो लोग लड़ रहे हैं। और इसमें देखा जाए तो यूक्रेन की जितनी भी जनजीवन थी वो तहस नहस हो गई है। तो कहते हैं पुराने दो दो युद्ध इतने विश्व युद्ध हुए, उससे हमने कोई भी सबक नहीं सीखा। और इतिहास में जो नुकसान हुआ प्रथम विश्व युद्ध में, उसी गणना करना शायद संभव नहीं है। कहते हैं अगर देखा जाए यह युद्ध पहली बार, यह युद्ध जो है पहली बार के एक बहुत बड़े भाग पर फैल गया था और इस विश्व युद्ध की दुनिया के इतिहास में एक मोड़ के रूप में जाना जाता है। और यह अचानक घटी घटना नहीं थी, बल्कि सेना के विकास और 1914 से पहले से चल रहे विस्तार की चरम सीमा थी। कहते हैं कोई युद्ध जो होती है सडनली नहीं होती है, इसका सूत्रपात कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में पहले ही हो जाती है। और इस ऐसा ही हुआ। 1914 में जो प्रथम विश्व युद्ध लड़ी गई, उसका विस्तार पहले ही हो चुका था। पहले ही देशों ने आपसे समझौते करने लग गए थे और ये युद्ध को जो है अनिवार्य बना दिया था, क्योंकि उस समय हर देश को जो है उपनिवेश चाहिए था और उपनिवेश के होड़ में ये युद्ध जो है करवाया गया। और वो तो कहते हैं छोटे मोटे इंसिडेंट तत्काल कारण बनी, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण थी। प्रथम विश्व युद्ध के कारण, देखिए यहाँ पर जो है प्रथम विश्व युद्ध के क्या कारण थे। कहते हैं इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी और दूसरी की तरह विभिन्न देशों के बीच प्रतिद्वंद्विता साम्राज्यवादी युद्ध का एक प्रमुख कारण था। मैंने पहले ही बताया कि साम्राज्यवादी युद्ध का प्रमुख कारण था कि हर देश जो है अपने आप को साम्राज्य स्थापित करना चाहता था, दूसरे देशों में अपना उपनिवेश चलाना चाहता था। इससे पहले युद्ध टल गया क्योंकि अधिक उपनिवेशों के अधिग्रहण की संभावना अभी भी वहाँ थी, इसलिए पहले युद्ध टाली जा रही थी। लेकिन जब स्थिति बदल गई तो अधिकांश एशिया और अफ्रीका का पहले से ही विभाजित किया जा चुका था, यानी पहले ही इस युद्ध का जो है सूत्रपात कर चुका था और एशिया और अफ्रीका को पहले ही विभाजित किया जा चुका था और आगे विस्तार की संभावनाएँ वहाँ नहीं थी। कहते हैं जब विस्तार की संभावना नहीं होती है तो जनरल सी बात है हम दूसरे जगह को छीनने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए कोई व्यापारी है, कहीं वो व्यापार करता है, वहाँ पर दूसरा व्यापारी अगर आ जाता है वही सामान बेचता है, तो जनरल सी बात है उसमें युद्ध होगा ही होगा। और यही हुआ, जो सामान इंग्लैंड पूरी दुनिया को दे रहा था अब फ्रांस, जर्मनी सब देने लग गए, तो इससे जो है इंग्लैंड की अर्थव्यवस्था बिल्कुल कमजोर हो गई, तो युद्ध का कारण बन गई। जब केवल साम्राज्यवादी देशों के उपनिवेश पर कब्जा करना ही संभव था तो उपनिवेश से इस बंटवारे से युद्ध की संभव बनाया। और उन्नीसवीं सदी के आखिरी तिमाही में कहते जर, जर्मनी ने जबरदस्त आर्थिक औद्योगिक प्रगति कर ली, क्योंकि उसने इंग्लैंड को पीछे छोड़ दिया और जर्मनी ने अधिक प्रगति कर ली और इंग्लैंड और फ्रांस के औद्योगिक उत्पादन ने काफ़ी जो है छोड़ दिया, पीछे छोड़ दिया। जैसे मैंने अभी बताया आपको कि कोई व्यापारी कहीं व्यापार करता है, अगर उसका व्यापार अच्छा चल रहा होता है, कोई दूसरा व्यापारी आ जाता है और उसका व्यापार छिन जाता है, तो जनरल सी बात है उनमें युद्ध का कारण बन जाता है। अब देखिए इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी काफ़ी उस समय उपनिवेश की तलाश में थी, लेकिन देखा जाए इसमें जर्मनी जो है बाजी मार गई और उसका औद्योगिक इतनी प्रगति हुई और इंग्लैंड और फ्रांस पीछे रह गए।
उससे भी ब्रिटेन की तरह आर्थिक जरूरतों को पूरा करने के लिए उपनिवेश की आवश्यकता थी और उसको और उपनिवेश चाहिए और मार्केटिंग करना था। साम्राज्यवादी दौर में जर्मनी इंग्लैंड के मुख्य प्रतिद्वंदी बन गया। यानी साम्राज्यवादी के दौर उस समय चल रहा था जहाँ जर्मनी जो है इंग्लैंड के मुख्य प्रतिद्वंदी बन गया। यानी जब व्यक्ति आमने सामने कुछ सामान बेचते हैं या उसको लगाते हैं तो वो प्रतिद्वंदी कहलाते हैं। ब्रिटिश के नौसेना सुरक्षा को भी चुनौती दी गई थी। जब जर्मनी का सबसे बड़ा युद्धपोत का निर्माण किया तो उसके कील के लहर जो है, कील के लहर से उत्तरी सागर और अटलांटिक सागर जो अंग्रेज़ी तट के रेखा में जोड़ दिया गया था। और जर्मनी में भी एक रेलवे लाइन बगदाद के साथ बर्लिन को जोड़ने की रेखा है, जिसे आसमान के कारणों के लिए जर्मनी को सैनिकों और पूर्व के लिए आपूर्तिकर्ताओं को भेजना आसान बनाने का निर्णय किया गया। लेकिन इसे वहाँ ब्रिटिश उपनिवेश के लिए खतरा समझा गया। यानी जब उसने वहाँ पर रेलवे लाइन की जो है विस्थापन कर दिया तो ये ब्रिटिश उपनिवेश के लिए सबसे बड़ा खतरा के रूप में देखा और कारण भी यही बना। जर्मनी की जर्मनी की जापान और यूरोप की अन्य सभी शक्तियों की तरह ही अपनी साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा थी। यानी जर्मनी की जापान और यूरोप के अन्य सभी शक्तियों की तरह ही जर्मनी का भी महत्वाकांक्षा थी साम्राज्यवादी की। और इटली अपने एकीकरण के बाद उत्तरी अफ्रीका में जो है त्रिपोली, जो कि तुर्क साम्राज्य के अधीन था, चाहता था। और फ्रांस मरास्को के अफ्रीका में अपनी विजय को जोड़ना चाहता था। जबकि रूप ईरान में अपनी महत्वाकांक्षा रखना चाहता है, रूस जो है ईरान में अपनी महत्वाकांक्षा का जो है परवान चढ़ाना चाहता था। जापान के सुदूर पूर्व में उसकी महत्वाकांक्षा थी, यानी जापान का जो इंटरेस्ट था सुदूर में था, जहाँ वह 1905 में जो है रूस और जापानी युद्ध के बाद उसके प्रभाव विस्तार करने में सक्षम हो चुका था। ऑस्ट्रिया ऑटोमन साम्राज्य में उसकी महत्वाकांक्षा थी, यानी ऑस्ट्रिया का जो था ऑटोमन साम्राज्य में उसकी महत्वाकांक्षा थी, जबकि अमेरिका संयुक्त राज्य अमेरिका एवं शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में उभर रहा था। यानी उस समय अमेरिका कुछ भी नहीं कर रहा था, वो सिर्फ अपने आप को पावरफुल शक्तिशाली बना रहा था। उसकी मुख्य दिलचस्पी के लिए व्यापार की स्वतंत्रता की रक्षा के रूप में थी, यानी अमेरिका सिर्फ व्यापार की रक्षा के रूप में अपना वहाँ दायित्व निभा रहा था। अमेरिका किसी देश को उपनिवेश नहीं बना रहा था उस समय, वो तो कहते संसाधनों को जुटा रहा था, इसलिए वह एक तेज गति से बढ़ रहा था। संसाधनों को जुटा के अपने आप को पावरफुल अमेरिका बना रहा था। और किसी भी महान शक्ति के प्रभाव के विस्तार कहते विश्व शांति के लिए एक बहुत बड़ा खतरा साबित हो सकता था। यानी विस्तार जो है विश्व शांति के लिए सबसे बड़ा खतरा का सबब बना। प्रथम विश्व युद्ध के अंतर्गत जो हमारा अगला टॉपिक आया है, गठबंधन की प्रक्रिया। ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि गठबंधन की प्रक्रिया जो थी प्रथम विश्व युद्ध में मुख्य तौर पे देखने को हमें मिली।
कहते हैं अधिक कॉलोनियों के लिए विरोध और टकराव ने जो है साम्राज्यवाद शक्तियों का सहयोगी दलों के लिए देखने के लिए प्रेरित किया। और अठारह में जर्मनी, ऑस्ट्रिया, इटली ने ट्रिपल अलायंस पर अपनी विरोधी शक्ति के खिलाफ आपसी सैन्य सहायता की संधि पर हस्ताक्षर किया। यानी अठारह में जो है जर्मनी, ऑस्ट्रिया और इटली जो है इटली ने ट्रिपल अलायंस पे हस्ताक्षर किया गया। तो आप समझ सकते हो युद्ध का सूत्रपात बहुत पहले ही हो गया था। और इंग्लैंड, रूस और फ्रांस ने 1907 में ट्रिपल अनंत पर हस्ताक्षर किए गए। तो ये महत्वपूर्ण थी। दो परंपर शत्रुपूर्ण विरोधी समूहों के उद्भव और यूरोपीय शक्ति के बीच तनाव और संघर्ष ने यूरोप को दो गुटों में उस समय विभाजित कर दिया। और इन दे, देशों में एक दूसरे के घातक हथियार रखने के चाह ने जो है हथियारों के उत्पादन की दौड़ का नेतृत्व भी किया गया। यानी इस समय घातक हथियार रखने की एक होड़ सी लग गई, क्योंकि उनको पता था कि आने वाला समय में अगर अपना वर्चस्व हासिल करना है तो है इसके लिए हथियार भी जरूरी है। और आपसी नफरत और संदेह ने शांति की वातावरण को समाप्त कर दिया, क्योंकि आपसी नफरत, अब देखिए अभी के समय प्रेजेंट टाइम में यूक्रेन के साथ जो युद्ध हो रहा है, एक्चुअली में युद्ध जो है निजी हो रहा है। इसमें सिर्फ जो है यूक्रेन की और जो कहते हैं दोनों देशों की आपसी युद्ध है। कोई इस युद्ध में कोई नागरिक का कोई इसमें महत्वपूर्ण स्थान नहीं है या कोई नागरिक के लिए नहीं लड़ा जा रहा है, ये सिर्फ अपनी महत्वाकांक्षा के लिए ये निजी युद्ध है। तो उस समय भी ऐसा ही हुआ कि आपसी नफरत और संदेह ने शांति के वातावरण को समाप्त कर दिया, क्योंकि जब नफरत करोगे एक दूसरे से और तो आप नेता हो तो जनरल सी बात है कि ये पूरे विश्व को, पूरे देश को ले डूबे डूबेगा। कहते हैं विश्व तो बाद की बात है, पहले तो आपका देश ही ले डूबेगा। तो ऐसा ही हुआ, नेताओं के आपसी मतभेद के कारण प्रथम विश्व युद्ध को जो है सूत्रपात किया गया। और इस बात का स्पष्ट प्रचार भी किया गया कि अगर युद्ध हुआ तो पूरे यूरोप जो युद्ध में डूब जाएगा। यानी ये आशंका पहले से ही जताई जा रही थी, क्योंकि पहले से उन्होंने जो है गठबंधन की प्रक्रिया शुरू कर लिया था और उनको पता था कि जो देश एक साथ रहेंगे उनकी विजय संभवतः होगी ही होगी। इसलिए आपको पता है कि युद्ध में जो है दो ध्रुव बनाया गया, एक जो था मित्र राष्ट्र, एक था ध्रुवी राष्ट्र। तो इन्हीं के कारणों से जो है युद्ध का जो है सूत्रपात हुआ।
उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है प्रथम विश्व युद्ध के अंतर्गत अगला पॉइंट जो है पान स्लैब आंदोलन और बल्काना राजनीति। ये काफ़ी महत्वपूर्ण घटना थी। पान स्लैब आंदोलन और बल्काना राजनीति काफ़ी महत्वपूर्ण थी। अगर इसकी बात करें तो देखा जाता है इसमें कि पूर्वी यूरोप के बल्काना क्षेत्र में ग्रीस, रोमानिया, बुल्गारिया, सर्वेरिया, मोंटेनेग्रो और कई अन्य छोटे राज्य शामिल थे। यानी यूरोप के बल्काना क्षेत्र में कई राज्य क्षेत्र जो थे, राज्य सम्मिलित थे, जैसे ग्रीस, रोमानिया, बुल्गारिया और सर्वेरिया और मोंटेनेग्रो। कहते हैं मूलतः ये राज्य तुर्क साम्राज्य या तुर्की के शासक के नियंत्रण के अधीन थे। यानी ये सारे के सारे राज्य जो थे तुर्की साम्राज्य या तुर्की के शासक के अधीन थे। और बीसवीं सदी के शुरुआत में तुर्क साम्राज्य में गिरावट शुरू हुई, यानी तुर्क साम्राज्य तो वो काफ़ी गिरावट महसूस की गई, यानी राज्य का जो है पतन होने लग गया। ऑस्ट्रेलिया और रूस समेत कई यूरोपीय शक्ति इन क्षेत्रों में पैर जमाने के लिए पहुंची। अब देखिए, ऑस्ट्रिया और रूस जो था तुर्की पे अपना जो है वर्चस्व स्थापित करना चाहता था, यानी यूरोपीय शक्ति इस क्षेत्र में अपना पैर जमाने के लिए अग्रसर थे। बात तब और जटिल बन गई जब इन राजाओं के अधिकांश अधिकांश में लोगों ने राष्ट्रवाद का पुनरुत्थान हुआ, लेकिन इसी क्षेत्र में जो है राष्ट्रवाद ने जन्म ले लिया और राष्ट्रवाद जन्म होने के कारण जो है बहुत ही उनके लिए घातक सिद्ध हुआ। उन्होंने स्लैब कहा जाता था क्योंकि वो लोगों को स्लैब कहते थे और वह पूर्वी यूरोप देशों में कई राज्यों में बिखरे हुए थे, यानी ये संगठित नहीं थे, बिखरे हुए थे। और उन्होंने एक राष्ट्रीय आंदोलन शुरू कर दी, यानी इन्होंने इसके विरुद्ध एक राष्ट्रीय आंदोलन शुरू कर दिया और इसको पान स्लैब आंदोलन कहा जाता है। अपने आप को बचाने के लिए आंदोलन करना स्वाभाविक थी और इस आंदोलन को जो है पान स्लैब आंदोलन के नाम से जाना जाता है। और इनकी मुख्य मांग थी जो है साइबेरिया, क्योंकि साइबेरिया जनसंख्या के तहत एक स्लैब राज्य था, यानी देखा जाए साइबेरिया जो थी एक स्लैब, ठीक है, राज्य थी। साइबेरिया का रूस द्वारा समर्थन भी किया गया था, साइबेरिया का रूस ने इसका समर्थन भी किया था, जबकि ऑस्ट्रेलिया ने साइबेरिया और उनके राष्ट्रीय आंदोलन का विरोध किया था। क्योंकि ऑस्ट्रिया का तो सिंपल सी बात है, उस पर कब्जा करना था, तो विरोध इस आंदोलन में करेंगे ही करेंगे, लेकिन रूस ने इसमें समर्थन किया, ये भी बात इंपॉर्टेंट थी। इसे रूस और ऑस्ट्रेलिया के ऑस्ट्रिया के बीच जो था तनातनी हो गई। अब देखिए ये सूत्रपात्र थी, कहते हैं साइबेरिया रूस का समर्थन किया कि साइबेरिया ने इस जो है पान स्लैब आंदोलन अच्छा किया, लेकिन ऑस्ट्रिया इस बात के समर्थन में खिलाफ था, इस विद्रोह के खिलाफ था। इसलिए आप देखिए रूस और ऑस्ट्रेलिया के बीच जो है काफ़ी।
प्रतिद्वंद्विता का जो है होड़ शुरू हो गई। यानी प्रतिद्वंद्विता का मतलब होता है कि आपके सामने जो है प्रतिद्वंदी है, यानी प्रतिद्वंदी के रूप में वो जो है खड़ा हो गया रूस के सामने ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया मजबूत साइबेरिया राज्य था, लेकिन देखा जाए उस समय ऑस्ट्रिया जो था मजबूत साइबेरिया राज्य था, जो अपने विस्तार की महत्वाकांक्षा में बंधा नहीं रहता था, यानी महत्वाकांक्षा में बंधा नहीं रहता था। 1908 में ऑस्ट्रिया ने दो स्लाव राज्यों बेल बेसिनिया और हर्जेगोविना पर कब्जा कर लिया, जो साइबेरिया और ऑस्ट्रिया के बीच दुश्मनी का सबसे बड़ा कारण बना उस समय। यानी ऑस्ट्रिया ने, क्योंकि इसका महत्वाकांक्षा ही था पूरे विश्व में अपना राज्य स्थापित करना, और ऑस्ट्रिया ने दो स्लाव राज्य बेसिनिया और हर्जेगोविना पर जो है कब्जा कर लिया, और इस वजह से साइबेरिया जो था ऑस्ट्रिया के बीच दुश्मनी शुरू हो गई। और 1912 से 1914 के बीच में चार बल्कना राज्य में स्वतंत्रता के लिए तुर्क सम्राट के खिलाफ युद्ध लड़े गए। अब देखिए 1912 से लेकर 14 तक, यानी देखा जाए तो बहुत कम समय काल है, लेकिन इसी समय काल में चार बल्कना राज्यों में स्वतंत्रता के लिए चार युद्ध लड़े गए हैं। लेकिन इसमें देखा जाए तो तुर्की हार गया, तुर्की जो की जो थी यहाँ पर हार हुई, ठीक है, यानी तुर्की के सम्राट के खिलाफ ये चार युद्ध लड़े गए, लेकिन इसमें तुर्की जो था हार गया और यूरोप में उसकी संपत्ति समाप्त हो गई, क्योंकि पावरफुल था, सारे युद्ध में संपत्ति खत्म हो गई, अब उसके पास कोई संपत्ति बच नहीं गई। और ऑस्ट्रिया ने जल्दी से साइबेरिया ग्रेटर साइबेरिया की महत्वाकांक्षा के खिलाफ अल्बानिया के एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना कर दी, यानी महत्वाकांक्षा ने, क्योंकि आपको पता है, आपने भी देखा होगा कि हमारे देश में भी जो है राज्यों का बंटवारा होने लग जाता है। आपने देखा ही होगा बिहार दो राज्य में कन्वर्ट हो गया, किस किस में आपको पता ही है, झारखंड और बिहार में कन्वर्ट हो गया। इवन कि अब जम्मू कश्मीर को भी दो भागों में बांट दिया गया है, आपको पता ही है, हैदराबाद भी अब दो भागों में बंट गया है। तो आखिर ये जो है समय समय पर राज्य के बंटवारा क्यों होते हैं दोस्तों? राज्य के बंटवारा इसलिए इसलिए लोग करते हैं कि इससे उनको जो है शासन मिल सके और वो शासन कर सके एक राज्य में बिना कोई फिक्र की। अब मान लीजिए एक राज्य है, पहले अगर राज्य रहा होगा बिहार और जो है झारखंड का, तो एक मुख्यमंत्री होगा, लेकिन अब देखा जाए दो हो गया, यानी दो को शासन मिल गया। तो अपनी महत्वाकांक्षा के लिए ये लोग जो है राज्यों की बंटवारा करने में ही अपना समझदारी समझते हैं, लेकिन वो कहते हैं राज्य की बंटवारा करने में कभी समझदारी नहीं है। अब समझदारी कैसे हो सकती है? अब देखिए ये बात पे मैं जो है प्रश्न उठाता हूँ कि दिल्ली में पानी इतनी गंदी है और वहाँ के लोग पीने में मजबूर है, लेकिन हरियाणा में पानी साफ है। अब राज्य अलग होने होने के कारण क्या हुआ?
वो उसको पानी नहीं दे रहा, वो पानी उसे लेकर ले, वो मांग रहा है, फिर भी दिया नहीं जा रहा है। तो आप समझ सकते हो ना कि जितना राज्यों का बंटवारा हो जाएगा, भारत उतने ही मुसीबतों में से घिर जाएगा। इसलिए राज्यों की बंटवारा कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि जितने राज्य बटेंगे उतने जो है मंत्रियों के पद मिलेंगे और इससे जो है भारत का इकोनॉमिक अर्थव्यवस्था खोखला होगा। क्योंकि आपको पता ही होगा कि हर राज्य में एक मुख्यमंत्री होता है, गवर्नर होता है, उसके मंत्री परिषद होते हैं, उनके सारे जो होते हैं सलाहकार होते हैं, नए नए तरह तरह के फैसिलिटी होती हैं। और इतने राज्य छोटे छोटे टुकड़े में बढ़ जाएँगे तो कितने सारे मुख्यमंत्री हो जाएँगे और इसका पैसा कहाँ से आएगा? आएगा तो आम गरीब बंदों से जाएगा ना। तो ये बात बहुत महत्वपूर्ण बात है कि राज्यों के बंटवारा करना कहीं की समझदारी नहीं है। और यही बात यहाँ भी करके दिखाया गया कि जैसे ने जल्दी से साइबेरिया ग्रेट साइबेरिया को माता के खिलाफ अल्बेनिया को एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना कर दी। अब दुश्मनी में एक तरफ साइबेरिया और रूस थे, दूसरी तरफ ऑस्ट्रिया था। अब देखिए बात बन गई ना कि यहाँ पर साइबेरिया और रूस एक तरफ थे और दूसरी तरफ ऑस्ट्रिया था। जैसा कि आप 1914 के द्वारा दौर देख देख सकते हैं कि यूरोप में माहौल विस्फोटक था। माहौल जो थी इतनी गर्मा सी गई जो कभी भी विस्फोट हो सकता था, कभी भी जो है युद्ध का रूप धारण कर सकता था। और इस पृष्ठभूमि के खिलाफ फ्रांसिस फर्डिनांड ऑस्ट्रेलिया के सिंहासन के लिए बारिश एक राज्य की यात्रा पर सरबोसोस बेनेनिया की राजधानी के लिए गए और वो अपनी कार के नीचे उतर ही रहे थे कि एक साइबेरिया युवा युवा के द्वारा 28 जून 1914 को उनकी हत्या कर दी। अब देखिए एक साइबेरिया युवा के द्वारा, लेकिन अगर आप इसकी तह तक पहुंचोगे ना तो एक साइबेरिया वो युवा नहीं रहा होगा, उसका लिंक कहीं ना कहीं राजनीतिक नेताओं के साथ हंड्रेड परसेंट होगा, क्योंकि वो तो युद्ध करवाना चाहते थे और इससे अच्छा माहौल कैसे गर्मा सकता है। इसमें जो है, जो देखिए ऑस्ट्रिया के सिंहासन के बारिश यानी राजकुमार की हत्या, ये तो आम बात नहीं थी। अब ऑस्ट्रेलिया के सिंहासन के बाद अब ऑस्ट्रेलिया कैसे चुप रह सकता है जब उसकी जो है राजकुमार की हत्या कर दिया गया, यानी 28 जून 1914 को उनकी हत्या कर दी गई। और वो भी देखिए यहाँ पर सिर्फ एक वर्ड दी गई है, एक सेवैया सिरवैया युवा के, युवा मतलब आम बंदा। लेकिन देखा जाए अगर आप इसकी विस्तार से अगर इसका अध्ययन करोगे तो आपको एमए तक में, एमए के सब्जेक्ट में पता लगेगा कि ये आम युवा नहीं था, इसका लिंक नेताओं के साथ था, क्योंकि वो लोग तो सिर्फ युद्ध के कारण तलाश रहे थे और ये सबसे बड़ा कारण बना। और कहते हैं उसकी हत्या कारण जो आर्थर युग फ्रांसिस फ्रांस की हत्या युद्ध का तत्कालीन कारण बन गया। अब देखिए आर्थ ड्यूको फ्रांसिस फर्डिनेंड की हत्या युद्ध का सबसे बड़ा तत्कालीन कारण बना, यानी ऑस्ट्रेलिया के सिंहासन के वारिस राजकुमार की जब हत्या कर दी गई 28 जून 1914 में, तो इस समय जो है तत्कालीन विश्व युद्ध का सबसे बड़ा सूत्रपात बना दिया।
और रशिया के साइबेरिया को अपने राजकुमार की हत्या के लिए जिम्मेदार ठहराया गया। यानी ऑस्ट्रिया ने साइबेरिया को जो है इसकी हत्या का जिम्मेदार ठहराया, लेकिन यहाँ पर बताया गया सिर्फ एक युवक ने हत्या किया। अब क्योंकि आपको पता है कोई भी जो बड़े बंदे वो तो हत्या करने जाएँगे नहीं, तो ये ऑस्ट्रिया ने साफ बता दिया कि सर्बिया के अपने राजकुमार की हत्या के लिए जिम्मेदार बताया और उसने विभिन्न शर्तों के साथ एक अंतिम चेतावनी दे दी। अब वो अंतिम चेतावनी क्या थी? इसमें रूसी मदद का आश्वासन दिया गया। सर्वेयस ने अल्टीमेट स्वीकार करने से इनकार कर दिया, लेकिन जो दिया गया अल्टीमेट वो स्वीकार करने से उसने साफ मना कर दिया। अब ऑस्ट्रिया जो था इस पर काफ़ी भड़क गया और सीमा पर अपने सैनिकों के जो जुटाने शुरू कर दिए। और 28 जुलाई 1914 को ऑस्ट्रिया ने सर्बिया पर युद्ध की घोषणा कर दी। ये 28 जुलाई 1914 पहला युद्ध का सूत्रपात था प्रथम विश्व युद्ध के। और ऑस्ट्रिया ने सर्बिया पर युद्ध की घोषणा की और 1 अगस्त 1914 में जर्मनी के रूस पर युद्ध की घोषणा की गई। अब देखिए हर एक देश ने दूसरे देश पे जो है युद्ध की घोषणा कर दी, लेकिन इसका सूत्रपात कहाँ से हुआ? प्रथम विश्व युद्ध के जो है ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या से। तो ये बात काफ़ी महत्वपूर्ण है कि ऑस्ट्रिया के जो है राजकुमार की हत्या से, और इसका दोषी किसको माना गया? सर्बिया को माना गया। और इसी वजह से सर्बिया को जो अल्टीमेट दिया गया ऑस्ट्रिया के अंतर्गत, लेकिन सर्बिया ने इसे स्वीकार नहीं किया और इसी कारण जो है इस समय जो है सीमा पर लगाना शुरू किया और युद्ध का सूत्रपात हो गया। कहते 28 जुलाई 1914 में ऑस्ट्रेलिया ने साइबेरिया पर युद्ध की घोषणा की, यानी ऑस्ट्रिया ने साइबेरिया पर युद्ध की घोषणा कर दी और 1 अगस्त 1914 जर्मनी रूस पर युद्ध की घोषणा कर दी। जर्मनी ने रूस पर अटैक कर दिया और 3 अगस्त 1914 में जर्मनी ने फ्रांस पर युद्ध की घोषणा कर दी। जर्मनी ने फ्रांस पर। अब जर्मनी सैनिक ने बेल्जियम में प्रवेश किया और इंग्लैंड में जर्मनी पर युद्ध की घोषणा अगस्त 1914 में कर दी। अब सब देश एक दूसरे पर अटैक करना शुरू कर दिए और इस प्रकार यूरोप में एक छोटी सी घटना में सभी देशों को शामिल होने के से युद्ध से जल्द ही विश्व युद्ध का आकार ले लिया। यानी देखिए छोटी सी घटना जिसमें समझौता भी की जा सकती थी, जिसमें कुछ बात से जिसको टाला भी जा सकता था, लेकिन ये विश्व युद्ध का जो है कारण बना दिया। कहते हैं अगला पॉइंट अत्यंत महत्वपूर्ण है प्रथम विश्व के अंतर्गत कि प्रथम विश्व युद्ध की कार्यविधि। अब प्रथम विश्व युद्ध के कार्यविधि किस प्रकार थी, इस पर हम प्रकाश डालेंगे। और ये समय काल था जो जो था 1914 से लेकर 1918 तक। कहते हैं 9 अगस्त 1914 में जो विश्व युद्ध शुरू हुआ वो नवंबर 1918 तक जारी रहा, यानी ये समय काल काफ़ी महत्वपूर्ण थे और नवंबर 1918 में ये खत्म हुआ।
और इस अवधि के दौरान कई महत्वपूर्ण लड़ाइयाँ लड़ी गई, जैसे 1914 मार्नो की लड़ाई 1916 में बेडू की जो है सतरंज सेमो की लड़ाई और जो है जूटो लैक्स की लड़ाई। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण लड़ाइयाँ इस समय लड़ी गई। कहते हैं उन्नीस सौ सतारह जो में जो है उन्नीस सौ सतारह वर्ष दो महत्वपूर्ण घटनाओं ने देखा गया, यानी वर्ष उन्नीस सौ सतारह वर्ष के दो महत्वपूर्ण घटनाओं को देखा गया। इस युद्ध में संयुक्त राज्य अमेरिका की प्रविष्टि थी, यानी दूसरे नंबर में रूस का इस युद्ध से अलग होना। देखिए, इसमें महत्वपूर्ण बात है कि इसमें संयुक्त राज्य अमेरिका भी अपने अंडर आना चाहता था इस युद्ध के अंतर्गत, और दूसरी नंबर में जो है रूस इस युद्ध से अलग होना चाहता था। 1915 में एक ब्रिटिश यात्री जहाज लुई लुसिटानिया के जर्मनी के यू बोट की डुबा दिया। अब देखिए, अब कारण कहाँ से कहाँ बना। एक ब्रिटिश यात्री जहाज लुसिटानिया के जर्मनी के यू बोट के डुबा दिया, जिसमें 128 अमेरिकी नागरिक यात्रा कर रहे थे। अब ये सूत्रपात था पावरफुल अमेरिका का एंट्री की। अब उनकी हत्या हो गई थी। अमेरिकी सेनेट ने इसे बहुत गंभीरता से लिया, यानी अमेरिका में एक दल है उसे सेनेट के नाम से जाना जाता है। अगर आप बीए आगे करोगे तो सीनेट के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन आएगी, ठीक है। तो अमेरिका में सीनेट जो था महत्वपूर्ण दल था, जो सारे रूल रेगुलेशन वहाँ बनाया जाता है। यानी सीनेट का कार्य होता है कि सारे रूल रेगुलेशन बनाए जाते हैं, और सीनेट ने इस बात को बहुत गंभीरता से लिया। और एक शक्तिशाली राष्ट्र बनने के अलावा जर्मनी अमेरिका स्वच्छता के लिए खतरा पैदा कर सकता था, यानी जर्मनी अमेरिका स्वच्छता के लिए जो है अमेरिका का वर्चस्व के लिए एक खतरा पैदा कर सकता था। और इसके अलावा संयुक्त राज्य अमेरिका हथियार और गोला बारूद का एक प्रमुख आपूर्तिकर्ता बनता जा रहा था। अमेरिका सदैव ही यही कार्य किया है, वो प्रत्यक्ष रूप से सामने नहीं युद्ध करता, वो हमेशा किसी भी देश को हथियार बना के अटैक करता है। जैसे आप यूक्रेन को भी आप समझ सकते हो, यूक्रेन तो बहुत छोटा था और युद्ध तो पहले ही ख़त्म हो जानी थी, लेकिन अमेरिका के सहयोग के कारण आज जो है ये काफ़ी पावरफुल बनता जा रहा है। और ये पावरफुल कहते हैं यूक्रेन नहीं बन रहा है, पावरफुल अमेरिका बन रहा है, क्योंकि वो सिर्फ गोला बारूद दे रहा है और जैसे चाहे युद्ध जीता जाएगा वो सभी संसाधनों पे कब्जा कर लेगा। और यही कहा कहानी जो था प्रथम विश्व युद्ध में भी वो ऐसा ही कर रहा था। वो अमेरिका जो है, इसके अलावा संयुक्त राज्य अमेरिका हथियार और गोला बारूद का एक प्रमुख आपूर्तिकर्ता बनता जा रहा था, यानी वो सिर्फ हथियार दे रहा था कि वो हथियार से वो युद्ध करे और दूसरे राष्ट्र को जो है ख़त्म करे। कहते हैं युद्ध की निरंतरता के कारण अमेरिका के आर्थिक लाभ में काफ़ी वृद्धि हो गई, यानी इस समय देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण था। कहते हैं ये समय होता है जब कोई भी राष्ट्र पावरफुल बनता है। और अमेरिका ने क्या किया, सारे हथियार गोला बारूद जो है राज्यों को देने स्टार्ट कर दिए और उनसे जो है मुनाफा कमाना शुरू कर दिया। और निरंतर के कारण अमेरिका के आर्थिक लाभ में काफ़ी वृद्धि हो गई। और इन सब के ध्यान में रखते हुए उसने युद्ध में शामिल होने का फैसला भी कर लिया, क्योंकि उसने क्या किया, धीरे धीरे सारे पैसे संपत्ति जो है इकट्ठा कर लिया। दूसरी बड़ी घटना रूस का युद्ध से अलग होना, यानी दूसरी बड़ी घटना थी कि रूस का जो है युद्ध से अलग हो जाना। पहली घटना तो अमेरिका के अपनी स्टोरी से समझ ली। कहते हैं 128 लोगों की बदला लेने के लिए इसने जो है युद्ध में नहीं कूदा, वो सिर्फ अपना वर्चस्व स्थापित करने और जो है विश्व में नंबर वन बनने के होड़ में उसने ऐसा किया। क्या आपको रूस के उन्नीस सौ सतारह की अक्टूबर क्रांति के बारे में पढ़ा ही होगा। अक्टूबर क्रांति जो है बहुत महत्वपूर्ण रहता है और इसका वीडियो भी है, इसमें उपलब्ध, आप देख सकती हो। क्रांतिकारियों की मुख्य मांगों में एक शांति थी। क्रांतिकारी जो थे वो सिर्फ शांति चाहते थे। तो तुरंत लेनिन ने नेतृत्व में क्रांति के बाद रूस युद्ध के अलग हो गया। लेनिन जो था नेता था, नेता ने क्या किया, नेतृत्व में कारण क्रांति के बाद रूस युद्ध से अलग हो गया और 1918 में जर्मनी के साथ एक शांति संधि पर हस्ताक्षर किए गए। अब सोचिएगा लेनिन कौन है और लेनिन के बारे में जानिएगा तो ये नाइन्थ क्लास के जो बच्चों के एसएसटी के जो टॉपिक है उसमें लेनिन के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा मैं कर चुका हूँ पहले ही, ठीक है। तो उसमें लेनिन जो था वो बहुत ही शांतिप्रिय व्यक्ति था और ये युद्ध वो नहीं चाहता था, इसलिए जो था इस युद्ध से अलग हो गया। और 1918 में जर्मनी के साथ एक संधि पर हस्ताक्षर किए गए। लेनिन बहुत समझदार था, उसने इस युद्ध से जो है अपने आप को अलग कर लिया और 1918 में जर्मनी के साथ एक संधि पर हस्ताक्षर कर लिया। कहते जुलाई 1918 से जर्मनी पतन शुरू हुआ, लेकिन देखा जाए तो जुलाई 1918 से जर्मनी का पतन शुरू हो गया। और बुल्गारिया और तुर्की ने जो सितंबर और अक्टूबर में क्रमशः आत्मसमर्पण कर दिया, यानी बुल्गारिया और तुर्की ने भी अपने आप को युद्ध से अलग करके जो है आत्मसमर्पण कर दिया। तीन नवंबर उन्नीस सौ अठारह में ऑस्ट्रिया के सम्राट ने ऑस्ट्रिया में व्यापक असंतोष के कारण आत्मसमर्पण कर दिया। देखिए युद्ध जो था ऑस्ट्रिया से शुरू हुआ था और अंत में जो है ऑस्ट्रिया को ही जो है आत्मसमर्पण ही करना पड़ा। और जर्मन लोगों द्वारा इसी तरह के विद्रोह करने के बाद जर्मन सम्राट विलियम द्वितीय ने हालैंड भाग गए और जर्मनी एक राज्य गणराज्य घोषित हो गया। क्योंकि जर्नली सी बात है, सम्राट विल्हेम द्वितीय जो थे हालैंड भाग गए और जर्मनी जो था एक गणराज्य घोषित कर दिया गया। और नई सरकार पर जो है ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ अठारह और विश्व युद्ध के अंत के लिए जो है युद्ध विराम पर हस्ताक्षर भी किए गए, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण थी। युद्ध के दौरान मशीन गन्स, जहर गैस, तरल आग, पानी डूबी और टैंक रूप में कई नए हथियार का इस्तेमाल किया गया। यानी देखा जाए तो ये वो वो दौर थी जहाँ पर नए नए हथियारों का जो है सूत्रपात किया गया था और नई रणनीतियों और सैन्य तकनीकी पक्षों द्वारा प्रयोग भी किया गया था। यानी देखा जाए तो ये समय काल था जहाँ पर लोगों ने हथियार के बारे में बहुत कुछ जाना, बहुत कुछ सोचा और बहुत कुछ समझा।
इंग्लैंड ने नौसेना और आर्थिक नाकेबंदी और टैंकों और हवाई हमलों का इस्तेमाल इस समय बखूबी किया। यानी इंग्लैंड ने नौसेना, आर्थिक नाकेबंदी, टैंक और हवाई जो हमलों का बखूबी इसमें बहुत इस्तेमाल किया। और फ्रांसीसियों ने युद्ध में गहरी जो है इस्तेमाल रणनीति की और जर्मनी ने यू नाव और पनडुब्बी का समुद्र में जहाज़ डुबाने के लिए इस्तेमाल किया। यानी सबने कुछ ना कुछ जो है इस युद्ध में प्रयोग किया जिससे उनकी वर्चस्व बनाया जा सके। यदि बात करें प्रथम युद्ध के युद्ध के अंतर्गत प्रथम विश्व युद्ध के तत्कालीन परिणाम, आखिर प्रथम विश्व युद्ध के तत्कालीन परिणाम क्या देखने को मिले? कहते हैं प्रथम विश्व युद्ध के दुनिया के सबसे विनाशकारी और जो है भयावह घटनाओं के रूप में देखा जा सकता है, यानी विनाशकारी और भयंकर युद्ध के रूप में देखा जा सकता है। इसमें निर्दोष नागरिक सहित एक लाख लोगों को उनके जीवन से हाथ धोना पड़ा। नागरिक सहित एक लाख लोगों को जो है जीवन से हाथ धोना पड़ा। अधिकांश यूरोपीय देशों में बड़े पैमानों पर संपत्ति का नुकसान हुआ। संपत्ति का नुकसान तो कहते हैं आम बात थी, सबसे अधिक नुकसान यहाँ पर हुआ तो वो हुआ पर्यावरण को। कुल खर्च 180 अरब डॉलर के जो है चौंका देने वाले आंकड़े का अनुमान लगाया गया था। देखिए 180 अरब डॉलर को जो है इसमें नुकसान हुआ, जिसके परिणाम स्वरूप अधिकांश देश की अर्थव्यवस्था टूटने लगी और चारों तरफ़ सामाजिक तनाव, बेरोजगारी और गरीबी फैल गई। क्योंकि जर्नल सी बात है 180 अरब डॉलर अगर इसमें खर्च होगी और जनजीवन नुकसान होगा तो कैसे जो है अर्थव्यवस्था जो है टूटेगी नहीं। जर्नल सी बात है, सामाजिक तनाव आएगी, बेरोजगारी बढ़ेगी और गरीबी तो फैलेगी फैलेगी। जनवरी से जून 1919 के बीच मित्र देश की शक्तियाँ वर्साई के महल में सम्मेलन में मिले थे। यानी मित्र शक्ति जो थी वर्साई के महल में सम्मेलन में मिले थे, जिसमें पेरिस को पराजित और शक्तियों की भविष्य तय करना था, यानी पराजित शक्तियों का भविष्य तय करना था। हालाँकि लगभग 27 देशों के प्रतिनिधियों ने सम्मेलन में भाग लिया और निर्णय ब्रिटेन, फ्रांस और संयुक्त राज्य अमेरिका राज्यों के प्रमुख के द्वारा लिया गया। यानी देखा जाए तो इसमें जो है मेन उभर के जो यहाँ पर देश आया वो निर्णय लिए गए, ब्रिटेन ने लिया, फ्रांस ने लिया और संयुक्त राज्य अमेरिका ने इस पर निर्णय लिया। रूस को बाहर रखा गया था और पराजित शक्तियों की इसमें भाग लेने की अनुमति नहीं थी। और मित्र राष्ट्रों ने पराजित शक्तियों के साथ विभिन्न संधियों पर हस्ताक्षर भी किए, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण वर्सल की संधि पर जर्मनी के साथ हस्ताक्षर किए गए थे और ऑस्ट्रिया के साथ सेंट जर्मन के संधि और तुर्की के साथ कार्य करने की संधि थी।
वर्साय की संधि से जर्मनी राजनीतिक और आर्थिक सैन्य रूप से बिखर गया, क्योंकि वर्सल की संधि जो थी, वर्सल की संधि महत्वपूर्ण थी और ये जर्मनी राजनीतिक और आर्थिक रूप से काफ़ी बिखर गया। जर्मनी को आक्रमणकर्ता का दोषी ठहराया गया था और युद्ध के लिए जो है मुआवजे के रूप में पैसों की एक बड़ी राशि भुगतान करने के लिए कहा गया। ये बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण थी, क्योंकि जो देश हार गए थे उनको दोषी ठहराया गया और उनको मुआवजा के लिए बहुत बड़ी रकम देने को कहा गया। अल्सेस और लॉरेन को फ्रांस में अठारह सौ इकहत्तर में मिल जो है मिला लिया गया था। फ्रांस में जो है अल्सेस और लॉरेन को जो है फ्रांस में मिला लिया गया। और देखा जाए तो राइनलैंड फ्रांस और जर्मनी के बीच एक गैर सैन्यकरण किया हुआ और मित्र देशों की शक्तियों के नियंत्रण के अंतर्गत लाया गया था और कोयला समुद्र द्वारा घाटी पंद्रह साल के लिए फ्रांस को दे दिया गया, क्योंकि इससे फ्रांस को काफ़ी लाभ हुआ। जर्मन सेना को भंग किया गया था और जहाज़ों को डुबा दिया गया और केवल एक लाख सैनिकों को जो है प्रतिबंधित किया गया था। जर्मनी को उसके सभी उपनिवेश के वंचित कर दिया गया, यानी जर्मनी को सारे उपनिवेश से वंचित कर दिया गया और यूरोप में उसके बहुत से प्रदेशों को जो है वर्जिलियम और पोलैंड को दे दिए गए। तो ये महत्वपूर्ण बात था। और सेंट जर्मन के संधि में ऑस्ट्रिया ने हंगरी को अलग कर दिया गया और हंगरी को एक स्वतंत्र राज्य बना दिया गया था। ऑस्ट्रिया को हंगरी और स्वतंत्रता इसलिए प्रदान की गई थी कि उस, उसे अपने प्रदेशों के लिए हिस्से में चेकोस्लोवाकिया, रोमानिया और युगोस्लाविया को देने के लिए बाध्य किया गया। अब देखिए, ये बात बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण था कि ऑस्ट्रिया से हंगरी की स्वतंत्रता इसलिए प्रदान की गई थी क्योंकि उससे जो है चेकोस्लोवाकिया और रोमानिया और युगोस्लाविया ये तीनों राज्य देने के बाध्य किया गया और ये तीनों जो राज्य थे बहुत महत्वपूर्ण थे और इन्हीं तीनों को लेने के कारण जो है दूसरा युद्ध युद्ध भी लड़ा गया, जिसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे, दूसरा विश्व युद्ध। और दूसरा विश्व युद्ध का कारण यही तीन राज्य बने। कहते सर्वस की संधि ने तुर्क साम्राज्य का पतन कर दिया और इसे कुछ राज, राज्यों को जो है जान देश के रूप में मित्र देशों को अधिकार में दे दिया गया, क्योंकि इससे जो हुआ वो मित्र देशों को ही फायदा हुआ और मित्र देश को सभी जो इम्पोर्टेंट जगह थी वो मिल गया। उदाहरण के लिए फिलिस्तीन और जो है मेसोपोटामिया, फ्रांस, ब्रिटेन और जो है सीरिया को दे दिया गया। सीरिया को जो है दे दिया फिलिस्तीनिया और मेसोपोटामिया, फ्रांस, ब्रिटेन और सीरिया को दे दिया गया। मित्र देश इन देशों के तब तक देखेंगे जब तक कि आत्मनिर्भर नहीं बन जाते। अब देखिए, इसमें भी बहुत बड़ी बात थी। इन्होंने ये बात कहा कि जब तक ये उनको देखेंगे जब तक वो आत्मनिर्भर नहीं हो जाएँगे। आपको लगता है कि कोई देश उस देश में राज्य कर रहा हो और उसको आत्मनिर्भर बनाने के अग्रसर हो? संभव ही नहीं है। युद्ध और शांति संधियों ने दुनिया के विशेष रूप से यूरोप के राजनीतिक नक्शों को ही बदल दिया। कहते हैं ये कभी महत्वपूर्ण बात रहती है, अगर कहीं युद्ध होता है या कुछ प्रॉब्लम आती है तो कहते हैं दुनिया में जो है नक्शा ही बदल जाता है। जैसे आप देखिए भारत का भी नक्शा कुछ और था, लेकिन जब पाकिस्तान जो है बंटवारा के लिए मांग किया तो भारत का नक्शा ही बदल गया। तो ये कोई भी देशों के लिए हो सकता है। कहते हैं युद्ध किसी भी देश के नक्शा बिगाड़ने के लिए पर्याप्त होती है। कहते हैं रूस में अक्टूबर क्रांति के बाद जो है रोमानिया और सत्तारूढ़ी राजवंश को परास्त किया गया था, क्योंकि आपको पता है कि रूस में अक्टूबर क्रांति हुई थी, इसमें रोमानिया और सत्तारूढ़ी राजवंश को जो है परास्त कर दिया गया था। और युद्ध के अंत के द्वारा जर्मनी और ऑस्ट्रिया का जो है होल जोलर राजवंश हेलगवॉग राजवंश को हटा दिया गया, यानी राजवंश की जो है यहाँ पर समाप्ति हो गई। गणराज्य सरकार की स्थापना किया गया और 1922 में क्रांति के बाद तुर्की में भी राजशाही समाप्त कर दिया गया, यानी तुर्की में भी राजशाही सदैव के लिए समाप्त हो गया। पराजित शक्तियों के लिए गए प्रदेशों में दो नए राज्य जो है चेकोस्लोवाकिया और युगोस्लाविया को बना लिए, बनाया गया। देखिए पराजित शक्तियों के लिए एक प्रदेश में दो राज्य जो है चेकोस्लोवाकिया और युगोस्लाविया को बनाया गया। हंगरी एक स्वतंत्र राज्य के रूप में उस समय उभरा, यानी हंगरी जो था एक स्वतंत्र राज्य के रूप में उभरा। और एस्टोनिया, लिथुआनिया और लातविया और फिनलैंड स्वतंत्र राज्य के रूप में उभर के सामने आया। रोमानिया और पोलैंड के राज्यों को आकार बढ़ा दिए गए। रोमानिया और पोलैंड के राज्य के आकार जो है काफ़ी बढ़ा दिया और इसे यूरोप के अधिकांश राज्यों की सीमाओं में बदलाव कर दिया गया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी। और यह स्पष्ट था कि पराजित शक्तियों के साथ किए गए शांति समझौता और असामान्य जबरदस्ती पराजित शक्तियों पर थोपे गए समझौता थे। ये तो आप भली भांति जानते हो कि ये जो जबरदस्ती और असामान्य समझौते थे और इसको कोई देश नहीं मान रहा था, क्योंकि इनसे इनका अर्थव्यवस्था कमज़ोर पड़ रही थी। इवन की कहते हैं बहुत से रकम जो है देशों को चुकाने के लिए भी कहा गया जो पराज पराजित देश थे, और कई राज्यों को उनसे छीन भी लिया गया। और यही सब कारण बना दूसरे विश्व युद्ध का भी, जहाँ हिटलर ने अपना और जो है बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया इस युद्ध के लिए, और इसने युद्ध लड़ा और कहते हैं इस युद्ध में बहुत ही विनाश हुआ, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है, कि हिटलर की वहाँ पर जो नीतियाँ थी वो काफ़ी महत्वपूर्ण थी। और देखा जाए तो लेनिन का भी महत्वपूर्ण महत्वाकांक्षा था, जिसके बारे में हम जो सेकेंड विश्व युद्ध के अंतर्गत बात करेंगे। कहते हैं बिना विमर्श जो है विचार विमर्श किए हुए थे, क्योंकि सारे समझौते जो थोपे गए थे उन पे वो बिना विचार विमर्श किए, क्योंकि आपने अभी पर जाना भी कि जब ये मीटिंग हो रही थी तो पराजित देशों को उसमें सम्मिलित नहीं किया गया। मित्र राष्ट्रों ने अपनी मनमर्जी की सारी बातें बनाई और उनको जो है पराजित देशों को जो है समझौता जो है ज़बरदस्ती थोप दिया गया। युद्ध के अंत में यूरोपीय वर्चस्व के अंत और सोवियत संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका के जो है प्रमुख शक्तियों के रूप में उद्भव भी देखा गया। यानी इसमें जो है दो मेन राष्ट्र उभर के सामने आए। यूरोपीय वर्चस्व के अंत को जो है सोवियत संघ ने फायदा उठाया और संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रमुख शक्ति के रूप में उद्भव का सामने आया। और इसी अवधि में एशिया अफ्रीका के देशों में भी राष्ट्रीय आंदोलन को मजबूती बनाने बनते देखा गया। यानी देखा जाए तो इस युद्ध ने एशिया अफ्रीका के देशों में भी राष्ट्रीय आंदोलन को मजबूती बनते देखा गया। और इससे पहले भी नवंबर 1918 में युद्ध समाप्त होता तो वो कहते हैं अमरीक अमरीकी राष्ट्रपति वुडरो विल्सन ने एक शांति कार्यक्रम प्रस्ताव भी किया, जिसे विल्सन के चौदह चौदह सूत्रों के रूप में जाना जाता है। और इसका सबसे महत्वपूर्ण बात दुनिया में शांति और सुरक्षा बनाए रखना था। देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात होता है शांति और सुरक्षा स्थापित करना, लेकिन जब कहते हैं हम जो है बम और गोली और बारूदों के ऊपर खड़े हैं तो शांति और सुरक्षा की बात नहीं की जा सकती, क्योंकि कहते हैं बड़े बड़े परमाणु बम हथियार जो होते हैं किसी भी कंडीशन से कभी भी रिएक्ट कर जाते हैं, तो आप शांति की बात वहाँ पर नहीं कर सकते। भारत सदैव ही इन खतरों को जो है आगाह पूरा विश्व को करता आया है और ये बहुत ज़रूरी भी है। और इस प्रस्ताव के आधार पर लीग ऑफ नेशन जो 1920 में स्थापित किया गया वो काफ़ी महत्वपूर्ण थी। चलिए देखते हैं कि लीग ऑफ नेशन में जो 1920 में स्थापित किया गया आखिर किस बातों की तरफ इशारा करता है। देखिए यहाँ पर आ गया लीग ऑफ, कहते हैं लीग ऑफ जो था 1920 में स्थापित प्रथम अंतर्राष्ट्रीय लीग संगठन जिसका मुख्य कार्यालय जिनेवा में रखा गया था। यानी लीग ऑफ जो 1920 में स्थापित किया गया ये अंतर्राष्ट्रीय लीग संगठन था जिसका कार्यालय जो था जिनेवा था। इसका मुख्य उद्देश्य दुनिया में शांति और सुरक्षा बनाए रखना है। कहते हैं दुनिया में सुरक्षा और शांति तब स्थापित होगी जब ऐसे ऐसे भयंकर युद्धों से जो दुनिया बची रहेगी। भविष्य के युद्ध को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देने और अंतर्राष्ट्रीय विवादों को शांतिपूर्ण ढंग से निपटाने और सदस्य देशों में श्रमिक स्थिति में सुधार करना था। अब देखिए, हर देश का जो सोच होती है वो अच्छा ही होता है, लेकिन ये सोच ज़मीनी हकीकत पर देखने को कभी नहीं मिलता।
और यही बात आगे बताई गई है। लेकिन दुर्भाग्य से लीग के लिए जिसके लिए वह स्थापित किया गया था, युद्ध और संघर्ष को रोकने में विफल रहा। और यह जापान ने 1936 में मंचूरिया पर हमला किया और 1935 में इटली ने जो है इथोपिया पर हमला किया और लीग कुछ नहीं कर सका। तो कहते हैं लीग सिर्फ बनाई गई थी दिखावा के लिए और इसको जो है शांति और सुरक्षा की कोई बात इसमें जो है जो है साबित करके लीग ऑफ ने नहीं दिखाया। तो दोस्तों यही बात यहाँ आता है, किसी को कुछ करके दिखाना होता है। कहते हैं अगर प्रथम विश्व युद्ध को देखा जाए तो कहते हैं एक युद्ध दूसरे युद्ध का जन्मदाता होता है, क्योंकि जब मित्र राष्ट्रों ने जो पराजित राष्ट्र था, ध्रुवी राष्ट्र था, उनको जो है मीटिंग में सम्मिलित नहीं किया और उन पर जबर जबरन जो है बहुत सारे कर्ज थोप दिया और कई इंपॉर्टेंट राज्यों को जो छीन लिया, तो इन कारणों से क्या हुआ, उस देश में एक इकोनॉमिकल क्राइसिस हो गई। और इकोनॉमिक क्राइसिस के कारण क्या हुआ, वहाँ पर एक नया राज्य का उदय हुआ जिसको हम जो है फाजलिज्म और नाजलिज्म के नाम से जानते हैं। यानी इस समय हिटलर के उदय के साथ जो है मुसलिन का भी उदय हुआ और इसने सभी देशों को जो है राज्यों को इस बात के लिए मानने मनाने में तैयार हो गया कि वो उसके देश को जो है इकोनॉमिक क्राइसिस से आगे निकालेंगे और जिन देशों ने जो है इसके साथ बुरा किया है उनको भी हम नहीं छोड़ेंगे। और यही से जो है दूसरे विश्व युद्ध का जो है सूत्रपात हो गया। तो ये सारी बातें काफ़ी महत्वपूर्ण थी और इसी के अंतर्गत हमारा जो यहाँ टॉपिक आया है, दो विश्व युद्धों के बीच दुनिया। देखा जाए तो 20 साल के अंतर्गत दो विश्व युद्ध हुए और दोनों विश्व युद्ध बहुत ही भयानक और काफ़ी विनाशकारी थे और इसे न जाने कितने जनजीवन का जो है नष्ट हुआ, इसका आप अंदाज़ा लगाना संभव नहीं है। और जितने जो है धन जन की हानि हुई, इसका भी शायद अंदाज़ा लगाना संभव नहीं है। तो हमारा टॉपिक जो आया है दो विश्व युद्धों के बीच दुनिया। आखिर दो युद्धों के बीच में लाने का क्या कारण था और क्या मकसद था और उनसे क्या उनको मिला, यही बात पे हम यहाँ पर प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे। कहते हैं दो विश्व युद्धों के बीच 20 साल की अवधि में महत्वपूर्ण परिवर्तन का अनुभव किया गया। एक तरफ सकारात्मक परिवर्तन जैसे राष्ट्रीय चेतना का विकास और एशिया और अफ्रीका देशों और सोवियत संघ में एक नए देशों में समाजवादी आंदोलन लोकप्रिय हुआ। कहते हैं कुछ हुआ तो कुछ होना ही था। दूसरी तरफ दुनिया के कई देशों में जो है विशेष रूप से यूरोप के इटली और जर्मनी देशों में तानाशाही का सबसे बुरा रूप देखा गया। यानी यूरोप के इटली और जर्मनी में, यानी इटली और जर्मनी में तानाशाही का सबसे बुरा रूप देखने को मिला। और इसी समय अमेरिका में उन्नीस सौ उनतीस में महामंदी देखी गई। देखिए अमेरिका में भी उन्नीस सौ उनतीस महामंदी देखी गई, जिसे दुनिया लगभग हर हिस्से को प्रभावित किया। ये महामंदी जिसे हम इकोनॉमिक क्राइसिस कहते हैं, बहुत विनाशकारी होता है।
और इसका आप प्रेजेंट टाइम में भी देख सकती हो। अभी कुछ दिन पहले ही श्रीलंका में भी इकोनॉमिकल क्राइसिस आई थी और आपने देखा था कि श्रीलंका का क्या हाल और क्या दशा थी, तो इसके बारे में आप खुद भी देख रहे होगे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। देखा जाए तो पहले विश्व युद्ध ने दो जो है रूलों को जो है जन्म दिया। एक तो था फांसीवाद, दूसरा था नाजीवाद के विकास के कारण। आखिर फांसीवाद नाजीवाद के कारण क्या वही प्रथम विश्व युद्ध थे? तो इसमें कोई दो राय नहीं है। फांसीवाद नाजीवाद के विकास के कारण जो थे प्रथम विश्व युद्ध को ही माना गया। कहते युद्ध के बाद यूरोप में बड़ी संख्या में राजनीतिक आंदोलन पैदा हुए, जिनमें फासिज्म नाम दिया गया, जिसका मुख्य उद्देश्य तानाशाही की स्थापना करना था। और इन्हें शासकों का एवं उच्च वर्गों को जो है अभिजात और पूंजीपतियों द्वारा समर्थन प्राप्त भी था। यानी फांसीवादी का दो लोगों का जो है मुख्य जो समर्थन प्राप्त था वो है शासक या उच्च वर्ग या अभिजात या पूंजीपति। इनका जो है फासिज्म पर पूरा समर्थन था, क्योंकि उन्होंने उन्हें समाजवाद के खतरे से बचाने के लिए वादा किया कि समाजवाद में आप नहीं आओगे। उन्होंने हत्या और आतंकवाद का एक व्यवस्थित अभियान चलाया जिसे रोकने में सरकार ने कम रुचि दिखाई। यानी देखा जाए तो फांसीवाद ने जो है बिल्कुल वही तरह का जो है रवैया अपनाया और इसमें सरकार किसी तरह की रुचि भी नहीं दिखाई। मुसोलिनी द्वारा इटली में शुरू की गई तानाशाही को फांसीवाद के रूप में देखा गया। यानी मुसोलिनी जो था वो तानाशाही फांसीवाद का कहते हैं सूत्रपात था, यानी सूत्रपात करने का श्रेय जो है मुसोलिनी को ही जाता है। और मुसोलिनी द्वारा जो है इटली में की गई तानाशाह की फासिज्म के रूप में देखा गया। और फांसीवाद एक लैटिन शब्द है, जिसका मतलब होता है प्राचीन रोम, जिसका अर्थ होता है सत्ता के अधिकार या सत्ता का प्रतीक था। यानी फाजिली, यहाँ पर फांसीवाद का मतलब ही होता है सत्ता के अधिकार या सत्ता का प्रतीक। 1922 में मुसोलिनी इटली के राजा के समर्थन के साथ सत्ता में आया। यानी मुसोलिनी ने जो इटली के राजा का समर्थन किया और वो भी सत्ता में आ गया। और 1925 से 1943 तक जय तानाशाह शासन की तरह शासन करता रहा। मुसोलिनी ने सभी राजनीतिक दलों पर प्रतिबंध लगा दिया और कुछ शुरू किए गए लोग का समर्थन प्राप्त करने के लिए विजय शक्ति का अहंकार और युद्ध की बात समस्या से निपटने के लिए मौजूदा सरकार की जो है अक्षमता फांसी की जांच करने में राष्ट्र और लोकतांत्रिक ताकत विफल रही। लीग की लाचारी ने तानाशाही की वृद्धि को संभव बना दिया। कहते हैं अगर राज्य में अगर मजबूती नहीं रहेगी तो जर्नल सी बात है आतंकवाद जो होते हैं आगे आ जाते हैं। तो यही हुआ, लीग की लाचारी थी और तानाशाह की वृद्धि की संभावना बनानी थी।
फाजीवाद को जर्मन में नाजीवाद के रूप में जाना जाता है। यानी फाजीवाद को जर्मनी लोग जो है नाजीवादी के रूप में जाना जाता है। और नाजीवादी किसका देन है? ये जो है एडोल्फ हिटलर द्वारा स्थापित किया गया था। यानी नाजी, नाजीवाद जो है अडोल्फ हिटलर द्वारा स्थापित किया गया था और उसने युद्ध के बाद बस्तियों को वापस लेने और जर्मनी शक्ति और महिमाओं को बहाल करने का वादा किया, क्योंकि लोग उस समय जो है इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजर रहे थे। दूसरी बात था प्रथम विश्व युद्ध के सारी जो है जो है पैसे इन्हीं पर थोपा गया था, तो इस वजह से ये बिल्कुल ही देश कमज़ोर हो गई थी। और इसी का फ़ायदा जो है अडोल्फ हिटलर ने उठाया। हिटलर ने जर्मनी की शक्ति और महिमा को बहाल करने की वादा किया और जर्मनी एक महान राष्ट्र के पुनर्निर्माण की ओर उसकी दृष्टि कई जर्मनी को उसके साथ शामिल होने के लिए प्रेरित भी किया। और इस कार्य ने लोगों का प्रथम विश्व युद्ध के घावों को मलहम का काम भी किया। यानी जो प्रथम विश्व युद्ध में घाव हुए थे उनको जो है मलहम लगाने के, यानी देखा जाए तो जो जो है मित्र राष्ट्रों ने उन पर थोपा गया और जो राज्य उनसे छीन लिया गया उसमें जो है हिटलर ने बेखूबी जो है घावों पर मलहम मलहम लगाने का कार्य किया। बहुत लोगों ने उसके इसलिए समर्थन भी किया क्योंकि उसने अपने आर्थिक गिरावट को दूर करने का वादा किया। हिटलर ने साफ समझ गया हिटलर कि इकोनॉमिकल अगर जो क्राइसिस आई है, अगर हम उसको ऊपर ले आते हैं तो जनरल सी बात है सारे राज्य जो है हमारे अधीन हो जाएगा, और यही उसने भी खूबी किया। नाजियों की सफलता न ने केवल जर्मनी के लोगों के लिए बल्कि यूरोप और पूरी दुनिया को एक कई नए भागों के लिए विनाशकारी साबित हुआ। उसने हंगरी, रोमानिया, पुर्तगाल और स्पेन में स्थापित तानाशाही का नेतृत्व भी किया। यानी इसे हंगरी, रोमानिया, पुर्तगाल और स्पेन में तानाशाही का नेतृत्व किसने किया? जो है अडोल्फ हिटलर ने बखूबी किया। और बहुत से देशों में बने रही लोकतांत्रिक विद्रोह सरकार के विकास में द्वितीय विश्व युद्ध का नेतृत्व भी किया। यानी दूसरे विश्व युद्ध जो हुआ वो वो कहीं ना कहीं जो था मुसोलिनी, जो कि फाजीवादी का समर्थन था और नाजीवादी का समर्थन करने वाला हिटलर के नेतृत्व के कारण ही जो है दूसरी विश्व युद्ध हुआ। उसके पश्चात आता है विश्व के अन्य भागों में विकास। कहते हैं इंग्लैंड और फ्रांस के गंभीर आर्थिक संकट का सामना करना पड़ा और अभावों और बेरोजगारों के बावजूद ने अपने लोकतांत्रिक सरकार के साथ चलते रहे। इंग्लैंड में जो है मजदूर हड़ताल पर कई और तरह की समस्या के रहते रहे उन्हें उन्नीस सौ इकतीस में जहाँ साझी सरकार बनाई, बनानी पड़ी और लेबर, विरलस और कंजर्वेटिव दल के सहयोग से हल करने की कोशिश भी की गई। उन्नीस सौ छत्तीस में वामपंथी पार्टियों को मिलाकर एक लोकप्रिय सरकार फ्रांस में बनाई गई और सोवियत संघ दुनिया के पहले समाजवादी देशों के रूप में उभर कर सामने आया। यानी सोवियत संघ दुनिया के पहले समाजवादी देशों के रूप में उभरा और नई सरकार के तहत समाजवादी सिद्धांतों को जो है अर्थव्यवस्था में कार्यान्वित किया गया और केवल यही एक देश था जो महामंदी से प्रभावित नहीं हुआ। यानी सोवियत संघ जो था, प्रथम जो है इकोनॉमिक क्राइसिस आई थी, उससे प्रभावित नहीं हुआ। जबकि उन्नीस सौ उनतीस में सभी पश्चिमी पूंजीवादी देशों को आर्थिक मंदी का सामना करना पड़ा। इवन कि अमेरिका को भी जो है आर्थिक मंदी का जो है सामना करना पड़ा। हालाँकि संयुक्त राज्य अमेरिका ने प्रथम विश्व युद्ध में भाग लिया, लेकिन इसके कुछ खास हानि नहीं हुआ। यानी अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध में जरूर भाग लिया, लेकिन इसको किसी प्रकार का हानि नहीं हुआ। औद्योगिक समृद्धि और राजनीतिक स्थिरता और आर्थिक विकास ने इसे एक सुपर पावर बना दिया। क्योंकि आपको पता है, आपने समझा भी था कि अमेरिका जो है देशों को जो है हथियार सप्लाई करता था और हथियार सप्लाई करने के लिए पैसे देने पड़ते थे, यानी डॉलर की प्राप्ति होती थी, कुछ ना कुछ तो देना पड़ता ही था। तो इसकी वजह से जो था भाग लेने के बाद भी उसकी औद्योगिक समृद्धि और राजनीतिक स्थिरता और आर्थिक विकास ने इसे सुपर पावर बना दिया। हालाँकि वह जो है 1929 की आर्थिक उत्पादन के कारण इसे सबसे बड़ा जो है खराब आर्थिक संकट का सामना भी करना पड़ा, क्योंकि ये पूंजीवादी को समर्थन करता था अमेरिका। और उन्नीस सौ उनतीस में जो आर्थिक क्राइसिस आई थी, इकोनॉमिक क्राइसिस आई थी, इसको अमेरिका पर भी जो है काफ़ी प्रभाव डाला। वस्तुएं कीमत, शेयर कीमतों में गिरावट आ गई और बैंकों बंद कर दिए गए। लोगों को उनके अजीब बचत को भी खाना पड़ा, यानी जो बच, लोगों ने बैंकों में बचत करके पैसे रखे थे वो भी जो था नष्ट हो गया। ऋण जिसे हम जो है संयुक्त राज्य अमेरिका यूरोपीय देशों के बीच विश्व युद्ध के बाद आपस लेना था, लेकिन यूरोपीय देशों में भी आर्थिक स्थिरता आई हुई थी। कहते फ्रैंकलिन और रूजवेल्ट ने नेतृत्व अमेरिका में जब नई सरकार सत्ता में आई तो इन्हें न्यू डील्स नामक आर्थिक निर्माण का जो है कार्यक्रम शुरू किया। इसके तहत कई जन कल्याण के कार्य आरंभ किए गए, जैसे नए रोजगार के अवसर, किसानों का सहयोग आदि महत्वपूर्ण थी। केवल जापान ही एशिया का एक ऐसा देश था जो एक साम्राज्यवादी देश के रूप में उभरा। उसने रूस को 1905 में हरा दिया था और इसके बारे में आप पढ़ भी चुके हो। विश्व युद्ध के बीच में जापान और सैन्य शक्ति बन गया था तथा इससे जो है फासीवाद का समर्थन भी किया गया और एंटी कम्युनिस्ट समझौते पर भी जो है इटली एवं जर्मनी के साथ हस्ताक्षर किए ताकि साम्यवाद का प्रसार रोका जा सके। ये समय ऐसा था जहाँ पर युद्ध की जो है सिलसिला थम ही नहीं रहा था।
कहते हैं 20 साल में दो दो महायुद्ध होना, कहते हैं किसी भी जन के लिए साधारण बात नहीं हो सकती। कहते हैं अगर हम पहली विश्व युद्ध की बात करें तो 1914 में स्टार्ट हुआ और 1918 में ख़त्म हुआ। और कहते हैं उसके बाद वहीं से ही जो है सूत्रपात हो गया जो है सेकेंड वर्ल्ड वॉर का। और कई कारणों से जो है सेकेंड वर्ल्ड वॉर का कारण भी फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर ही बना। बेशक इसमें हिटलर और मुसोलिनी का अपना विशेष स्थान रहा हो, लेकिन फिर भी कहते हैं द्वितीय विश्व युद्ध का जो है बीज प्रथम विश्व युद्ध में ही बो दिया गया था। और यही हमारा आज टॉपिक है कि द्वितीय विश्व युद्ध, देखिए द्वितीय विश्व युद्ध में कहते हैं प्रथम विश्व युद्ध से अधिक घातक और विनाशकारी सिद्ध हुआ। कहते हैं पहले विश्व युद्ध से जो है जन लोगों ने कोई शिक्षा नहीं ली और ना समझी। कहते हैं इसी कारण से जो है द्वितीय विश्व युद्ध ने एक कहते हैं बहुत बड़ा जो है प्रकोप का सबब बनाया। कहते हैं अगर द्वितीय विश्व युद्ध की हम बात करें यहाँ पर तो हम लीग ऑफ नेशन के बारे में पहले ही इसके डिस्कस कर चुके हैं और कि किस प्रकार ये अपने संगठन को 20 वर्ष के बाद ही अपने उद्देश्य को पाने में विफल रहा, जबकि इसका गठन भविष्य में होने वाले युद्धों को रोकने के लिए किया गया था। ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी कि लीग ऑफ नेशन का जो स्थापना किया गया था वो विश्व युद्ध को रोकने के लिए किया गया था, क्योंकि जो विश्व विश्व युद्धों में जो कहते नुकसान हुआ, इससे सारे देश बहुत ही चिंतित थे और उन्होंने लीग ऑफ नेशन की स्थापना किया। और लीग ऑफ नेशन का उद्देश्य इतना ही था कि ये जो है ऐसे विश्व युद्धों को रोका जा सके। लेकिन कहते हैं ये जो है 20 वर्ष के अंत अंतराल में ही जो है सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो गया और सेकेंड वर्ल्ड वॉर को रोकने में लीग ऑफ नेशन बिल्कुल ही असफल रहा। कहते हैं युद्ध की परिस्थितियां बनने के बाद 3 सितंबर उन्नीस सौ जो है उनचालीस में द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हो गया। और यह युद्ध कैसे आरंभ हुआ, आइए इसके बारे में हम विस्तार पूर्वक अध्ययन करें। और ये सब जानने के लिए आपको Tripan study centre के साथ बने रहना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं, इसके कारणों पर प्रकाश डालते हैं और इसको हर एक पहलू पर जानने की हम कोशिश करें। देखा जाए तो सेकेंड पॉइंट जो काफ़ी महत्वपूर्ण है द्वितीय विश्व युद्ध के अंतर्गत कि द्वितीय विश्व युद्ध के कारण। तो सबसे पहले तो हमें यही बात जानना पड़ेगा कि द्वितीय विश्व युद्ध के कारण क्या बना। अगर मैं मोटी मोटी तौर पे आप बता दूं तो इसका सबसे बड़ा कारण जो था फांसीवादी और नाजिलिज्म था। फांसीवादी और नाजीवादी थी। यानी आपको पता ही होगा कि फांसीवादी जो था मुस्लिम का था और नाजीवादी जो, जो विचारधारा था वो हिटलर का था। और इन दोनों के कारण जो है सेकेंड विश्व युद्ध हुआ। लेकिन देखा जाए तो प्रथम विश्व युद्ध में ही सेकेंड विश्व युद्ध का जो है बीज रोपण किया जा चुका था। क्योंकि जब उस समय मित्र राष्ट्रों ने क्या किया, जो धुरी राष्ट्र थे उनको जो है कोई भी मीटिंग में नहीं बुलाया और प्रथम विश्व युद्ध हुई, उसका जो है हारे हुए देशों को सारे नुकसान जो है भरने के लिए कहा गया। और इन कारणों से क्या हुआ, उन्नीस सौ उनतीस में जो है इकोनॉमिकल क्राइसिस आ गई, यानी आर्थिक संकट आ गया। और आर्थिक संकट के कारण सभी देश जो थे त्राही त्राही करने लगे। इवन की जो पावरफुल अमेरिका था वो भी इस क्राइसिस से बच न सका। तो देखा जाए इन क्राइसिसों के कारण क्या हुआ, उन लोगों का उदय हुआ जो काफ़ी जो थे सशक्त थे और काफ़ी जो है नाजिलिज्म को फॉलो करते थे या फाजिलिज्म को फॉलो करते थे। तो इन लोगों ने लोगों को आश्वासन दिलाया और जो है जाके जो है राजगद्दी पे बैठ गया और यही से सूत्रपात हुआ सेकेंड विश्व युद्ध का। तो कहते हैं द्वितीय विश्व युद्ध ने पहले यूरोप में शुरू हुए युद्धों ने ही एक विश्व युद्ध का रूप धारण कर लिया था। फासीवादी देशों ने विश्व के दोबारा से साम्राज्यवादी लाभ के लिए जो है विभाजित करना चाहा, जिससे विभिन्न देशों के बीच संघर्ष पनपा। यानी फासीवादी जो थे, फासीवादी मुस्लिम का विचारधारा था और वो यही इस, इस बात को लेकर चलता था। और साम्राज्यवादी जो, जो लाभ को विभाजित करने के लिए कहा गया, तो यही कारण था जहाँ पर जो है फिर से द्वितीय विश्व युद्ध जो है पनपने लग गया। जर्मनी वर्साय संधि के दौरान राजनीतिक, सैन्य और आर्थिक दृष्टि से पूर्णतः बिखर गया था। यानी जर्मनी जो वर्साय संधि की गई थी, इसके कारण क्या हुआ, ये बिल्कुल ही आर्थिक दृष्टि से बिखर गया। मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि उन्नीस सौ उनतीस में जो आर्थिक संकट आया, इस आर्थिक संकट ने सभी देशों को जो है त्राही त्राही करने के लिए मजबूर कर दिया। कहते उस समय जो पावरफुल अमेरिका बन रहा था, कहते पावरफुल अमेरिका को भी इसका सबब काफ़ी मिला। उसने बदला लेने की मांग की और मित्र देशों में शक्ति के एक परीक्षण के लिए तैयार था। यानी मित्र देश जो थे फिर से शक्ति के परीक्षण के लिए तैयार थे। और इटली की स्थिति भी बेहतर नहीं थी उस समय। इटली की स्थिति देखा जाए तो उस समय बेहद ही खराब था। हालाँकि इटली साम्राज्य लाभ की उम्मीद के साथ प्रथम विश्व युद्ध के दौरान मित्र देशों की शक्ति में शामिल हुआ था। यहाँ पर इटली की देखा जाए तो लालच था, उनका यही विचार इटली का था कि हम मित्र राष्ट्रों में सम्मिलित होके जो है लाभ अधिक से अधिक ले सकते हैं। परंतु युद्ध के बाद उसे कोई भी उपनिवेश हासिल नहीं हो सका, क्योंकि उपनिवेश के बाद कहते हैं सभी सभी देश जो लड़ रहे थे उस समय सिर्फ उपनिवेश के लिए लड़ रहे थे। और उपनिवेश का अर्थ आपको पहले ही पता है कि कोई देश दूसरे देश पे जाके जो व्यापारिक संबंध स्थापित करते हैं उसे उपनिवेश कहते हैं। जैसे भारत को भी ब्रिटिश ने जो है उपनिवेश बनाया था। तो ये ऐसा ही उस समय हर एक देश चाहता था कि उनके देश को उपनिवेश बनाया जाए और उनके संसाधन को जो है पूरी तरह से दोहन करें। और यही विचारधारा जो था उस समय इटली का था और इटली ने इसी विचारधाराओं के साथ जो है मित्र देशों में सम्मिलित हुआ, लेकिन इसका उससे कुछ भी हासिल नहीं हो सका। उसने युद्ध के दौरान लगभग कहते हैं 600 से 1000 लोगों को खो दिया। कहते हैं उस समय इटली में बात किया जाए तो 600 से लेकर 1000 लोगों का जो है मृत्यु के गोद में समा गया। लेकिन दोनों फासिस्ट और नाजी दलों ने अपने लोगों को वादा वादा किया कि वो युद्ध के माध्यम से अपने देश का खोया गौरव आपस लाएँगे। देखिए, यही वो विचारधारा था जिसकी वजह से हिटलर और मुसोलिनी का उदय हुआ, क्योंकि उस समय जो युद्ध के कारण लोगों की जो हालत थी, कोई उसको जो है मलहम लगाने वाला चाहिए था। और नाजिलिज्म फासिलिज्म दोनों जो था, यानी हिटलर और मुसोलिनी जो था, वो लोगों को ये विश्वास दिलाने में सफल हो गया कि जो खोया हुआ गौरव है, विश्व में जो खोया हुआ गौरव है, वो बेखूबी आपस लेके आएगा। उन्होंने विजय अभियान के माध्यम से विस्तार की आक्रमण नीति को पाल, पालन शुरू कर दी। यानी देखा जाए तो दोनों के दोनों ने जो है युद्ध की नीति शुरू कर दी और कई राज्यों, कई देशों को जो जीतने में सफल भी हुए। और जर्मनी को जो है राइनलैंड पर 1936 में और 1938 में जो है ऑस्ट्रिया पर कब्जा कर लिया। तो देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण था। अब देखिए प्रथम विश्व युद्ध का सूत्रपात कहाँ से हुआ था? ऑस्ट्रिया से हुआ था, जहाँ पर उसके प्रिंस को जो है हत्या कर दी गई थी और वही तत्काल कारण बना था। लेकिन आज जो है यहाँ पर फाजिलिज्म और नाजिलिज्म ने जो 1936 में यानी रायलैंड को हरा दिया, जर्मनी के रायलैंड को हराया और देखा जाए 1938 में ऑस्ट्रिया पर कब्जा कर लिया। और कहते हैं चुको स्लोवाकिया जो उस समय मित्र राष्ट्रों ने हड़प लिया था, उसको भी उन्नीस सौ अड़तीस में जीत लिया। तो ये बहुत बड़ी जो है अचीवमेंट थी और लोगों को बताने के लिए ये पर्याप्त थी कि वो जो है जीतने में सक्षम है। जबकि इटली ने इथियोपिया पर हमला किया और इससे यूरोप देशों के बीच सामाजिक तनाव और संघर्ष पैदा हो गया। अब जापान का सैन्य शक्ति के रूप में उभरना बफासिस्ट शक्तियों को समर्थन देने की बात पढ़ ही चुके हो पहले ही। कहते हैं रोम, बर्लिन और टोक्यो के धुरी पर जो है हस्ताक्षर कर तीनों शक्ति परंपर दूसरे के समर्थन प्रतिबंध हो गए। जापान को स्वतंत्र छोड़ दिया गया और एशिया और जो है प्रशांत के क्षेत्रों में नियंत्रण करने के लिए, जबकि जर्मनी और इटली के रूप में मनमानी करने की अनुमति मिल गई। क्योंकि देखा जाए तो सभी राष्ट्र जो थे अलग हो गए और सब अपने मनमर्जी करने लगे। जापान भी उस समय स्वतंत्र हो गया था, जापान को भी स्वतंत्र छोड़ दिया गया था और एशिया और प्रशांत क्षेत्रों में नियंत्रण करने किए, लेकिन जबकि जर्मनी और इटली यूरोप में मनमानी करने में पूरी उनको अनुमति मिल गई। तो ये सब कारण जो थी उस समय जो है सेकेंड वर्ल्ड वॉर का कारण बना।
सोवियत संघ की सफलता ने पश्चिमी शक्तियों को चौकन्न कर दिया। यानी सोवियत संघ जब उस समय सफलता की हासिल किया तो सारे पश्चिमी शक्तियों चौकन्ने हो गए और उनको लगा कि सोवियत संघ अब सबसे अधिक पावरफुल के रूप में उभरेगा। लेकिन पूंजीवादी देश होने के कारण वे अपने देशों में साम्यवाद के प्रसार को रोकना भी चाहते थे, क्योंकि आपको पहले ही पता है कि सोवियत संघ का विचार जो था साम्यवादी था और अमेरिका का विचारधारा जो था पूंजीवादी था। क्योंकि बाकी देश पूंजीवादी को फॉलो कर रहे थे तो साम्यवादी का प्रसार बढ़ता ही जा रहा था और वो साम्यवादी के प्रसार को रोकना चाहते थे। और इटली और जर्मनी जो कम्युनिस्ट विरोधी थे, इसलिए उन्होंने इनके प्रति एक सुव्यवस्था अनुग्रह नीति अपनाई। यानी उन्होंने प्रति एक सुव्यवस्थित अनुग्रह नीति अपनाई और इस नीति को तुष्टिकरण नीति के रूप में देखा जा सकता है। कहते हैं प्रथम विश्व युद्ध के बाद जर्मन सेना को जो है एक लाख सैनिक पर प्रतिबंधित किया गया, क्योंकि प्रथम विश्व में आपको पता होगा कि एक लाख सैनिकों पर प्रतिबंधित किया गया और जर्मनी ने बिना पश्चिमी शक्ति सुरक्षा के अपने सैनिकों की संख्या आठ लाख कर ली, जो कि काफ़ी थी। और यही कारण था कि जर्मनी अपने आप को उस समय जो है महाशक्तिशाली समझ रहा था, क्योंकि उसके पास आठ लाख सैनिक थे। यहाँ तक कि जब हिटलर ने वर्सला की संधि का परित्याग किया और रायलैंड और ऑस्ट्रिया पर कब्जा कर लिया, तब भी पश्चिमी शक्ति जो है मुख दर्शक बने रहे। कहते हैं ये वो समय काल था जब हिटलर ने रायलैंड और ऑस्ट्रिया पर कब्जा कर लिया, जो मित्र राष्ट्रों ने हड़प रखा था। उन्नीस सौ सैंतीस में जनता की लोकप्रिय निर्वाचन सरकार और जनरल फ्रैंको फासिस्ट नेता के बीच स्पेन में युद्ध शुरू हो गया और स्पेन में लोकतांत्रिक ढंग से निर्वाचित सरकार को जो है पदस्थ करने के लिए हिटलर के हथियार और गोला बारूद से सहायता की पूर्ति के लिए सोवियत संघ ने जनरल फ्रैंको के खिलाफ सामूहिक कार्रवाई करने के लिए इंग्लैंड से अपील की, क्योंकि उस समय हिटलर ने जो है काफ़ी इन देशों को सहायता किया। जब मौजूदा सरकार इंग्लैंड और फ्रांस की सरकारों ने कोई भी कार्रवाई नहीं की तो यह तुष्टिकरण नीति अपने चरम स्पर्श पर पहुँच गया। तो ये बात जनरली अगर देखिए कोई अगर सर उठाता है, अगर आप उसको सर नहीं कुचलोगे तो हंड्रेड परसेंट जो है वो अपने आप को जो है अब महान बना लेगा। और ये ऐसा ही हुआ। कहते हैं तुष्टिकरण नीति अपने चरम कोष पर पहुँच गया क्योंकि इसमें सर, फ्रांस सरकार ने कोई भी कार्रवाई नहीं किया। जब अगस्त 1938 में हिटलर ने म्यूनिख के लिए ब्रिटेन और फ्रांस के प्रधानमंत्री ने आमंत्रित किया तो जो है म्यूनिख संधि उनके द्वारा 1938 में हस्ताक्षर भी किए गए। और जर्मनी को जो है सुदेतलैंड व चेकोस्लोवाकिया के उत्तरी भाग पर कब्जा करने की अनुमति मिल गई। अब देखिए जर्मनी को जो है सुदेतलैंड व जो है चेकोस्लोवाकिया के उत्तरी भाग पर कब्जा करने की अनुमति मिली। देखिए उस समय देश तो ऐसे लग रहा था जैसे कोई सामान हो और उसकी बंटवारा हो रहा हो, जैसे खाना होता है उसका बंटवारा करते हुए, वैसा उस समय स्थिति थी सभी राज्यों की। बाद में पूरे चेकोस्लोवाकिया पर कब्जा कर लिया गया था और तुष्टिकरण की नीति फासीवादी शक्ति को मजबूत किया। और यहाँ पर फासीवादी जो कि मुस्लिम का था काफ़ी मजबूत हो गया, क्योंकि उसने चेकोस्लोवाकिया पर पूरी तरह से जो है कब्जा करने में सफलता हासिल कर लिया और इसे हम फासीवादी शक्ति को मजबूती मिली। अब यह स्पष्ट है कि ब्रिटेन और फ्रांस जर्मनी और इटली सोवियत संघ के खिलाफ कार्रवाई करना चाहते थे। यानी यहाँ पर ब्रिटेन और फ्रांस जर्मनी और इटली सोवियत संघ के खिलाफ कार्रवाई करना चाहते थे। और उस समय सोवियत संघ काफ़ी पावरफुल था, क्योंकि आपको पता है सोवियत संघ उस समय यूएसएसआर के नाम से जाना जाता था। और इन योजनाओं पर रोकने के लिए सोवियत संघ द्वारा जर्मनी के साथ जो दोनों एक दूसरे पर हमला नहीं करने से समझौता पर हस्ताक्षर किए। कहते दोनों देश एक दूसरे पर हमला नहीं करना चाहते थे और इसीलिए उन्होंने जो है समझौता का नीति का अनुसरण किया। और इस तरह सोवियत संघ के कुछ समय मिल गया और इसके कारण जो है सोवियत संघ को जो है अपनी शक्ति मजबूत करने के लिए थोड़ा समय मिल गया और वह भविष्य की तैयारी कर ली। यानी देखा जाए तो ये समझौता सोवियत संघ के लिए जो है काफ़ी महत्वपूर्ण थी, यानी सोने पे सुहागा की तरह थी, क्योंकि ये कारण इसलिए था क्योंकि उसको थोड़ा सा सैनिक तैयारी करने की जो है पूरा पूरा समय मिल गया और जर्मनी को सोवियत संघ त्रस्त करने में सफलता भी प्राप्त हो गई। द्वितीय विश्व युद्ध तब शुरू हुआ जब जर्मनी ने 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को पोलैंड पर हमला कर दिया था। यानी वो समय काल था जब जर्मनी ने 1 सितंबर 1940 को पोलैंड पर हमला किया और ब्रिटेन ने जर्मनी से 3 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को युद्ध की घोषणा की, क्योंकि ब्रिटेन ने भी जर्मनी पर आक्रमण करने का जो है मन बना लिया था। तो इसी वजह से जो है द्वितीय विश्व युद्ध का सूत्रपात हो चुका। अगला पॉइंट जो आया है द्वितीय विश्व के अंतर्गत युद्ध का परिणाम, यानी द्वितीय विश्व युद्ध का क्या परिणाम आया। आपको तो पता ही होगा कि युद्ध से परिणाम जो है कदाचित जो है अच्छे नहीं होते हैं, और यह यहाँ देखने को भी मिला। कहते हैं सितंबर 1945 में युद्ध का अंत हो गया और यह मानव इतिहास का सबसे विनाशकारी युद्ध था। इससे बड़ा युद्ध कभी भी नहीं देखा गया, न सोचा गया। इसे जान माल और संसाधनों की जो है अभूतपूर्व क्षति हुई। देखा जाए तो जान माल की क्षति के साथ जो पर्यावरण का जो नुकसान हुआ उसका जो है कोई भी भरपाई नहीं कर सकता।
बड़े शहरों के सुंदर भवन अब मिट्टी में मिल गए। हजारों लोगों के अपने घरों में बेघर होना पड़ा और जर्मनी यहूदियों को मार दिया गया था। फिर उन्हें यंत्राओं और शिविरों में भेज दिया गया, यानी कंसंट्रेशन कैंप में सभी यहूदियों को जो है कंसंट्रेशन कैंप में डायरेक्ट भेज दिया गया। जापानी शहरों में हिरोशिमा और नागासाकी पर अमेरिका द्वारा परमाणु बम गिराया गया और ये परमाणु बम इतना घातक था कि कहते हैं वहाँ पर जलने के लिए तिनका भी नहीं बचा। तो आप समझ सकते हो हिरोशिमा नागासाकी पर जो अमरीकी के अमेरिका द्वारा जापानी शहर हिरोशिमा नागासाकी पर बम ब्लास्ट किया गया, परमाणु बम गिराया गया, वो बहुत काफ़ी विनाशकारी था। और कहते हैं दोनों शहर अपनी जनता के साथ नष्ट हो गई। परमाणु प्रलय का खतरा युद्ध के प्रमुख परिणामों में से एक था, क्योंकि ये युद्ध जो था परमाणु युद्ध के रूप में भी जाना जा सकता है, क्योंकि इसमें परमाणु का पहली बार उपयोग किया गया अमेरिका के द्वारा। जर्मनी को चार क्षेत्रों में विभाजित कर के प्रत्येक को विजय शक्ति का नियंत्रण किया गया, यानी जर्मनी को अब चार भागों में विभक्त कर दिया गया। नाजी पार्टी पर प्रतिबंध लगा दिया गया और जर्मन सेना को भंग कर दिया गया। जापान अमेरिका के निगरानी के अंतर्गत रखा गया, यानी जापान को जो है अमेरिका के अंतर्गत रखा गया, क्योंकि हिरोशिमा नागासाकी पर जो बम ब्लास्ट की गई थी, जो परमाणु बम गिराई गई थी, जापान जो है इसका बदला भी ले सकता था, इसलिए जो है अमेरिका के द्वारा जो है जापान पर निगरानी रखी गई। 1940 में जब राजतंत्र फिर से स्थापित किया गया था तो अमेरिका सेना को हटा दिया गया, क्योंकि उन्नीस सौ उनतालीस में जब राजतंत्र फिर से स्थापित किया गया तो जो है जापान, जापानी जो है जापान से अमेरिका सेना को हटा लिया गया और साम्राज्यवाद को कमजोर होने के साथ साथ और संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ सुपर शक्ति के रूप में उभर के आए। तो ये द्वितीय विश्व युद्ध के ही then है कि अमेरिका और सोवियत संघ उस समय सुपर पावर के रूप में उभर के सामने आए। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद विश्व दो गुटों में बट गया। एक साम्यवादी गुट सोवियत संघ के नेतृत्व में था तथा दूसरा जो गुट जो था अमेरिका के नेतृत्व में था, जिसे हम पूंजीवादी का नाम दिए। यानी साम्यवादी जो था वो था सोवियत संघ यानी यूएसएसआर के अंतर्गत था, और पूंजीवादी जो था यानी कैपिटलिज्म, कैपिटलिस्ट इज अमेरिका के अंतर्गत था। इन दो गुटों में तनाव व शस्त्र संघर्ष के विकास को शीत युद्ध कहते हैं। यानी यहाँ पर शीत युद्ध का अर्थ यही होता है मानसिक युद्ध, यानी युद्ध होती नहीं है, सिर्फ मानसिक युद्ध होता है। एक दूसरे पर सिर्फ जो है इसमें कमेंट की जाती है, मीडिया के अंतर्गत जो है युद्ध लड़ी जाती है और इसमें युद्ध होती नहीं है, इसलिए इसको शीत युद्ध का नाम दिया। तो आप शीत युद्ध का भी अर्थ भली भांति समझ गए होंगे कि शीत युद्ध का मतलब होता है बातों का युद्ध, मीडिया का युद्ध और एक दूसरे को नीचा दिखाने का युद्ध, जो दोनों देशों के बीच बहुत लंबा समय तक चला। यानी देखा जाए 1945 में शीत युद्ध शुरू हुआ तो उन्नीस सौ में जो है इसका अंत हुआ। तो ये बहुत काफ़ी लंबा काल में जो है शीत युद्ध चला। युद्ध के एक प्रमुख प्रभाव संयुक्त राष्ट्र संगठन यानी संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना था, जिसके बारे में हम आगे बढ़ेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इसमें क्या है। कहते दुनिया में तब से कई बदलाव हुए हैं, दुनिया में कई बदलाव हुए, दुनिया के जो है पूरे राजनीतिक नक्शा ही बदल गया, क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध ने बिल्कुल ही पूरे चीज़ों को जो है तहस नहस, संसाधनों को तहस नहस कर दिया और पूरे ही राजनीतिक नक्शा ही बदल दिया। एशिया और अफ्रीका के जो देश उपनिवेशिक शासन के अधीन थे, अब वो स्वतंत्र हो गए। अब वो दुनिया में एक प्रमुख शक्ति के रूप में थी। कहते हैं इस युद्ध में किसी देश को चाहे लाभ मिले चाहे ना मिले, लेकिन जो उपनिवेशिक थे, जो उपनिवेशिक राज्य था या देश थे, उनको स्वतंत्रता प्राप्त बेशकली हो गई, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। यहाँ पर जो हमारा टॉपिक आया है संयुक्त राष्ट्र संगठन की स्थापना। देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना सिर्फ इतने के लिए किया गया कि पूरे विश्व को जो है शांतिमय जीवन यापन के लिए और नेशन को जो है सुरक्षित करने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई। और जो विश्व युद्ध जैसे महाकाल युद्ध लड़ी गई, उनसे बचाने के लिए जो है संयुक्त राष्ट्र संगठन किया गया। और इससे पहले भी संगठन की स्थापना किया, लेकिन वो कुछ ना कर सका। उसके बाद संयुक्त राष्ट्र संगठन की स्थापना की गई, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण थी। कहते हैं युद्ध की जो है विध्वंसता ने दुनिया के नेताओं को शांति के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन की जरूरत का एहसास कराया। यानी देखा जाए तो जो युद्ध की विध्वंसता थी, पूरे दुनिया के नेताओं को जो है एक बात को संकेत किया कि ये बहुत ही विनाशकारी है और इससे जनजीवन और पर्यावरण को बहुत ही नुकसान होता है। तो ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल एंड सोवियत नेता स्टालिन और अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट ने जो है रूप में विश्व के नेताओं के विभिन्न सम्मेलन में इस संगठन के जो है बारे में फैसला करने के लिए मुलाकात की। और अंत में 24 अक्टूबर 1945 को सैन फ्रांसिस्को में एक सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र चार्टर के 50 देशों के सदस्यों द्वारा अपना लिया गया। कहते हैं ये काफ़ी महत्वपूर्ण थी कि यहाँ पर तीन लोगों का महत्वपूर्ण स्थान था कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल और सोवियत नेता स्टालिन और अमेरिका के राष्ट्रपति रूजवेल्ट के कोशिशों के कारण जो है 24 अक्टूबर 1945 को जो है 50 देशीय संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कर ली गई। संयुक्त राष्ट्र राष्ट्र संघ यानी संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई, तब से दुनिया भर के सभी देश जो है 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में हर साल मनाते हैं। यानी 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में जाना जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ सभी राष्ट्रों की प्रभुता और समानता के सिद्धांतों पर आधारित है, यानी सभी को जो है समानता प्रभुता देने के पक्षधर है।
संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्य उद्देश्य दुनिया में शांति और सुरक्षा बनाए रखने के लिए है और भविष्य के युद्धों को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय विवादों को शांतिपूर्ण ढंग से हल करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देना है। अब देखिए, ये बात यहाँ पर अब गलत साबित हो रहा है। कहते हैं प्रथम विश्व युद्ध में भी एक संगठन बनाई गई जो द्वितीय विश्व युद्ध को रोका नहीं जा सका। अब देखिए, यूएन भी बनाई गई भविष्य में होने वाले युद्धों के लिए, लेकिन आज जो यूक्रेन के साथ युद्ध हो रहा है, क्या यूएनओ का फर्ज नहीं है कि इस युद्ध को तत्काल रोक दिया जाए, क्योंकि इससे बहुत जनजीवन और पर्यावरण का नुकसान हो रहा है। तो ये देखा जाए तो ऑर्गेनाइजेशन सिर्फ बड़े बड़े राष्ट्र की सुरक्षा के लिए बनाई जाती है। कहते हैं युद्ध को रोकने के लिए शायद इसका कहीं भी स्थान नहीं है। जैसे पहले प्रथम विश्व युद्ध में बनाई गई सुरक्षा के लिए, वो भी फेल हो गया, आज यूएनए भी फेल नजर आता है, क्योंकि एक साल से ऊपर हो गया, अभी तक तो यूक्रेन का युद्ध जो है थमा नहीं है। यदि आगे हम बात करें संयुक्त राष्ट्र संघ का मेन उद्देश्य क्या थी, अब देखिए, प्रथम विश्व के बाद स्थापित किए गए राष्ट्र संघ की तरह संयुक्त राष्ट्र राष्ट्र भी अंतर्राष्ट्रीय शांति सुरक्षा बनाए रखने के लिए एक प्रमुख उद्देश्य की स्थापित किया गया था। अब देखिए, प्रथम विश्व युद्ध में राष्ट्र संघ की स्थापना किया गया था और राष्ट्र संघ का उद्देश्य मात्र इतना था कि वो विकास, आर्थिक, सामाजिक, संस्कृति और मानवीय समस्याओं को सुलझाना था, और ये फेल हो गई। अगर फेल नहीं होती तो द्वितीय विश्व युद्ध नहीं होता। और आज देखिए, संयुक्त राष्ट्र भी फेल नजर आ रही है, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र संघ भी आज फेल इसलिए नजर आ रही है क्योंकि आपके समक्ष अभी जो एक साल से जो यूक्रेन युद्ध चल रहा है आज तक नहीं थमा, और कहते हैं धीरे धीरे जो है विनाश का रूप धारण करता जा रहा है। और यहाँ तक कि बड़े बड़े विशेषज्ञ ये भी कह रहे हैं कि ये तृतीय विश्व युद्ध का कारण बन सकता है। तो यहाँ पर आप प्रश्न चिन्ह ये उठता है कि यूएनओ का जो है कर्तव्य जो था वो कर्तव्य कहाँ गया? क्या यूएनओ सिर्फ बड़े राष्ट्रों के, के लिए ही काम करती है? तो ये बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। और ये विशेषज्ञ भी मानते हैं कि शायद यूएनए का उद्देश्य सिर्फ बड़े बड़े राष्ट्रों का ही संरक्षण देना है। कहते हैं युद्ध की शांति बनाए रखना शायद उनके बस में नहीं है, और ये साबित भी हो रहा है। जैसे पहले राष्ट्र संघ असफल हुई, आज जो है संयुक्त राष्ट्र संघ भी जो है जो है असफल नजर आ रही है। क्योंकि अगर बात यहाँ पर करें संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य की, तो देखा जाए इसका मेन उद्देश्य होता है शांति और सुरक्षा बनाए रखने के लिए, इसीलिए इसकी स्थापना किया गया था। और इसका भी समानता के आधार पर देशों के बीच मैत्रीपूर्ण संबंध का विकास करना उद्देश्य था।
और आर्थिक, सामाजिक, संस्कृति और मानवीय समस्याओं को सुलझाना था। जब यूक्रेन की समस्या है दूसरे देशों के साथ, तो आज यूएनओ क्यों नहीं उसको जो है सुलझाने की कोशिश कर रही है और क्यों जो है ये विनाशकारी लीला जो है वहाँ के जनजीवन कितने त्रस त्रस हो रही है, शायद अब यूएनओ को भी इस बात का जो है एहसास नहीं है। दुनिया के लोगों के लिए मानव अधिकार और मौलिक स्वतंत्रता की बढ़ावा देना जो है राष्ट्र संघ की मेन उद्देश्य था, लेकिन आज ये उद्देश्य खो चुका है। संयुक्त राष्ट्र के उद्देश्यों में से एक था और यह भी संयुक्त राष्ट्र के उद्देश्य की प्राप्ति के लिए विभिन्न देशों के विभिन्न कहते हैं उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए विभिन्न गतिविधियों में तालमेल करने के लिए जो है राष्ट्र संघ ने एक आम मंच के रूप में कार्य किया। दोस्तों कहते हैं बहुत सी ऐसी बातें होती है, सिर्फ मैं एक ही बात जानता हूँ कि जो भी रूल रेगुलेशन बनाए जाते हैं वो सिर्फ कागजों और कहते हैं विचारों में ही रहते हैं, लेकिन वास्तविकता में इसको कहीं नहीं देखा गया। अगर हम बात करें राष्ट्र संघ की, तो राष्ट्र संघ का जो बनाया गया इसलिए बनाया गया क्योंकि ये विश्व में शांति स्थापना के लिए था और युद्ध जैसे विनाशकारी लीला को रोकने के लिए था। इवन की संयुक्त राष्ट्र यानी यूएनओ का जो स्थापना हुआ इसी उद्देश्य से हुआ, लेकिन आज जो है यूएनओ यहाँ पर फेल नजर आ रहा है क्योंकि यूक्रेन का युद्ध अभी तक थमा नहीं है और विशेषज्ञ ये कह रहे हैं कि ये जो है द्वितीय विश्व तृतीय विश्व युद्ध का कारण बनेगा और बन भी रहा है। कहते हैं ये धीरे धीरे जो है इसमें अमेरिका वही नीति अपना रही है जो प्रथम विश्व युद्ध में अपनाई थी, यानी हथियारों का सप्लाई, और वो जो है अपना इकोनॉमिक अर्थव्यवस्था को बढ़ाने की होड़ में लगी हुई है। और वो नीति शायद यहाँ के जो राजनीतिक नेता है वो नहीं समझ पा रहे हैं कि आखिर नीति क्या अनुसरण किया जा रहा है। और आपको भी इस नीतियों का अनुसरण में नहीं करना है और सही रास्तों पर चलने की कोशिश करना है। अगर आप Tripan study centre का हेल्प करना चाहते हो तो इसके लिए आपको एक बात का अनुसरण करना पड़ेगा कि जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना है, और शेयर करने के लिए कुछ नहीं करना है, यूट्यूब से लिंक को कॉपी करना है और व्हाट्सअप स्टेटस पे लगा देना है। ठीक है, अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा तो आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन भी प्राप्त नहीं होगा। और प्लस अगर बाद में यूट्यूब पे कोई भी टॉपिक रिसर्च कीजिएगा तो दूर दूर तक Tripan study centre नज़र भी ना आए। तो इसलिए अच्छा है कि अपने मोबाइल में जो है Tripan study centre को सब्सक्राइब करके सेव कर लीजिए। और सब्सक्राइब करने के लिए बहुत तकलीफ नहीं करना है, आपको जो रेड बटन दिख रहा है सब्सक्राइब का उसको सिर्फ आपने दबा देना है और दबाते ही आपके मोबाइल में चैनल सेव हो जाएगा। और सेव होते ही आपके समक्ष जो होगा जो है यूट्यूब के पेज जो है आपको ये होम पेज मिलेगा, जहाँ पर एट्थ क्लास से लेके एमए तक के बच्चों के लिए बहुत से वीडियो हैं जो बहुत ही हेल्पफुल है। प्लस अगर आप इसको चैप्टर वाइज देखना चाहते हैं, टॉपिक वाइज देखना चाहते हैं या जो है क्लास वाइज देखना चाहते हैं तो इसका भी प्रावधान है। यहाँ पर प्लेलिस्ट भी बनी हुई है जहाँ पर आप जिस क्लास में उसमें रिसर्च करके जो है आप अपना जो है अच्छे पेपर की तैयारी कर सकती हो। अगर आपको कुछ कमेंट करना है, कुछ बातें कहना चाहते हो, कुछ आप जानना चाहते हो या कुछ आप शिकायत करना चाहते हो तो इसका भी प्रावधान है, आप कमेंट कर सकते हो।